जैहिन सात्यों स्वागत है आपका सेल्फ इस्टेडी के लासे इस विश्वमिच जैन यूटूब चैनल में सुसात्यों स्टार्ड हो चुका है आज का इस सेसन सभी साती आजाएं और एक बार जल्दी से लाइक कर दें दोस्तों ठीक है यहाँ पर दोस्तों अपना सेसन स्ट कुर्च दोस्तों बहुत बड़ीया तरीके से आप पढ़ सकते हो नियुक है तो हमारे जितने भी साति हैं जिन्हों ने अभी तक वीडियो classes का app डाउनलोड कर लें दोस्तों ठीक है एप डाउनलोड कर लो course में अडवीसर ले सकते हैं पंजाब मास्टर करडर वाले model paper दोस्तों purchase कर सकते हैं model paper यानि की 599 की model paper है और दोस्तों ये model paper में 4500 question एक model paper में 150 question रहेंगे पुल मिला के 599 में 30 model paper रहेंगे और 2000 question और extra इसमें रहेंगे आपके लिट टेस्ट देने के लिए ठीक है चलिए तो start करते आज का इस session दोस्तों notes में मैं आपको बता दूं कि जो आप notes मंगवाएंगे उसमें आपको ये हिंदी भासा देवनांगरी लिपी ठीक है हिंदी साय तितियास लेकन के आदिकाल भक्तिकाल रीतिकाल भारतियने इन्दु योग दोवेदी योग छाय वाद प्रगतिबाद प्रयोग भात और श्रत्री क विता तो ये fight पार्ट में इतना आपका 15 चैप्टर रहेंगे first पार्ट में ठीक है और second part की बात करें तो second part में दोस्तों आपकी ये चेप्टर रहेंगे हिंदी गत्य का विकास नाटक, कहानी, उपन्यास, निबंद, अलोचना, इकांकी, जीवनी आत्म कता, रिपोर्टा, यात्रा, रेखा, चित्र, संसमरन, गत्य काब डायरी, साक्चातकार, हिंदी में प्रतम, हिंदी में विवेद, पुरुषकार, आदी, ठीक है पत्र-पत्रिका और प्रमुक कथन, ये चेप्टर रहेंगे जो आप नोट से मात्र 20 रोपे में अपने घर पर मंगबा सकते हैं दोस्तों ठीक है, चलिए, तो स्टार करते हैं आज का एसेसन, सभी साती आ चुके हैं, आपका पहला प्रस्णा आपकी स्क्रीन पर है दुवेदी युक को जागरन सुधार काल की संग्या किसने दी है, आपको चैन करना है और एक बार जल्दी से सेर भी कर देना अपने मित्रों तक दोस्तों पटा पट से, एक किलास रोज रात तरी नो बजे आपके लिए दोस्तों लाइब किलास लाई जाती है अब आपको यहाँ पर बताना है कि दुवेदी युक को जागरन सुधार काल की संग्या आखिर दी किसने है बहुत ही बड़िया क्वेस्चन, ऐसे ही क्वेस्चन आपसे पूछे जाते हैं हमेशा बताएं जल्दी से, तो बहुत सारे लोगों का कमेंट आरा है कि सर जो दुवेदी युक को जागरन सुधार काल, अब यहाँ जागरन सुधार काल एक चीज बताओ कि अगर आपके घर में नांग घुस जाए, यह फण वाला जो नांग है वो आपके घर में घुस जाए, यह वाला तो आप जागरन करोगे की सो जाओगे बोलिस सर हम तो जागरन करेंगे अगर आपके घर में नांग आ गया कहीं से तो आप क्या करोगे जागरन करोगे तो जागरन सुधारकाल कौन कहेगा कौन कहेगा नाक्टन नगेंद्र कहेंगे बोलिस सर नांग आ गया तो हम जागरन कर रहा है स्वाएंगे नहीं ठीक है फिर अंगला कॉस्चन है हिंदी को गवारू बोली किसने कहा गवारू बताईए किसने कह दिया गवारू बोले पटापट से बताना है और एक बार जद्दी से लाइक भी कर देना है सर सैयद अहमत खाने सर फ्रेडरिक पैक्ट ने सिव पिरसा सिता पारे हिंद ने या फिर इनमे से कोई नहीं यानि कि प्रस्चन आपका दो नंबर है दो नंबर में आपको जल्दी से बताना है नीतु गुपता जी पूजा देवी जी पलविंदर अंसे आदो जी ने उत्तर बता दिया बहुत प्रड़िया कि सर इसमें आपको लगा देना सर सयद आहमद खाने एक क्वस्चन कई बार आ चुका है कि हिंदी को गवारू बोली किसने कहा तब आपका राइट सा अंसर हो जाता है गवारू बोली कहा है सर सयद आहमद खान यानि कि जो आपका एक नंबर है ये नंबर है वो बिलको सही हो जाता है ठीक है संदीप सिंग कविता संबर्धनी सवा के संस्थापक कौन थे आपका न्यू बैच स्टार्ड होने वाला है 15 अपरेल से आपका एक नया बैच चालू होने वाला है तो जिनको भी अड़िसल लेना है अभी से अड़िसल लेले नया बैच यानि कि जिसमें आपको सुरुआत से पढ़ने को मिलेगा ठीक है मात्र 15 शुरुपे में आप 12 महीने दोस्तो अध्यन कर सकते हैं पढ़ सकते हैं ठीक है तो 15 अपरेल से नया बैच कभिता संबर्दनी सवा तीन नंबर में आपसे पूछा गया है और आपका उत्तरे सर भारतेंदू लगा दो यानि कि ये नंबर आपका बिलको सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया अंगल भारतेंदू है जल्दी से बताना है पटाक से बताइए उत्तर भक्तमाल के रचनाकार कौन माने जाते हैं राइट आंसर चैन करिए जल्दी से आपने भक्तमाल पढ़ा 1585 में ठीक है उत्तर भक्तमाल भी दोस्तो ये रचना लिखी गई ठीक है अब इसके रचनाकार कौन म आने जाते हैं तब आपका right answer यहाँ पर क्या हो रहा है उत्तरवक्तमाल के और बिल्कों सही answer लगाए आपने की सरी भारते अंदूजी ने लिखी है यानि कि आपका जो D number है D number आपका बिल्कों सही हो जाएगा डी नमबर आपका राइट आंसर हो जाएगा रामसरूफ चत्रुवेदी रासो सब्दी की उत्पत्ती किस से मानते हैं बहुत अच्छा क्वेस्चन पांच नमबर के क्वेस्चन में कॉंपिटीटिव हिंदी वाई रवी सर बताई ये जल्दी से पांच नमबर रामसरूफ चत्रुवेदी रासो सब्दी की उत्पत्ती किस से मानते हैं ये आपको बताना है रीतेस मौर जी जल्दी से बताओ दीपिका जी ने बताया कि भगतमाल की टीका लिखीती प्रियादास ने बिलको सही है बताओ यहाँ पर रामसरूफ चत्रुवेदी रासो सब्दी की उत्पत्ती किस से मानते हैं बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है नीतू गुपता जी पांच नमबर का क्वेश्चन है और पांच में बहुत सारे लोगों ने बताया है कि सर जो रामसरूफ चत्रुवेदी हैं इन्होंने राउस से माना है राउस से यह रासो सब्दी की उत्पत्ती और मैंने आपको ट्रिक से पढ़ाया है दोस्तो पूरा का पूरा कि राउस से किसने माना है रासो से किसने माना है राज यस से किसने माना राज सुए वो रासक से किस से माना है तो यह मैंने आपको ट्रिक भी बताई है तो जिन्वी सात्कियों को दोस्तो ट्रिक की नोट समंगवाना है जिसमें आपके लिए महत्पून ट्रिकों का भी समावेस किया गया है जगए जगए पर जहां जैसी यो पेउक्त ट्रिक निकली है तो वहाँ पर ट्रिकों का भी समावेश किया गया है तो रामसरुप चुत्रवेदी रासो सब्दी की जो उत्पत्ति मानते वो राउस से मानते हैं जैनी कि आपका ये नंबर बिलकुًद सहिए कृसक करंदन एक इसकी रचना है छे नंबर का क्योंचन है जल्दी बताईए स्वानु केमजी बिलकुल भक्त नामावली धुरुवदासकी रचना है बहुत बड़ी आंसर बताया भक्त स्वानु जी ने क्रिसक क्रंदन ये किसकी रिचना मानी जाती है दोस्तों ठीक है बहुत सारे सातियों ने नोट्स अपने घर मंगवा लिए हैं वो लाइप किलास से भी पढ़ रहे हैं और साति दोस्तों नोट्स से भी पढ़ रहे हैं लगा लगा के याद कर रहे हैं तो आप भी मंगवा सकते हैं मातर 21 रोपे पे करना है आपके घर नोट्स पहुँच जाएंगे हिंदी साहित के जिसमें बहुत ही महत्पूर्ण ट्रिक भी समाहित की गई है बहुत ही महत्पूर्ण विस्त्रित भी है दोस्तों और क्रमबद भी है ठीक है तो क्रिसक करन्दन किसकी रचना है च्छे नमबर का क्वेस्चन है यहाँ पर और च्छे में आपका उत्तर बोला क्रिसक का क्रन्दन गया क्रिसक का क्रन्दन अब गया गया से गया प्रसास सुकलिशन यही यानि कि आपका जो यह नंबर है वो बिलकुल शाहिए ठीक है बहुत बढ़िया ठीक है अंगला क्वेस्टन आते हैं यहां पर प्रेम राज जिकाब्ब के लेका कौन है प्रेम राज जिकाब्ब के लेका कौन है आप तब सही है जब आप पहले पढ़ चुके हों और आपका एक भी प्रस्टन गलत ना हो तब तो वहोत अच्छी बात है और अगर गलत हो रहे हैं तो पहले का पढ़ना कोई नहीं है और एक बार पढ़ना नहीं सेल्फ स्टडी किलासिस का दोस्तो एक ही नारा है एक पुस्तक को 50 बार पढ़ना है 50 पुस्तकों को एक बार नहीं पढ़ना है ठीक है समझे गए प्रेम राज काब्ब के लेका कौन है यह आपको बताना है यह प्रशने के रमाग साथ नंबर का क्वेस्चन है प्रेम राज ठीक है बोले जै संकर जै संकर बोले सर अगर जै संकर की सभी लोग पूजा करेंगे प्रसाद खाएंगे तो प्रेम राज दोस्तों हो जाएगा है ना प्रेम राज प्रेम फैल जाएगा, यह नंबर सही है, 1889 में जिनका जन्म हो जाता है, छाया बात के जो प्रवर्तक माने जाते हैं, यह भी अपन को याद कर लेना है, बन्जीज जी, बिल्कु सही है, अबद का किसान कभी किसे कहा जाता है, प्रशनी किरमा काट का उतर, अबद का किसान जाता है ये आपको बताना है बिल्कुल बार-बार अध्यन करना चाहिए बार-बार अध्यन करोगे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी अच्छी और किलियर होती जाती हैं अब अधका किसान कभी किसे कहा जाता है त्रिलोचन को मुक्ति बोद को अग्ये को या फिर मती हो ते सुजान पढ़ते आ रहा है यह कब से पढ़ते आ रहा है तो करत करत अभ्यास का मतनब क्या है कि उन चीजों को बार बार पढ़ने से अभ्यास करने से आपके माइंड में वो चीजे सेट हो जाती है ठेक है और जो आपका 2-3-4 नमबर से selection रुखता है वो इसलिए रुखता है कि आप एक बार पढ़ते हो दो बार पढ़ते हो बस उसके बाद आँगे पढ़ने का मन ही नहीं करता तो यहाँ पर अबद का किसान कभी किसे कहा जाता आठ नमबर का question कहा जाता है त्रिलोचन अब त्रिलोचन का बास्त्विक नाम आपको बता ना है देखो रीतेश जी बता रहा है पहले से कि सर आप तो पूँचने ही बाले होए है ना आप समझने लगे हैं अब तो सब लेग ठीक है तो इनका बास्त्विक नाम है बासू देव सें यानि कि आपका जो ये नंबर है वो बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा बिकलांग स्रद्धा का दौर रचना के लेखक कौन है बताईए यहाँ पर कमल जीत जी अब बताओ ये नंबर लगा दो अब बताईए ज़ल्दी से पटापड से एक बार लाइक कर दो सेर भी कर दिया करो अपने मित्रों तक जिन भी सातियों को कोर्स में एडवीसर लेना है 15 अप्रेल 2020 न्यू कोर्स आपका न्यू बैच स्टार्ड होने बाला है दोस्तों ठीक है तो न्यू बैच में जिसको भी एडवीसर लेना और पढ़ना है शुरुवात से तो आप पढ़ सकते हो मात्र 15 सो में 12 महिने के लिए दोस्तों रेगुलर बिकलांग स्रद्धा का दौर 9 नमबर का क्वेस्चन है और आपने बताया कि सर हरी संकर परसाई लगा दो दस नमबर का क्वेस्चन प्रिगति सील साहित के मांदंड के लिए का क्वन मान जाते है बहुत ही अच्छा क्वेस्चन पूछा गया यहाँ पर अरोण राजपूच जी पूर्वी जी बताइए जन्दी से बताना है और सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर प्रिगति सील साहित के मांदंड अब यहाँ पर क्वेस्चन आपका गलत नहीं होना चीए दस नमबर का क्वेस्चन है प्रिगति सील साहित के मांदंड आपसे पूछा गया है मुक्ति बोद की रचना है या फिर रांगे रागव की है देखते हैं कौन-कौन बता रहा है कौन-कौन बता रहा है यहाँ पर सही आंसर या फिर राम बिलास सर्मा का है तो बहुत सारे लोग जिन्नों ने यह बताया प्रगति सील साहित के मांदंड यह इसके जो लेखा कें दोस्तो यह रांगे रागव क्यानि कि यह नंबर आपका यहाँ पर रांगे रागव सही हो जाएगा यह नंबर ठीक है प्रगति सील साहित के मांदंड इसकी आंसर आपका रांगे रागव होगा ठीक है बहुत बढ़िया अब यहाँ पर आते हैं यहाँ पर आते हिंदी भ या फेर प्राइस्थानी हिंदी है, बताओ, हिंदी भासा की बोलियों के बर्गी करण के आधार पर 36 गड़ी बोली बताना है, अपनने पड़ा भी था, क्या पड़ा था, A, V, C, यानि अबदी वगेली C से 36 गड़ी, ठीक है, ये किसकी मानी जाती है, A, V, C, A, V, C मानी जात अबदी बासे बगेली हो, 36 गड़ी से 36 गड़ी, तो पूर्वी हिंदी की अब 36 गड़ी, पस्जमी हिंदी की कानों के खड़ी बुंदेली, ब्रजभान हरी के पास, ठीक है, पहाड़ी हिंदी में आपने देखी है, दोस्तों, कुमावनी गड़बाली, राजस्थानी हिंदी भी आपने पड़ी है, तो आपका यहाँ पर ABC हो जाएगा, यानि कि आपका उत्तर ए नंबर पूरी भी हिंदी सही हो जाएगा, किसके भक्ति परग गीतों का संकलन अभंग के नाम से जाना जाता है, नाम देओ, सहजो बाई, कभीर या फिर दादु दयाल के, पूर्वा जी, राइट अंसर क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बताइए शुनील कुमार जी, पायल रानी जी, शिव कुमार जी, शवी लोग बताएं 12 नंबर का क्वेश्चन है, किसके भक्ति परग गीतों का संकलन अभंग के नाम से जाना जाता है, और उत्तर चलता ह जो नाम है, वो भंग नहीं होनी चाहिए, अभंग, अभंग, नाम, क्या सर आनी चाहिए, अभंग, ठीक है, तो आपका उत्तर हो जाएगा, नाम देओ, यानि कि आपका एक नंबर जो है, अभंग के नाम से नाम देओ, की दोस्तों गीतों का संकलन जाना जाता है, भी बर्मा का, ठीक है, ये भी याद रख लेना, यामा के लिए इन्हें ग्यान पीट प्रोस्कार भी मिलाता, दोस्तों कब मिलाता, तो आपको पता है, कि सर उन्नीस तो ब्यासी में मिलाता, ठीक है, किसको महादेवी बर्मा को, इनकी बहुत दर्सन से प्रभावित जो रस्मी, यानि कि जो डी नंबर है रस्मी, वो बिल्कु सही है, डी नंबर सही है, पाध्वनी, पाध्वनी का उच्चान स्थान क्या है, पाध्वनी का उच्चान स्थान क्या है, चौदा नंबर का क्वेस्चन है, दंत है, ओस्ट मूर्धा या फिर कंठ है, पाध्वनी का उच्चान स्थान क्या माना जाता है बड़ यासा क्वेस्चन है जन्दी से बताईए एक बार और लाइक भी कर दीजिए ठीक है और दोस्तों जिन भी सात्यों को एड़ीसर लेना है 15 अप्रेल से न्यू बैच स्टार्ड होगा यानि कि शुरुआस से हिंदी भासा से पढ़े पढ़ते हैं तो यहाँ पर पा जो बर गाता है यह ओस्ट से इसका उच्चान होता ओस्ट से ठीक है तो पा से आपका ओस्ट हो जाएगा यानि कि आपका जो बी नंबर है वो बिलकुल करेक्ट राइट अंसर सरल कोस्चन है ससांक सब्द का पर्यावाची सब्द क्या है 15 न जो सब्द है वो कौन सा सब्द माना जाता है 15 नंबर के क्वेस्चन में बहुती बढ़िया क्वेस्चन है दोस्तों यहाँ पर पूछा जाता है ससांक सब्द का पर्यावाची सब्द क्या है 15 का उत्तर चला जाता है कि सर चंद्रमा है यानि कि आपका जो यह सी नंबर है य बताओ किसकी किरपा से, ये धर्ती अब भी घुम रही कहानी है, किसकी किरपा से घुम रही है रतिपाल जी, किसकी किरपा से घुम रही है धर्ती, ज्यानरंजन की किरपा से, विश्णू की किरपा से, या फिर एसपाल की, किसकी किरपा से अपने पढ़ा भी था, बताएं, ल बहुत थी बड़िया क्वेस्चन पूचा गया और लगवक सभी से बना गया कि सर विश्णू, विश्णू की किरपा से धर्ती अब भी घूम रही है, यानि विश्णू प्रभाकर, हिंदी का प्रतम ग्यान पीट प्रोस्कार किस कभी को मिला, बहुत अच्छा क्वेस्चन, 17 बहुत थी बढ़िया क्वेस्चन आप से पूचा गया है, और सबी लोगों ने बताये कि सर वो रचना थी चेदंबरा ठीक है चेदंबरा रचना थी चेदंबरा और दोस्तो इसके लिए सबसे पहले 1968 में ये पुरुसकार मिला और ये रचना की स्कीती शुमित्रा नंदन पंतिकी जिनका जन्म हुआ था 1920 में है ना कोसानी अलमोडा में इ एक बढ़िया सा क्वेस्चन आपसे पूचा गया लाइक कर दीजिये सबी साती मित्रों को सेर जरूर कीजियेगा दोस्तो इतने अच्छे प्रशन आपसे पूचे जाते हैं यहां पर इतने वढ़िया से प्रशन पूचे जाते हैं क्वेस्चन पूचा गया सुजान को बिन लगा रहे हैं कौन-कौन 18 नंबर में सही बता रहे हैं कैसे याद किया था तरिक याद है कि आप लोगों को सुजान को बिनोध देव तो यह देव जिनका बास्विक नाम देव दत्य था जिनका जन्म हुआ था इटावा इटावा से संबंदे थे यह देव ठीक है रीती काल के रीती बद्ध काप धारा के कभी मान जाते हैं देव याद रख़े ना इन्होंने 34 वा एक के दोस्तों संचारी भाव माना था वो था क्या चल चल नामक 34 संचारी भाव किसने मानाईक क्वेसें कई बार आया तो देव आदने काल के गोरकनात किसे कहा जाता है बहुत अच्छा क्वेस्चन है 19 नंबर का क्वेस्चन है दोस्तों बताइए आदने काल के गोरकनात किसे कहा जाता है बताइए जस्पाल जी सौनु जी राइट आंसर यहां पर सिमर पाल सिंग जी 19 नंबर का क्वेस्चन है और बहुत पर 19 नंबर के question में आपसे पूचा गया और आपका उत्तर है कि सर जिनका जन्म हुआ था 1897 कुछ विद्वान 99 मानते हैं महिसादल मेदनीपुर में बो थे ऐसे सुरकांतर पाठी निराला ठीक है ये भी याद कर लेना यानि कि B नंबर इनका सही हो जाएगा इन्हें आधुन नंबर का question और मैंने आपको याद भी करवाया है कई बार ट्रिक से भी याद करवाया है कुमारी नेहा जी बताइए यहाँ पर right answer आपका क्या हो जाएगा स्रश्टी ठाकुर जी प्रश्ने करमांग 20 है और आपने याद किया था कि सर भवानी का प्रसाद सहज में नहीं मिल पाता सहज में नहीं मिलता है ना भवानी के प्रसाद के लिए बोले सर तपस्या करनी पड़ती है भवानी का प्रसाद चाहिए तो तपस्या करिए सहज में नहीं मिलेगा भवानी का प्रसाद तो सहज से सहजता का कभी और वो कहा जाता है भवानी प्रसाद मिस्र को कोई ब का क्वरिशन है प्रीती प्रोहित जी शबी लोग बताएंगे राइट अंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा जल्दी से बताए फटा पट से चांदी का जूता मारना मोहाबरे का सही अंसर क्या है जल्दी से आपको चेन करना है, ठीक है फटा पट से बताए Tao म बताएं फटापट से चांदी का जूता मारना मोहाबरे का सही अर्थ क्या है और सही अर्थ होता है क्या होता है क्या होता है चांदी का जूता मारना 21 नंबर का क्वेस्चन और अधिकलाप कमाना नहीं परास्त करना नहीं धोका देना ये भी नहीं रिस्पत देना यानि कि B नमबर यहाँ पर सही हो जाएगा ठीक है और एक और होता है आपको पता है चाय पानी चाय पानी का मतलब भी होता है रिस्पत देना बोले चाय पानी का खर्चा तो दे दो है ना जब आप जाते हो कहीं भी कोई काम करवाने अपने भारत में एक और चलता है चाय पानी का खर्चा दे दो चाय पानी का खर्चा दे दो मनलब रिसवत दे दो यही होता ना आप कहीं जाते हो कोई भी प्रमाण पत्र बनवाने जाते हो कहीं पर जाते हो तो क्या वोलेंगे चाय पानी का कर्चा तो दे दो यानि कि रिस्वत दे दो ठीक है ये रिस्वत देना चांदी का जूता मारना ये भी नमबर आपने सुना है यहाँ पर आते हैं आख्याई का सैली आख्याई का सैली का प्रतम मौले को पन्यास कौन सा है ये 40 मिनिट ही चलती है किलास अब आपका नेट खतम हो रहा तो हो जाए ये 40 मिनिट चलती ही है किलास ठीक है तो आख्याई का सैली का प्रतम मौले को पन्यास कौनसा जिसनका नेट खतम हो रहा वो बाद में देख लेना ठीक है तो आख्याई का सैली का प्रतम मौले को पन्या कुंसा है ये आपको बताना है स्यामा स्वपन निसहाय हिंदू मेला आचालिया पर चित्र लेखा 22 नंबर का क्वेस्चन है सबी लोग बताएंगे पूजा रानी जी सिवकोमार जी बताएं राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर बुल्डोजर बाबा आगए बहुत बढ़िया 22 नंबर मंत्री जी आगए मतलब क्लास में 22 नंबर का क्वेस्चन है और 22 नंबर का क्वेस्चन है कि सराख्याई का सेली में प्रिथम मौले को पन्या से स्यामा स्वपन स्यामा स्वपन के रचनाकार कौन है ये आपको बताना है वो बता दिया ठाक और जग मोहन बहुत बढ़िया ये नमबर उतना वह सूरज है कि रचनाकार यानि कि जो लेखक है वो कौन है उतना वह सूरज है सबी लोग बता है निलकुमार जी कनिफ्यूज ना हो आधनिकल का गोरकनास निराला को ही कहा जाता है ठीक है आप निकाल का कबीर नागर जुन को कहा जाता है प्रशने किरमांग को 23 नमबर का क्वेस्चन है उतनावाय सूरज है रचना के लेखक कौन है ये आपको बताना है जल्दी से बताईए प्रशने किरमांग को 23 नमबर का क्वेस्चन ह जिन भी सातियों को नोट्स मंगवाना है अपने घर ठीक है आप दोस्तों ये तिर्की जो नोट्स हैं जहां पर आपको बहुत बड़ी अट्रिकों का भी समाविस किया गया है आप मंगवा सकते हैं अपने घर में उतना वह सूरज है रचना के लेखा क्वन है तो 23 नमबर के क अपने बिलकुल करेक्ट आंसर लगाया भारत भूसर अगरबाल भारत में उतना वह सूरज है ठीक है बिलकुल सही है जिस चन्द के पहले चार चरणों में रोला और बाद में बाद में दोस्तों दो चरण में उल्लाला होता है उल्लाला होता है इसमें 24-28 मात्राओं के यो प्रणाओ जी पटाक से बताइए राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा लाइक भी करना है जल्दी से सही आंतर क्या है यहां पर 24 जिस चन्द के पहले चार चरणों में रोला और बाद में दोस्तों जल्दी बताओ क्या हो जाएगा 24 नंबर और बिलकुल सही है बी कोश्चन आपको बताना है तो बताइए जल्दी से उसकी बाद सारंग का परियावाची सब्द बताना सारंग का परियावाची क्या माना जाता है नमक, सार्थी, मोर, घोड़ा तो 25 नमबर के question में आपको like भी करना है जदी से बताना भी है फटाक से सबी लोग बताएंगे सारंग का परयावाची क्या माना जाता है 15 अप्रेल से नया बैच चालू होने बाला है 15 अप्रेल से ठीक है जिसमें आपको सुरुवात से पढ़ाया जाएगा तो जिनको भी अड्वीसल लेना है वो ले सकते हैं मात्र 15 रोपे में दोस्तों और 12 महिने की बैलिडिटी रहेगी बिस्तरित पढ़ाया जाएगा आपको सारंग का परयावाची सब्द बताना 25 नमबर के क्वेस्चन में उत्तर हो जाएगा मोर यानि C नमबर ठीक है मोर आपका राइट अंसर है सारंग का परयावाची C आपने सही बताया है निमबार का चार का दार्षनेक मत क्या है दार्षनेक मत क्या है दोइता दोइतबाद सुध्धा दोेतवाद आदोेतवाद या फिर दोेत बाद निमबार का चार और मैंने आपको कई बार याद करवाया पूजा बर्मा जी जल्दी से बताईए मायाराम जी प्रियंका जी फिरमोद जी निमबार का चार का दार्सनिक मत क्या है 26 नमबर के question में शबी लोग बताएं 26 नमबर का question आ रहा है यहाँ पर और आपका उत्तर हो जाएगा कि सर निमबार का 4 का जो दार्सनिक मत है वो मत है दोईता दोईत बाद दोईता दोईत बाद यानि कि आपका जो यह नमबर है यह नमबर वो बिल्कुछ सही है ठीक है दोईता दोईत बाद आपका राइट आंसर हो जाएगा निमबार का 4 का दार्सनिक मत कहलाता है दोईता दोईत बाद देत देत निमबू देत ठग गये बोली सर इंडी में पहरी बार 12 मास वरनन किस है दोस्तो किस रासो गरंत में हुआ है किस रासो गरंत में हुआ है 27 नमबर का क्वेश्चन शबी लोग बताएं और राइट आंसर बताना है जल्दी से बताइए पटा-पट से बताना है 27 नमबर के क्वेश्चने में हिंदी में पहली बार अड़िशन ले लो वार त्रिगुणाईद जी अड़िशन ले लो बिलकुल करवाएंगे टॉपिक बाइच करवाएंगे चिंता नी करो हिंदी में पहली बार बारह मासा वर्नन किस रासो गरंत में मिला 27 नमबर का क्वेस्चन है परमाल रासो में जिसके रचनाकार माने जाते हैं नरपती नाल और यहीं से बारह मासा का वर्नन दोस्तो मिलता है तो आपका उत्तर शी नमबर अनाथ का बिलोम क्या होगा 28 नमबर का पताई आसा कुमारी जी सभी लोग बताएंगे लाइक कर दो सभी साती और सब्सक्राइब जरूर कर लो बे अनाथ का बिलोम क्या होगा पूछा गया है आपसे 28 नमबर के कॉस्चन में पताईए अनाथ का बिलोम धनी सनाथ निर्धन या फिर बेकार तो जल्दी से बताना है ठीक है नौकरियां आती रहेंगी जाती रहेंगी लेकिन अध्यान कम नहीं होनी चाहिए ठीक है सलेक्सन कॉस्चन आपको बताना है जल्दी से बताईए मोल गोसाई चरित के रचनाकार कौन है बताएं विश्वास मलिक जी मोल गोसाई चरित के रचनाकार कौन माने जाते हैं बहुत ही बढ़िया कॉस्चन यहाँ पर पूचा गया आराधना जी इस्टडी बित जी अजित जी बत तक थीक है तो आपका उत्तर B नमबर रस रत्न के रचेता कौन माने जाते हैं तीस नमबर का क्वेस्चन है रस रतन की रचेता कौन माने जाते हैं जान कभी सेक निसार सेक नभी या फिर पोहकर बताएं पूजा जी माया राम जी तीस नमबर के क्वेस्चन में बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है रस रतन, बोले रस रतन की पोहकर कर दो, फोहार कर दो बोले सर, पोहकर कर दो थोड़ा सा ठीक है रस रतन की क्या कर दो पोहकर कर दो, ठीक है तो यहाँ पर आपका उत्तर जा रहा है पोहकर, यानि की D-number, D-number बिलकुँ सही है, बीनू सरोच जी next question है, सा का उच्चान स्थान क्या है बताओ, सा का उच्चान बताना है जल्दी से बताओ कंठ है, तालू है दंत है या फिर मूर्दा है बीच बीच में, तो अलग-अलग question भी different, different question भी आपको प्रेसित किये जाते हैं बीके सर्मा जी, ठीक है जिनको भी notes मंगवा ना है, मंगवा सकते बहुत सारे साती notes मंगवा चुके हैं पहुच भी गए हैं दोस्तों बहुत सारे सातीयों के ठीक है तो यहाँ पर ये उच्चान स्थान बताना है, बुल्डो जर्बाबा ठीक है, पंद्रा सर्ग आपको पता होनी चाहिए, कामाईनी के बारे में ये भी पता होनी चाहिए, कि जो कामाईनी है, ये महाकाब है और इसके रचना का जैसंकर प्रसाद है ठीक है, और एक कामना नाटक के आधार पर दोस्तों लिखा गया प्रतिक आतमक महाकाब है ये भी आपको बताना है तो यहाँ पर 32 नमबर का क्वेस्चन और 32 नमबर के क्वेस्चन में आपका उत्तर हो जाएगा कि सर्जो ये एक्छा है एक्छा, ये इसका सर्ग नहीं है एक्छा इसका सर्ग नहीं है यानि कि D नमबर आपको बता है मैंने कई बार याद करवाएं आपको ठीक है S, D, B, G है ना ये एक्छा नहीं है भईया D नमबर नहीं है पिरसाद जी के किस नाटक का कतानाग बोद्धों के पतन के बोद्धों के पतन के दोस्तों काल पतन काल का है बताओ वो नाटक कुंसा है पिरसाद का प्रतम नाटक भी आपको बताना अंतिम नाटक भी आपको बताना है पिरसाद के किस नाटक का कतानाग बोद्धों के पतन का माना जाता है जल्दी से बताईए और एक बार जल्दी से लाइक भी कर दीजिए फटाक से तो 33 नंबर का question है प्रसाद का प्रतम नाटक माना जाता है सज्जन प्रसाद का अंतिम नाटक माना जाता है ध्रोप सौमनी ठीक है तो यहाँ पर 33 नंबर का question पूछा गया आपका right answer यहाँ पर क्या होने वाला है और शबी लोग बता रहे हैं यहाँ पर जदी से बताओ कौनसा है अंतिम नाटक वह बोद्दों के कथानक का जो नाटक है वो है दोस्तों कौनसा विसाख विसाख है यानि की डी नंबर साई है चंद्रगुप्त नाटक की नाई का कौन है बताओ जदी से बताना है चंद्रगुप्त नाटक का रचना कालबी आपको बताना है बताओ सरब जोज जी बताना यहाँ पर चंचल राजपूज जी बताओ रेखात्रपाटी जी यहाँ पर चंद्रगुप्त नाटक की नाई का का नाम क्या है नाई का कौन है अलका है कौर्नेलिया है तो सबी को पता है कि सर इस चंद्रगुप्त नाटक की नाई का है कौर्नेलिया ठीक है कौर्नेलिया है इसका रचनाकाल क्या है बताओ चंद्रगुप्त नाटक का रचनाकाल क्या है पटापट से बताईए गांधी बाद की सव परिच्छा निबंद के लेका कौन है 35 नमबर का क्वेस्चन है जल्दी से बताना है गांधी बाद की सव परिच्छा ये निबंद किसका है गांधी बाद की सव परिच्छा पूँचा गया है निस्टा तरवेदी जी बताएं गौराओ कुमार जी 35 नंबर DCP के लासे जदी बताओ 35 नंबर में गांधी बाद की सव पर इच्छा निबंद किसका है बहुत ही बड़िया क्वेस्चन पूचा गया और 35 नंबर में आपका उत्तर चला गया कि सरगांधी बाद की सव पर इच्छा यानि किए जो निबंद है ये निबंद एसपाल का है एसपाल की बारे में आपने पड़ा होगा डी नंबर आपका बिल्कुँ सही है डी नंबर जनोनी भी लगाया उनका अंसर सही है लहू पुकार ए आदमी कहानी के कहानी कार कौन है लहू पोकारे आदमी इतने भी साती हैं सेयर जरूर किया करें दोस्तों सेल्पिस्टेडी क्लासेस से एक बार जुड़ जाएं मन नहीं करेगा आपका कभी SM Hindi Sahet Academy आपका कभी मन नहीं करेगा कि सेल्पिस्टेडी क्लासेस को छोड़ें आपको ऐसा लगेगा अगर जिस दिन क्लास अटेंड नहीं करोगे ऐसा लगेगा कि आज कोछ हदूरा अधूरा है दोस्तों बाकि सभी सातियों से पूँचिए जेरों ने केकलास को अटेंड किया है एक बढ़िया परिवार self study classes परिवार दोस्तों ठीक है आप उसमें सामिल हो सकते लही पोकार लहू पोकारे आदमी कहानी के कहानिकार कौन है 36 नंबर का question आपसे पूचा गया और बढ़िया सा question है आपने बताया कि सर मधुकर से हैं कौन है कौनसा है रसिया वालम है दुखवा में कासो कहूमोरी सजनी दुलाई वाली बेंटो वाली विद्वा ये आपको बताना है सीता राम जी जल्दी से बताईए 37 नंबर का question और 15 अप्रेल से new batch start ठीक है बिलकुल जल्दी बताऊ बांगला कहानी सेल्सिमा बेगम का हिंदी रूपांतरण आपको चैन करना है 37 नंबर के question में आपको बताना है और आपका उत्तर हो जाएगा दुखवा में कासो कहूमोरी सजनी यानि की B नंबर आपका right answer है B नंबर आपका बिलकुल सही है B नंबर right है ठीक है जहां कोई साधन बात कहकर उसकी किसी विसेश बात से समानता बताई जाए बहां कौन सा अलंकार होता है जहां कोई साधन बात कहकर उसकी दोस्तों किसी विसेश बात से समानता बताई जाए बहां कौन सा अलंकार होता है भ्रांतिमान होता है संदे होता है विभावना होता ह या फिर उधारन होता है पताईए साहित सेवा जी प्रीती जी प्रोहित जल्दी से बताएं गीता जी रजनी सर्मा जी राइट अंसर यहां पर क्या है 38 नंबर का क्वेस्चन है बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है और आपको पताईए किसर यहां पर दी नंबर लगा दो कांत जी अनुराग जी बीना जी 49 नंबर का क्वेस्चन बढ़िया सब पूछा गया एक सलक 57 गलिया और जल्दी से बताना है दोस्तों हिंदी साहित के कोर्स में एडवी से लेना है तो आप 15 सो में 12 महीने 15 सो में 12 महीने की बैलेडिटी के साथ अध्यन कर सकते है ठीक है और अगर कोर्स मंगवाना है तो आप 21 रुपे में कोई है दोस्तों नोट्स मंगवा सकते हैं प्रिंट बाले नोट्स आपके घर पहुँच जाएंगे एक सलक 57 गलिया 49 नंबर का क्वेस्चन बोली सर एक सलक 57 गलियों में क्या खेला बोले कमल खेला कमल तो कमल से क्या हो जाए यानि कि आपका जो B नंबर है ना ये B नंबर बिलको सही हो जाएगा कमल सुर आपका राइट आसर चला जाएगा बटबरक्ष की चाया में जीवनी साहित के लेखा कौन है दोस्तों बताएं बटबरक्ष की चाया में इतना अच्छा क्वेस्चन पूचा गया और हमारे जि पूचा गया है इतना बड़िया सा क्वेस्चन पूचा गया लाइक जरूर करिए सभी साती है ना और आपका उत्तर हो जाएगा कुमोद नागर द्वारा ये जीवनी साहित दोस्तों लिखा गया लेकिन ये किसके जीवन पर लिखा गया ये भी आपको बताना है बताएं य उसके बाद आँगे बढ़ेंगे गालेव छूटी सराव आत्म कथा के लेका कौन है गालेव छूटी सराव रविंद्र कालिया भगवती चन बर्मा कमले स्वर कमले स्वर या फिर डांक्टर नग्यंद्र बताओ गालेव छूटी सराव गालेव छूटी सराव इस आत्म कथ कि लेखा कौन है, 41 नंबर का कॉस्चन है, वरियासा यहां पर प्रस्ण आपसे दिया गया है और गालिब छूटी सराव, तो बताओ, उत्तर क्या हो जाएगा, जब कालिया बन जाती ना, कालिया कौन, यह रविंद्र कालिया, ठीक है, गालिब छूटी सराव, ठीक है, याद रख लेना है कालिया गालिव चूटी सराव बोले कैसे चूटी सराव बोले सर कुछ न मत पूछो पतनी कालिया बन गईती पतनी अगर कालिया बन जाए तो सराव और आप सब चूट जाती है ठीक है सराव चूट जाती है तो रविंद्र कालिया एक गालिव चूटी सराव 45 तक फिर दूसरी चलती है 6 30 से 7 10 तक ठीक है तो याद रखने नहीं दो किलासें आपके लिए पैड़ चलती हैं 15 अप्रेल से न्यू बैच स्टार्ड हो रहा है नोट्स भी आप मंगवा सकते हैं ठीक है तो पिंजरे में मैना आत्म कता कि लेखी का कौन है 42 नंबर का क्वेस् पिंजरे में मैना बोले रिक्सा पर बैटके जा रही सर रिक्सा पर रिक्सा यानि की संद्र करण स्वन रिक्सा ठीक है तो बाहुबली कटपपा जी आ गया बहुत बढ़िया चंद करण स्वन रिक्सा पिंजरे में मैना बहुत दिन के बाद दर्सन हुए कटपपा जी के ठीक है, यहाँ पर आते हैं, तो यहाँ पर जल्दी से बिल्कुल next question है, बे दिन बे लोग रेखा चित्र के लेखा कौन है, बे दिन बे लोग, डाक्टर नगेंदर, महेंद बतनागर, स्योपूजन साहे, सेट गोविंददास, बताइए, बिल्कुल बतापट से बताइए, र आपकी पढ़ाई नरंतर होनी चाहिए, दोस्तो, आप कहीं से भी पढ़ो, आपको material मिलना चाहिए, ठीक है, जहाँ आपको अच्छा लगे, वहाँ पढ़ना, ठीक है, क्योंकि आपको जो material अच्छा लगे, जहाँ आपको दोस्तो अच्छा पढ़ाया जाए, आपको बंदित नहीं करता आपकी आप मेरे ही चैनल से पढ़ें ठीक है जहां भी आपको लगता है आप पढ़िए material पढ़िए आपकी पढ़ाई होनी चाहिए बस ठीक है बे दिन बे लोग पुलिसर बे दिन बे लोग एक question पूछा गया था अभी दोस्तों बे दिन बे लोग क्या करते हैं सियो की पूजन करते हैं सियो की पूजन यानी सियो पूजन सहाए यानी सी नमबर सियो पूजन सहाए आपका सी नमबर बिलको सही है ठीक है बहुत बढ़िया नेक्स्ट देखते हैं बाक्याम रसात मकम काब्यम ये कतन किस गरंत का है गरंत का नाम बताना है उस गरंटी के रचनाकार कॉन है ये भी आपको बताना है जल्दी नाँके बताना है बटावट से बताना है और लाईक ही कर देना है जल्दी से कभी भी कर सकते हैं स्थीमिवज चंदन जी कभी भी कर सकते contact ठीक है बताई यहां पर बाक्याम रसात मकम काब्यम यह कतन किस गरंत का है 44 नंबर का question है यह आपको बताना है जल्दी जल्दी बताए 44 नंबर का question है और लाइक जरू कर यह लाइक में दोस्तो बनी रहना है यहां पर और आपका उत्तर होगा किशन यह जो बाक्याम रसात मकम काब्यम है यह साहत दरपन से लिया गया यह दोस्तो कतन है और ये कस्तन ए जो गरंत है ये विश्वनात का है किसका है विश्वनात का है पड़ा है आप लोगोंने C number correct answer करोन रस का स्थाई भाव का नाम क्या है मलब करोन रस का स्थाई भाव क्या है सिधा सिधा question ए है करोन रस का इस्थाई भाव बताना है आपको आपको करोन रस के जो है इस्थाई भाव पता होनी चाहिए सभी एस्वरी इस्थाई भाव जितने भी है वो सभी को पता होनी चाहिए बिकास भारती जी बताओ करोन रस का इस्थाई भाव क्या है 15 अप्रेल से ठीक है, तो करौन रस का स्थाइवाओ, उसके पहले दोस्तों आप लोग एड़्भी सल ले लें, पैतालीस नमबर का क्वेस्चन में, और आपको पता है, कि सर करौन का स्थाइवाओ है, सोक ठीक है, जिन में से दोस्तों आपके, दो, एक दो, ऐसे दोस्तों रस आपको बताना है ये ठेश सब्द है तो क्या है कमला कांत जी पूनम जी बताईए अरोन जी शबी लोग बताएंगे बिकास बारती जी रती पाल जी लाइक कर देना है सितरा मीना जी जाहे दली जी शबी लोग बताएं हाँ तो ठेश का उत्तर बताना है 46 नमबर के क्वेस्चन में और आपका उत्तर हो जाता है देश सज जन्दी से बताएंगे और एक बार जन्दी से लाइक भी करना है मोहावरा किस भासा का सब्द है सबी लोग बताएं सब्सक्राइब कर लें सबी साती और एक बार बैल आइक को भी दबा दें, मोहाबरा किस भासा का सब्द है फार्सी का है, अर्बी का है, हिंदी का है, या फिर उर्दू का है, कई बार एक क्वेस्चन पूछा जा चुका है 47 नंबर के क्वेस्चन में और 47 में आप लोगों ने बताया कि सर जो मोहाबरा है ये अर्बी अर्बी भासा का है क्योंकि मोहावरा तो कितने होते हैं अर्बों मोहावरा है आपने पड़े होंगे तो अर्बों मोहावरा है तो मोहावरा अर्बी भासा का सब्द होगा अर्बी भासा का यानि कि उत्तर आपका यहाँ पर भी नंबर चला जाएगा ठीक है इसक उर्दू किस भासा का सब्द है ये question आपसे पूछा गया है देखते हैं सबसे पहले कौन आंसर बता पता है उर्दू किस भासा का सब्द माना जाता है रीना मड्याल जी मलकिज जी अनीता सिंग जी कमला कांत जी सभी लोग बताएंगे बुल्डो जर बाबा जल्दी से सारे लोग बता रहे किसर जो उर्दू है ये तुर्की भासा का सब्द है तुर्की यानि कि आपका जो ये नंबर है ये नंबर आपका सही हो जाएगा उर्दू जो है तुर्की भासा का सब्द माना जाता है और ये जिन्हों ने लगाया उनका अंसर बिलको सही है कुछ लो जिन भी सात्यों को हिंदी साइट के नोट्स मंगवाना है वो दोस्तो 21 रुपे पे कर सकते हैं नीचे नमबर चला है और आप अपना पता मुझे वाटसप पर और स्क्रीन सौर्ट पेट पेमेंट का स्क्रीन सौर्ट वाटसप पर दे सकते हैं बाई पोस्ट आपके घर ए नोट से पहुँचाए जाएंगे हिंदी सब्द है किस भासा का सब्द है पुरंचास नमबर के कॉस्चन में आपको बताना है तो आपका यहाँ पर उत्तर देखते हैं सही नमबर बता रहे कि सर हिंदी फारसी भासा का सब्द है देखो यहाँ पर दी नमबर जनों ने बताया इसर हिंदी जो है फारसी भासा का सब्द है यह याद कर लिना हिंदी फारसी हिंदी फारसी का है उर्दू तुर्की का है मुहावरा अर्भी भासा का सब्द है यह तीन क्वेस्चन अपने पड़े लिए संस्कृत के यह सब्द जिने हम ज्योंकात प्रियोग करते हैं उन्हें क्या कहते हैं बहुत ही बड़ीया कॉस्चन है और बारा सो में बारा महीने का ओफर आ चुका है सबी लोगों के साथ नवरात्त्री ओफर ठीक है और दोस्तों 15 अपरेल से न्यू बैच भी स्टार्ड हो रहा है तो जिनी भी सात्यों को न्यू कि सरुने तत्सम कहा जाता है तत्सम यानि ए नंबर कहा जाता है सिवानी ठाकुर जी के नोट्स पहुँच गए बहुत बढ़िया धन्वाश शिवानी जी नील कमल में उत्तरपद कमल बताना है खालिस्तान है दोस्तों विसेश है विसेशन है विसेश विसेशन है या फिर इन में ऐसे कोई नहीं, बहुत ही बढ़िया question पूछा गया रस्मी पाठक जी, ठीक है, तो आप भी मंगवा सकते हैं notes, बहुत सारे सातियों के notes उनके घर पहुँच चुके हैं दोस्तो, नील कमल में उत्तरपद कमल क्या है, बताइए, उत्तरपद कमल क्या है, ये बताना है म कमल बताना है, और बहुत सारे लोगों ने बताए कि कमल यहाँ पर क्या है, विसेश है, विसेश और विसेशन क्या है, नील, यानि कि नीला है जो कमल, तो नील यहाँ पर विसेशन है, और कमल यहाँ पर विसेश है, और विसेशन विसेश के सन्योग को दोस्तो क्या कहते है कौन सा समास हो जाएगा यहाँ पर सापताहिक सब्द किस पिरकार का विसेशन है बहुत अच्छा क्वेस्चन बावन नमबर का क्वेस्चन है सापताहिक सब्द किस पिरकार का विसेशन है गुण बाचक विसेशन है संक्या बाचक विसेशन है परिमान बाचक है या फिर सार्व नाम एक बिसेशण है बावन नंबर के क्वेस्चन में बहुती बड़ीया क्वेस्चन यहाँ पर पूचा गया है जन्दी से पटाक से कमेंट में लिखना है यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या जा रहा है दोस्तो जन्दी से बताईए उत्तर क्या है सापता एक सब्द किस प्रकार का बिसेशण है गुण बाचक है शंख्या बाचक है तो शवी लोगों ने बताया है यहाँ पर इसर जो सापता एक सब्द है यह संख्या बाचक बिसेशण है बहुत ही बड़िया, B-Number, Right-Answer, इनवे से कौन सा सब्द समोह बाचक प्रत्य नहीं है, समोह बाचक प्रत्य कौन सा नहीं है, बताओ लोग, गण, वर्ग या फिर प्रेस, समोह बाचक प्रत्य कौन सा नहीं है, त्रेपन नमबर का कॉस्चन, बताएं, लाइक कर दो, सभी स सेयर भी कर दो, अपने मित्रो तक एक बार, सानु, के-म, सुनीत, राणी जी, सभी लोग, सेयर कर दो, त्रेपन नमबर के कौस्चन में, और समोह बाचक नहीं है, लोग तो है, गण भी है, बर्ग भी है, समोह बाचक कौन सा नहीं है, तो उत्तर चला जाएगा, प्रेस, य हुई है कोसम चपल लिखाबट या फिर सोमन तो बताएं किस सब्दी की रचना प्रत्य से हुई है डाक्टर रिंकी बर्मा जी अमित सिंग जी सभी लोग बताएंगे यहां पर प्रत्य से किसकी हुई है उल्लो जर्वावा बताए स्रस्टी ठाकुर जी मंजु यादव जी ल आपका सही आंसर आ गया कि लिखाबट की जो रचना हुई है वो प्रत्य से हुई है यानि कि आपका C नमबर आचार भरत ने कितने अलंकारों का उनले किया है वो अलंकारों के नाम भी आपको बताना है बताएए कमला कांत जी राइट अंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा स्बी लोग बताएंगे इतने अच्छे क्वेश्चन आपको दोस्तों यहाँ पर आँ रहे है कि आचार भरत ने कितने अलंकारों का उलेक किया है अच्छा सा कॉस्चन आपसे पूचा गया है देखते हैं कौन-कौन सही आंसर बता पाता है कौन-कौन इसमें नहीं बता पाता है और राइट आंसर जा रहा है कि सरा आचार भरत ने चार अलंकार बताए है चार अलंकारों का उड़लेक किया है यानि कि आपका जो B नंबर है यह बिलकुर सही है B नंबर आपका right answer है और आपको बताना कि वो अलंकार कौन कौन से है चार अलंकार बताओ अनुप्रास अलंकार के कितने भेद होते हैं दोस्तों 56 नंबर का question ये छोटे छोटे प्रस्ने कई बार पूछे जाते हैं, अनुप्रास अलंकार तो आपने पढ़ा है, लेकिन आपको बताना कि ये कितने प्रिकार का होता है, ऐसा भी आपको बताना है, बता युपमा, रूपक, दीपक और यमक, बिल्कुछ सही आंसर आ गए हैं आप लोगों राइट अंसर देखते हैं, कौन बता पा रहा है सही, बिल्कुछ सही बताया है सांति वर्मा जी, कंबला कांत, पूजा देवी जी कि सरे नंबर में लगा दो, पांच होते हैं अनुप्रास लंकार के बेर, कोई बताएगा कौन कौन से होते हैं, बताओ जल्दी से, ये प्रसंसर के लिए कोई बात बहुत बढ़ा चड़ा कर, अत्वा लोक सीमा का उल्लंगन करके कही जाए, तब बहाँ पर कौन सा लंकार होता है, ये बताना है, यानि कि सीधी सीधी सी बात है कि जहां पर बढ़ा चड़ा कर बरण किया जाता है, बहाँ पर कौन सा लंकार होत बताएंगे कोई अनुप्रास अलंकार के पांच भेद किसको बता है 57 नंबर के क्वेस्चन में बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन पूछा गया 57 नंबर का बताएं और एक बार लाइक भी कर दो सभी साती सेर भी कर देना भाईयो संतावन नंबर के question में पूछा गया और बहाँ पर अती से उक्ति अलंकार यानि कि ये नंबर बिलकुर सही हो जाएगा ये नंबर आपका right answer हो जाएगा कौन सा अर्था अलंकार है अर्था अलंकार कौन सा है अनुप्रास या माक सिलेश या फिर उपमा आपने सबदा अलंकार भी पड़े हैं दोस्तो आपने अर्था अलंकार भी पड़े हैं अब यहाँ पर बताना कि कौन सा अर्था अलंकार है अर्था अलंकार कौन सा है बताईये जंदी से बविता देवी जी, असोक प्रजा पती जी अन्थावन नंबर के कॉस्चन में यहाँ पर अर्था लंकार कौन सा है दिखते हैं कौन-कौन सा ही बता पाता है और यहाँ पर बताया मुकेश सुकला जी ने बताओ रश्मी पाठक जी ने बिलकु सही है आंसर है आपका उपमा उपमा अर्था लंकार की अंतरगत आता है दी नंबर आपका बिलकु सही है अतनू का परयावाची सब्द कौन सा है 69 में बताए लबली ठाकुर जी अतनू का परयावाची सब्द कौन सा है बताओ रोली सिंग जी, पिंकी बाला जी, देपा रानी जी, शबी लोग बताएंगे, कमला कांती जी ने बताया है, छेका, ब्रत्या, सुर्त्या, बिलकुल, लाटा, ये सबी दोस्तों पांच भेद माने जाते हैं, नुपरास के बहुत बढ़िया, अतनू का परयावाची क्या है, 69 नंबर के क्वेश्चन में आप से पूचा गया है, और सीधा सीधा आंसर जा रहा है, कि सर, ये अतनू का परयावाची है, काम देओ, काम देओ, सी नंबर, बिलकुल सही है, बहुत बढ़िया, सरोज राबल जी, सरश्वती का परयावाची बताएंगे, जिन भी स मिलने वाला, किसी दो-चार बुक में इतना मटेरियल नहीं मिलने वाला, इतना क्रमबद नहीं मिलने वाला, इतना दोस्तों बहुत अच्छा और बहुत अच्छी ट्रिक नहीं मिलने वाली, ऐसे नोट्स आप अपने घर मंगवा सकते हैं, ठेक है, मातर 2100 पे करना है दोस् और अपना पता पूरा देना है एक सब्ताय के अंदर आपके घर नोट्स पहुंच जाएंगे सरश्वती का परेया बाची यानि की 60 नंबर के क्वेस्चन में आपको बताना है और आपका उत्तर हो रहा है कि सरोप्रोक्त सभी बाग सार्दा भारती ये सभी माने जाते हैं एक एक्षा का परेया बाची आपको बताना है जल्दी से बताएं क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका क्वेस्चन 61 नंबर का क्वेस्चन इतना वड़िया सा क्वेस्चन पूछा गया है और एक्षा एक्षा का परेया बाची होता है अकांचा अकांचा यानि सी नंबर आपका बिल्कुस सही है सी नंबर आपका राइट आंसर एक्छा का परियाबाची अकांचा होता है निम्न मैंसे स्वादामनी का परियाबाची नहीं है स्वादामनी का परियाबाची क्या नहीं है बिजली, चंचला, छान पिरभा, सिलीमोख कौन सा नहीं है बताओ स्व दामनी का पर्याबाची सब्द कौनसा नहीं है? ये आपको बताना है जन्दी से बताइए सौमपा जी, पुस्पा जी, ममता जी, क्या है यहाँ पर राइट आंसर? स्व दामनी का पर्याबाची नहीं है, ये अच्छा क्वैंट पूछा गया निलकुमार जी और आपका सीधा अंसर जा रहा है कि सर सौधामनी 62 नंबर का क्वेस्चन है और उत्तर हो जाएगा सिली मोख यानि कि D नंबर आपका राइट अंसर है यह परेया बाची नहीं है ठीक है तो D आपका बिल्कु सही है खंड हर की आत्मा है इसके रचनाकार कौन है 63 नंबर का क्वेस्चन है दीपा जी बताएं खंड हर की आत्मा है सबी लोग सब्सकाइब करके बेल आइकन को जरूर दवाया करें ताकि नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर पहुँचे जब क्लास स्टार्ड हो तो तो बताएं तो खंड हर की आत्माई के रचनाकार कौन है एक अच्छा क्वेस्चन पूछा गया है दीपाग जी रजनी जी सबी लोग बताएं और लाइक करना है सेल्फ स्टडी कलासे से एप डाउनलोड कर ले खंड हर की आत्माई इसके रचनाकार कौन है 63 नंबर की क्वेस्चन में आपका सीधा आंसर जारा की सर खंड हर की आत्माई कभी-कभी जोस में आ जाती है जोस में आ जाती है तो इलाचंद्र जोसी ठीक है ये नमबर कितना बड़ा जूँट एक कहानी किसकी है ममता कालिया की उसा प्रियमबदा की मन्नू बंडारी की मृदुला गर्ग की कितना बड़ा जूँट ये बताओ बहुत अच्छा क्वेस्चन है 14 नमबर के क्वेस्चन में एक बार लाइक भी कर देना है सियर भी कर देना है कितना बड़ा जूँट बताएं तनमय जी उसा प्रियमबदा या पिर ममता कालिया देखते हैं कौन-कौन यहां पर बता रहा है बताएं 64 नमबर के क्वेस्चन में बताएं रेनू कुमारी जी मंजू यादो जी, अरुन राजपूच जी, मोहित जी और आपने बताया है कि सर कितना बड़ा जूँट यह जो उत्तर हो जाएगा कि किसका दोस्तों यह किसकी कहानी है कितना बड़ा जूँट बताएं जल्दी 64 नमबर में और बहुत सारे लोगों ने अंसर बताया कि सर इसमें B लगा दो उसा प्रियमबदा उसा प्रियमबदा यानि कि B नमबर कितना बड़ा जूँट चीक है, तो सही अंसर है कि नहीं है जल्दी से बताएं यहाँ पर अगला कॉस्चन है कोठरी की बात पताएं कोठरी की बात यह पताना है लाइक का अंसर बताएं जल्दी से और सेर भी कर दीजिए दोस्तों सबी लोग कोठरी की बात यह इसके रचनाकार कौन है जल्दी बताओ कोठरी की बात इसके रचनाकार कौन है जन्दी जन्दी से बताना हो और एक बार लाइक भी कर देना हमारे सभी मित रिसी प्रिकार से जुड़े रहें लाइक सेयर करते रहें दोस्तों कोठरी की बात आप से पूछा गया है तो बिलकुँ सही उत्तर यहां पर लगाना है अपन को राइट आंसर है कि सरकोठरी की बात कैसी रहनी चाहिए अगए रहनी चाहिए अगए यहनी कि B-neur आपका बिलकुँ सही है B-neur सही है बहुत बढ़ीया नेक्स देखो याद हो की नायाद हो सेंसमरण के रचनाकार कौन है याद हो की ना याद हो मैंने आपको कई बार बताया है याद हो की ना याद हो हैना घातक फिल्म देखी होगी आपने शनी देवल की हैना कातिया क्या बोलता है कि तुम्हें याद हो की ना कासिनाओत तुम्हें याद हो की ना याद हो कल से तो मेरी गरप्त में काम करोगे कासिनाओत याद हो की ना याद हो कासिनाओत ठीक है तो कासिनाथ से क्या हो जाएंगे कासिनाथ सेंका ये संसमरण है B नमबर आपका बिलकुँ सही हो जाता है B नमबर आपका राइट आंसर हो जाता है जिनके साथ जिया संसमरण के लेखक कौन है तेज बहादुर चौधरी प्रतिवा अगरबाल मिर्दुला गर्ग अमरतलाल नागर बताओ अनिल खुमार जी राइट आंसर चैन करना है, तो सबी लोग बताएंगे सरसेट नंबर के कॉस्चन में, बहुती बढ़िया कॉस्चन है, जिनके साथ जिया वो कौन है? अमरत अमरत हैं, अमरत लाल नागर हैं, यानि कि D नंबर आपका सहिए जिनके साथ जिया अमरत लाल ना मैं और केवल मैं एक आंकी के रचनाकार कौन है भगबती चड़ बर्मा जगदीश चंद्रमातर भुवनेस और या फिर जनेंद्र कुमार मैं और केवल मैं एक आंकी के रचनाकार कौन माने जाते हैं पूर्वी पताईए जदीशे राइट आंसर 68 नंबर का क्वेस्टन है 68 मे तो सही आंसर क्या हो जाएगा मैं और केवल मैं पुलिसर मैं और केवल मैं भगबती के दर्सन करने जाओंगा भगबती के चरणों में जाओंगा ठीक है मैं और केवल मैं कोई नहीं जाएगा ठीक है तो केवल मैं जाओंगा भगबती के चरणों में ये नमबर आपका सहिए ये नमबर राइट आंसर है ठीक है बहुत बढ़िया मीना कुमारी जी इस्त्री मुक्ती संगर्स और रितिहास ये किसकी रचना है अनामिका सूर्वालाक प्रभाखेतान या फिर रमनिका गुप्ता बताईए इस्त्री मुक्ती संगर्स और रितिहास के रचनाकार कौन माने जाते हैं राइट आंसर बताना है रावंत जी आसा असुक प्रजापती सी सभी लोग बताएंगे 69 का बहुत ही बढ़िया क्वेस्टन पूच 69 में और आपका उत्तर है कि सरिस्त्री मुक्ती संगर्स और इतिहास की जो लेखी का है वो हो जाएंगे क्वन हो जाएंगे जल्दी से बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा फटापट से उत्तर हो जाएगा रमनिका गुप्ता यानि की दी नंबर दी नंबर से ही लगाया प कविता क्या है यह है आप बताएं आचार रामचंजन शुकल का प्रतम से दान्त ग्रंत कौनसा है 70 नंमबर के कॉस्टं में 70 नंम्बर में आपको बताना है लाइक कर देना है शेयर भी कर देना है 20 साती जांदी जदी से इस से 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 जोड़े रहें दोस्तों रोज रात तरी एकजाम पार में भी दोस्तों आपकी किलास होती है वो भी आप लोग देखा करें ठीक है एकजाम पार में है ना उसमें भी आपके लिए हिंदी में प्रेक्टिस करवाई जाती है दोस्तों ठीक है तो यहाँ पर आपसे एक question पूछा गया बढ़िया सा उसका जबाब आपका आना चाहिए कि आचार रामचन सुक्र का प्रतम सेदान्तिक ग्रज्ट कौन सा है 70 नमबर का question पूछा गया और आपका उत्तर चला गया कि सर उत्तर है काब में रहस्वाद सी नमबर काब में रहस्वाद सेदान तेक पूछा तो काब में रहस्वाद लगाना है नई कविता का आत्म संगर्स इसके लेखक कौन है नई कविता का आत्म संगर्स इकत्तर नमबर का question है बताओ इकत्तर नमबर के question में नई कविता का आत्म संगर्स की रचना कार कौन है 71 का उत्तर और एक बार लाइक भी करना है नई कविता का आत्म संगर्स इसके लेखक कौन है बताइए बटापट से नई कविता का आत्म संगर्स है ना बुरुसर नई कविता आत्म संगर्स कर रही ह कि हमारी मुक्ती हो जाए है ना तो नई कभीता क्या कर रहा है यह आत्मे संगर्स कर रहा है किसलिए मुक्ती के लिए आप लोग तो कर रहे हैं मुक्ती के लिए मुक्ती के लिए नहीं अभी तो यह सी नंबर मुक्ती बहुत सी नंबर बिल्कु सही है पंत की कौन सी छाया बा आप 15 अप्रैल से न्यूरॉच स्टार्ड, तो सभी साती शुरुआसे पढ़ने का दोस्तों सौभाग मिलेगा पंत की कौन सी चायबादी रचना नहीं है तो आपको पता है कि सर योगबाणी योगबाणी इनकी चायबादी रचना नहीं है ये तो इनकी प्रगति बादी रचना है ठीक है तो ये नमबर बिलको राइट आसर है क्वासी क्वासी किसकी रचन बहुत अच्छा question पूचा गया यहाँ पर कौासी की रचना कार कौन है कौासी की रचना आपको बतानी किस ने की है हर प्रीत जी, मंजू जी, बंदना जी अमन, अमन जी सभी लोग बताएंगे 33 नंबर के question में एक बार like भी करते चलो सभी साती राजियू जी, मोहिच जी सही आंसर यहाँ पर कौासी किस की रचना है यह आप से पूचा गया 73 नंबर में और 73 का आंसर जा रहा है कि सर कौासी पूचा है तो आप बाल क्रशन, शर्मा नभी लगा देना D नंबर लगा देना ठीक है, बिलकुँ सही बताया है माया राम जी, छायवाद की प्रितम प्रियोक साला किसे माना जाते इतना अच्छा और सरल कौस्चन आपसे पूचा गया है तो बताइए मदू धिम्मन जी राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर कुमकुम जी सबी सात्यों को जरूर बता दे कि 15 तारिक से नया बेच श्टार्ड हो रहा है जिनको भी एडवीसल लेना हिंदी सायथ को रेगूलर करना है, रेगूलर अध्यन करना है तो आप रेगूलर पढ़ सकते हैं चायवाद की प्रितम प्रियोक साला किसे माना जाता है, चोहतर नंबर का कॉस्चन है, और आपका उत्तर चला जाएगा क्या माना जाता है प्रितम प्रियोक साला जर्ना को अब जर्ना तो आपने बता दिया कि यह जैसंकर प्रिसाद की रचना है, लेकिन इसका रचना काल क्या है ये भी आपको बताना है बताइए राज रानी जी विश्वास मलिक जी इन मुसल्मान हरी जनन पर कोटन हिंदू बारिये जो पंक्ती है किसकी है बताएं जल्दी से ओपी सिंग जी इन मुसल्मान हरी जनन पर कोटन हिंदू बारिये जो पंक्ती है किसकी मान आती है और लाइक भी कर दो जगदीश जी गीता खलेल जी राजरानी जी ठीक है बिलको राजरानी जी ले लिया आपका नाम ठीक है उत्तर हो जाएगा यहाँ पर भारतेंदू की पंक्ती है रस्खान के बारे में नोंने कही थी आधनेक हिंदी काप्व का बैतालिक किसे कहा जाता है बहन अच्छा क्वूच्चन शेत्टर नंबर का क्वूच्चन पूचा गे आधनेक हिंदी काप्व का बैतालिक किसे कहा जाता है भारतेंदू को प्रेम गान रदा कंञ पर्वाल मुकंद गुप्त को बताएं सीता रामजी प्रेम आप जी शेत्तर नंबर के क्व आ जाता है ये नंबर बिल्कुस सही बताया सोग प्रजापती जी दार्शू सर्मा जी हो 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 री किसकी किरती है शतत्तर नंबर का क्वेस्चन जन्दी से बताइए पटाक से बताना है पलबिंदर जी अंजना जी हो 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 री हो हो री ये बताना है चैन करना है कि ये किरती किस किसकी है सतत्तर नंबर के कॉस्चन में सतत्तर नंबर का कॉस्चन है पुरापका सीधा अंसर जारा कि सर हो हो री इसके रचनाकार हैं बताओ कौन बतारा सबसे पहले सततर में सी बताया बुल्डोजर भावा ने अभीका दत्य ब्यास अभीका दत्य ब्यास दोस्तों सी नंबर भारतेंदु युग के कभी माने जाते हैं हो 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 री मद्यकालीन धर्म साधना किसका निबंद है मद्यकालीन धर्म साधना निबंद के लेखा कोने रती पाल जी बिंदू लता जी बताई अनुराग जी भाबना जी आकास जी रश्मी जी बताएं मद्यकाली धर्म साधना किसका निबंद है रामचन सुकल का महादेवी बर्मा का हजारी पिरसाद दुवेदी या पर विश्वम बार विश्वनात पिरसाद का किसका है कमला कांत जी मद्यकाली धर्म साधना निबंद के लेका कौन है 78 नंबर का question है पूजा राना जी ओम परकास जी बताईए 78 नंबर में और दोस्तों सभी लोग लाइक जरू कर दे मद्यकाली धर्म साधना मद्यकाल में हमें धर्म साधना हजारों बार करना है मद्यकाल में धर्म साधना कितनी बार करना है हजारों बार करना है भाईया ठीक है याद रख्टेन आपको पता है कि ये तीन अवस्ता एक तो बच्पन एक दोस्तो जवानी और एक बुड़ापा ठीक है ये जो जबानी है ये मद्दकाल है अपना जबानी और इस जबानी में हमें हजारों बार धर्मसादना करना है इस बुडापे का कोई निस्चत नहीं है कि इस बुडापे तक आप पहुच पाते हो की नहीं तो इस जबानी में ही कर लो धर्मसादना तो मद्दकाल में हमें धर समसादना हजार वंबार करनी है ठीक है भूत के पाउं भूत के पाउं किसकी ब्यंग रचना है जल्दी बता भूत के पाउं पीछे बताएं 89 नमबर का क्वेश्चन है सबी लोग बताएंगे लाइक करना है रविंदर नात्यागी हरी संकर परसाई सरद जोसी केपी सक्सेना 89 89 नमबर का क्वेश्चन है 89 नमबर में शवी लोग बताएंगे यहाँ पर और पिल्कु सही आंसर जा रहा है सरोज जी कि सर ये जो है हरी संकर परसाई जिकी ब्यंग रचना है बी नमबर आपका हरी संकर परसाई को आप जानते हैं किस प्रकार की निबंदों में बुद्ध तत्त प्रमुक होता है बताओ किस प्रकार की निबंदों में बुद्धी तत्त प्रमुक होता है भाबात्मक निबंदों में वर्नात्मक निबंदों में विवर्नात्मक निबंदों में या फिर बिज्जारात्मक निबंदों में पताएं किस प्रकार की निबंदों में और असी नंबर का question आगया कि सर बुद्धी तत्तो प्रमोक होता है विचार आतमक निवंदों में यानि कि D नंबर देख रहा है D नंबर विचार आतमक सही बात सही लगाया है बहुत सारी लोगों ने विचार प्रबाह की रचनाकार कौन है मैंने कई बार आपको बताया है व जल्दी से बताईए फटापट से बिचार प्रबाह की रचनाकार कौन है हजारी पर साथ दुवेदी अग्गे नागार जुन या फिर रामधारिशन देने कर बताए जल्दी से बिचार प्रबाह पटापट से बताना है और आपका उत्तर जारा की सर हजारों बार बिचार का प्रवाय होता है हजारों बिचारों का प्रवाय होता की नहीं होता हजारों बिचार का प्रवाय होता है हजारी पिरसाथ दुवेदी ये नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा किस बिद्वान ने देव नागरी लिपी के इस्थान पर रोमन लिपी अपनाने के लिए दोस्तों सुझाओ दिया था अच्छा क्वेस्चन है जो आप लोग लेखते हो ना रोमन लिपी है ना हिंदी को इंगलेस में लेखते हो इंगलेस के वर्णों में लेखते हो हिंदी को वो रॉमन लिपी कह लाती है है ना तो बताइए देवनागरी लिपी के स्तान पर रॉमन लिपी अपनाने का सुझाव किस ने दिया था 82 नंबर का question है 82 में आपको उत्तर बताना है और आपका उत्तर चला गया सुनीती कुमार चटर जी ने ये नमबर correct answer ये नमबर right answer हो गया ठीक है देवनागरी लिपी है कैसी लिपी है वरनातमक है चित्रातमक है भावातमक है या पिर अक्षरातमक है देवनागरी कैसी लिपी मानी जाती है दोस्तों बताएं देवनागरी लिपी कैसी मानी जाती है बहुती बढ़िया question है लाइक कर दो शबी साती जिन भी सातियों को नोट्स मंगबाना है वो मंगबा सकते हैं दोस्तों संपर कर सकते हैं नोड्स अपने घर पर मंगवा सकते हैं ठीक है देवनागरी लिपी कैसी लिपी मानी जाती है 83 नमबर का क्वेस्चन है 83 में आपको बताना है और वो लिपी मानी जाती है दोस्तों कैसी अक्छरातमक लिपी यानि कि आपका उत्तर D बिल्कुस सही है D नमबर लगाए आपने राइट अंसर लगाया रीती काल के रीती सिद्ध काबधारा के कभी कौन है आपको बता है दोस्तों किा चार विष्षुनात ने रीती काल को तीन काबधाराओं में बाटा था और रीती काल को इन्होंने स्रंगार काल नाम दिया था स्रंगार काल लाम दिया था ठीक है और इन्होंने रीती बद्ध, रीती सिद्ध, रीती मुक्त ये तीन काब धाराओं में इस काल को बांटा था ठीक है विश्चुनात ने तो यहाँ पर रीती काल के रीती सिद्ध काब धारा के कभी कौन है ये आपको बताना है ठीक है बिहारी सस्ताई और बिहारी सस्ताई का रचना काल बताएगा कोई जद्दी से बताओ। रिनू कुमारी जी, राइट आंसर बताना है, डीके जी, अनुराग जी, सही आंसर, तो तरजारा की सर देव कभी की रचना है, यानि कि देव जो हैं, रीती काल के रीती बद्ध काब धारा के कभी माले जाते हैं, इनका बास्तविक नाम था देव दत्ते टाबा के थे दोस्त ठीक है, ये भी पता चल गया, नेक्ट है, रस रहस के रचनाकार कौन है, रस रहस से, ये बताओ, रस रहस के रचनाकार कौन माले जाते हैं, सबी लोग बताएंगे, एक बार सेयर भी कर दो, अपने सबी साती, अपने साती गण मित्रों को, दोस्तो रस रहस के रचनाकार ब वारा महिने की रहेगी, लाइब किलासे चलेगी, फिलस दोस्तों आपके लिए रिकॉर्डिट कोर्स भी रहेगा, ठीक है, टॉपिक वाई टेस्ट भी रहेंगे, हर संडे को भी टेस्ट होगा, ठीक है, रस रहस के रचनाकार कौन मान जाती हैं, और आपका उत्तर चला गया क इसर, यह कुलपती, रस का रहस तो कुलपती को पता होता है, कुल के प्रमुप को होता है, कुलपती को प्रमुप, है ना, स्वयम्बू को हिंदी का प्रतम कभी माना है, किसने माना, बताइए, स्वयम्बू को हिंदी का प्रतम कभी किसने माना, रामकुमार बर्मा ने, रा जारी परसाद दुवेदिया पर राहोल सांकृत त्याइन ने स्वयंबू को हिंदी का प्रतम कभी किसने माना अच्छा क्वेस्चन है दोस्तों आपको पताना है हिंदी के अपरण्स के प्रतम महा कभी माने जाते हैं स्वयंबू इन्हें हिंदी का प्रतम कभी मानने बाले है रामकुमार बर्मा जिनका जन्म 1905 में हुआ था इन्होंने 1938 में गरंत लिखा था हिंदी साहित का अलूचनात मकितियास ठीक है यह याद कर देना यहाँ पर यह नंबर दिल्कु सही हो जाएगा कॉल ग्यान निरनाई की रचनाकार कॉन है कॉल ग्यान निरनाई की रचनाकार क बताईए दीपक कुमार जी कॉल ग्यान निरने निरनतर अध्यन करो भईया अगर कमजूर हो तो निरनतर अध्यन करो सीमा जी ठीक है तो बताईए रतीपाल जी यहाँ पर कॉल ग्यान निरने की रचनाकार कॉन है गुरक नाथ जालंदर नाथ गोपी चंद्र मतेंदर सिधा उत्तर है किसर मचंधर नाथ मच्छर क्या करतें, कॉल कॉल के खातें, ठीकर डी नमबर, पंच पांडाउचरित रास की रचनाकार कुए पंच पांडाउचरित, 89 का अंसर, 89 में अरनयोजी बताए बताएं बिवेक यादऌ जी रेकात रपाटी जी, JS जी बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर राही जी पंच पांडव चरित की रचनाकार 89 का क्वेस्चन पूछा गया आपसे पंच पांडव चरित की रचनाकार कौन है राइट आंसर आपको चेन करना है दोस्तो उत्तुत्तर जारा की सर उत्तर जारा है यहां पर साली बद्रसूरी यह नमबर ठीक है पुस्तक जल्लड हत्य दे चली गज्जन रपकाज में बताना है कि यह पंक्ति किस से कहां से ली गई है बताओ किस गरंति से ली गई है बताइए पुस्तक जल्लड हत्य दे चलि गज्जन रबकास भी सल दे और रासों से ली गई है हमीर रासों से प्रत्विराज रासों से या पर बिजय पाल रासों से सुसमा जी बताईए सीमा जी उत्तम कुमार जी बताना है आपको लेखी का सिंग जी उत्तर हो जाएगा कि सर ये पुस्तक जल्लड हत्य दे प्रत्विराज रासों यानि किसी नमबर सही है रंगदे बसंती चोला नाटक के रचना कार कौन है तो रेंद बर्मा है मोहन राकेस हैं भी समिसायनी हैं या पर बिनोध रस्तोगी है रंगदे बसंती चोला नाटक के रचना कार कौन है अच्छा क्वेस्चन 91 नमबर का क्वेस्चन है और उत्तर जा रहा है आपका कि सर रंगदे बसंती चोला है ना रंगदे बसंती चोला पूछा गया पुस्पा देवी जी, राजियू जी, बिंदू लता जी, सही आंसर जारा भीष में साहिनी, यानि कि आपका जो C नंबर है, भीष में साहिनी, रगदे बसंती चोला, नाटक के रचनाकार है, भीष में साहिनी C नंबर, ठीक है, भुवनेस्वर निम्नमैसी किस के लिए प्रि बताओ, अनूप जी, शंडीब बिष कर्मा जी, भुवनेस्वर के बारे में बताना है, प्रमिला सिंग जी, विकास भाटी जी, भुवनेस्वर निम्नमैसी किस के लिए प्रिसिद्ध हैं, और आपका उत्तर आरा कि सर, जो भुवनेस्वर प्रिसाद हैं, ये असंगत के लिए प्रिसिद्ध हैं, डी नंबर बताया है, बीनू सरोज जी ने, बिलकुस सही, डी नंबर रमा सर्मा जी ने, नेक्स्ट किस जब्द में दिगू समास है, बताओ, दिगू समास किस में हैं, दोपार में, नील कंट में, कनफटा में, या फिर मन्द बुद्धी में, बताओ, बहुत अच्छा क्वेस्टन है, राइट करना है, और एक बार लाइक करके सेर भी कर देना, बहु ब्रही समास का उधारण कौन सा नहीं है, एक अच्छा सा क्वेस्टन आपसे पूचा गया है, प्रकास जी, लाइक करिए जदी से, बेल आइकन को भी दबा दीजिए, तारण जी, यहाँ पर चुरानवे नंबर का क्वेस्टन आपसे पूचा गया है, बढ़िया सा क्वेस्टन है, और उत्तर हो जाएगा यहाँ पर देश बासी, देश बासी में बहु ब्रही समास नहीं है, बसुंद्रा, रंडगर्ब, सहवाहिनी, यह है, तो डी नंबर आपने किलिक लगाया है, डी नंबर सही है, राम ब्रक्ष बेनीपुरी की कौन सी कृति यात्रा ब्रत्त की है? सागर की लहरों पर? आप्रबासी की यात्रा है? पेरों में पंक बांध कर मेरी यूरोप यात्रा राम ब्रक्ष बेनीपुरी का यात्रा ब्रत्त कौन सा है? पुनम जी बताइए और लाइक भी करना है 95 नमबर का कोस्चन है 95 का सही आंसर क्या है और बहुत सारे लोगोंने कुछ लोग D बता रहे हैं लेकिन इपैरों में पंक बांध कर ये यात्रा ब्रत्थ है इनका और उड़ते चलो उड़ते चलो C नमबर correct answer, right, very good उड़ते चलो उड़ते चलो यात्रा ब्रत्थ की रचनाकार कोन है उड़ते चलो उड़ते चलो बताइए धार्सु जी पुस्पा जी बताइए सुसील जी 96 नमबर का क्वेस्चन है सबी लोग बताएंगे उड़ते चलो उड़ते चलो यात्रा वरत्तिस के रचनाकार कौन है और बहुती बढ़िया क्वेस्चन पूछा गया लाइक करते हैं सभी साती सेर भी कर दिया करो दोस्तों उड़ते चलो उड़ते चलो 96 नमबर के क्वेस्चन में राइट आंसर है रा लूपते मस्तूल एह पतबंदू था या फिर धूम केतु एक सुरूती एक स्वाभी मानी अध्यापक के जीवन संगर्ष को कथा बना कर लिखा गया दोस्तों यहां पर एक उपन्यास है वो कौनसा है संतान बे नमबर का क्वेस्चन है और वो क्वेस्चन है दोस्तों यहां पतबंदू था नरेस महता नरेस कैसे बन गया ये जो है एक स्वाभी मानी अध्यापक के जीवन संगर्स को लिखा गया है देहाती दुनिया इसके रचनाकार कौन है इसके लेका कौन है देहाती दुनिया के लेका कौन है निराला जी है क्या सिव पूजन सहाय है बताइए जल्दी जल्दी से देहाती दुनिया के लेका कौ कुण मान जाते हैं? असके हैं, प्रेमे चंद जी हैं? कुण मान जाते हैं? लाइक कर दो शबी साती लवली जी, बीनू जी, पुस्हपा जी और देहाती दुनिया में सियों ही पूजन, सियों की पूजन ही सहाय होती है. देहाती दुनिया में सियो की पूजन ही सहाय होती है B नमबर सियो की पूजन सही है तरण के स्वपन के लेखा कौन है दोस्तों 99 नमबर का क्वेस्चन है तरण का स्वपन क्या होता है तरण मतलब होता है योवा और योवा का स्वपन क्या होता है कि तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आजादी दूँगी यानि कि सवास चंद्र बॉस की तरण के स्वपने इनकी आत्म कता पहला प्रस्ण यहाँ पर आ गया है कि कुर्वी भासा का ओदय किस से हुआ है बताओ जन्दी से पटाक से एक बार लाइक कर दो सेयर कर दो और बैल आइकन को जरूर दबा दिया करो ताकि इन्फॉर्मेशन आपके घर तक पहुँचे आपके मोबाईल तक पहुँचे ठीक है शुनील कुमार जी निसा बर्मा जी बवीता देवी जन्दी से बताए कुर्वी भासा का जो उदय माना जाता है वो किस से माना जाता है पश्चमी हिंदी से राइस्तानी से पूर्वी हिंदी से या फिर दोस्तों बताओ फटापट से किस से माना जाता है और एक बार जंदी से लाइक भी कर दो हमारे सभी शाती जितने भी आ चुके हैं और लगबख सभी लोगों को पता है कि सर इस जो प्रशने का उत्तर है कौरबी कौरबी यानि की खड़ी बोली का दूसरा नाम है कौरबी ठीक है और इसको कौरबी नाम किस ने दिया ये भी बताना है और ये पस्चमी हिंदी उपभासा से इसका उदय माना जाता है किसका कौरबी का और अपनने पढ़ा है कि कानों के खड़ी बुंदेली ब्रजभान हरी क पास तो पस्चमी हिंदी की ये ट्रिक भी अपने पड़ी है नोटस में भी आइसी ट्रिक समाहित की गई है ठीक है तो कवर्वी भासा का उदा है पस्चमी हिंदी से माना और ये नमर आपका बिलको सही है लेकिन एक क्वेस्चन आपके लिए है कि खड़ी वोली को जो पुली सिंग जी जल्दी से बताना है बासा विज्ञान की दरश्टी से हिंडी किस प्रकार की भासा है चैन करिए जल्दी से कमल जीत जी रिना मड्याल जी स्वानी राय जी दो नम्मर का क्वेस्चन है कि भासा विज्ञान की दरश्टी से किस प्रकार की भासा है हिंडी फट पट से, बटाक सिकर ये जल्दी से, भासा विज्ञान की द्रश्टी से कौर्वी के बारे में बताना है, और कौर्वी जो हिंदी जो है, ये बयोगात्मक मानी जाती है, बयोगात्मक, ठीक है, तो आपका उत्तर ये की तरफ चला जाएगा, ये नंबर बिल्कुँ सही हो और आपका देखते हैं उत्तर कहा जा रहा है बक्ति आंदोलन को इसाइत की देन किसने माना लाइक करना है और शवी लोगों का अंसर आ गया कि सर गिरियर सन्य माना भक्ति आंदुरन को इसाइत की डेली क्वेस्चन कई बार आ चुका है तो बिलको राइट आंसर लगा है आपने ये नंबर भारतेंदु युग का अन्य नाम क्या है बहुत बताओ प्रेयंका यादव जी नोट्स किन किन सातियों को नोट्स मंगवाना है जल्दी से बताना है और यहाँ पर चार नंबर का क्वेस्चन है चार का उत्तर गिसर इसको पुनर जागरन काल कहते हैं क्या कहते हैं पुनर जागरण काल यानि कि B नंबर जिनने भी चैन किया उनका अंसर बिल्कु सही है, B नंबर आपका राइट आंसर है, भारतेंदु का राष्ट भक्ति परकनाटक कौन सा है, अंधेर नंगरी है, बुरलब बंदु है, विसमोस धम है, या पर दोस्तो बिध् विसमोस धम है, विसमोस धम क्या है, विसमोस धम क्या है, रूपक के भेद आपने पड़ी हैं रूपक के कितने भेद होते दस तो दस भेदों में विसस से बिसमेश मौस्दम क्या माना जाता है बताएं सीता राम जी लैट्स पिले जी जल्दी से बताना आचार सोकले ने हिंदी की प्रिथा मौले के कहानी किसे माना है रचना काल भी वताना है आपको बीनू सरोज जी जोती सरमा जी पटाबट से बताएं छे नंबर का क्वेश्चन है लाइक करना संतोष कुमार जी चेहन करिए और एक बार सेयर भी कर दीजी आचार राम चन सुकले ने हिंदी की प्रतम मौले कहानी किसे माना है ये बढ़िया सा क्वेश्चन आपसे पूचा गया है और एक बार जदी से लाइक कर दो अपने मित्रों तक सेयर भी कर दो छे नंबर का क्वेश्चन है और छे नंबर के क्वेश्चन में आपका समकालिन साहित्कारों के साहित्कारों के रेखा चित्र किस में प्रस्तुत किये हैं बहुती बढ़िया क्वेश्चन है यहां पर आना है महादेवी जी ने अपने समकालिन साहित्कारों के रेखा चित्र किस में संकलित किया तीत के चल चित्र में पत्के साती में बताइए इस मिर्ती के रेखाए बाल गोबिन्दी जी लाइक कर दो शेयर कर दो अपने मित्रों तक महादेवी बर्मा जिनका जन्म 1907 में हुआ था चायबाद के चार आधार स्तंबों में एक महादेवी बर्मा जी भी है ठीक है और सात नंबर का कोस्चन यहाँ पर जा रहा है कहां जा रहा है कि सर पत्के साती बी नंबर पत्के साती राइट बिल्कु सही है जंजीरे और ये किसका संस्मर्ण है लाली यादाओ जी अनुपम जी पंकत सिंग जी प्रश्न किरमांक आठ नंबर का क्वेस्चन है और आठ में आपको सही है कि सर हम ब्रक्ष की जंजीरें और दीवारें बनाएंगे काई की बनाना है ब्रक्ष की ब्रक्ष की दीवारें और जंजीरें ब दिवारे राम रक्ष बैनिपुरी यानि B नमबर आपका करेक्ट आंसर है राइट आंसर है हिंदी में रिपूर्टाज विदा की जनक कौन माने जाते हैं 9 नमबर का कॉस्चन किरन गुपता जी बन्जीत कुमार जी ममता स्रीबास्ताउ जी प्रशन किरमांक 9 है बहुती बढ़िया कॉस्चन है और यसे कितने साती हैं जिन्होंने अभी तक एड़िसन नहीं दिया अभी बढ़िया ओफर है 15 अप्रेल से निव एच स्टार्ड है 10 अप्रेल तक ओफर है 12 सो में 12 महीने तक 10 अप्रेल तक है ठीक है तो जिनको भी एड़िसन लेना वो एड़िसन ले ले जिनको भी नोट समंगवाना अपनी घर पर वो नोट समंगवा सकते हैं संपर कर सकते हैं इंदी में रिपोर्टाज बिधा की जनक कौन मान जाते हैं एक अच्छा सा क्वेस्चन है और नो नंबर का क्वेस्चन है और आपने बताया कि सर रिपोर्टाज बिधा की जनके से उदान से चोहान जिनका रिपोर्टाज कौन सा बताए जदी से कौन सा है बाद बिबाद संबाद एक इसकी रचना है बाद बिबाद संबाद ये किसकी रचना है रामबिला सरमा की नामबार सेंगी डाक्टर नगेंदर की नंदुलारे बाचपेई की अमन जी बताइए रंजीत जी कौर जी दस नंबर का क्वेश्चन है दोस्तो बहुत सारे स्टूडेंट ने दोस्तो ये नोट्स मंगबा लिय हैं और उनके घर भी पहुँच गए हैं कितने साती हैं यहां पर जिनके नोट्स घर तक पहुँच गए हैं जल्दी से बताइए कितने सातियों के नोट्स घर तक पहुँच गए हैं बाकी के सभी सातियों के लिए बताइए नोट्स किस प्रकार के हैं ये भी आपको बताना हैं बताओ आपने नोट समंगवाए और आपको नोट कैसे लगे ये भी आपको कमेंट में बताना है बाकी के सबी सातियों को ठीक है बाद बिबाद संबाद 10 नंबर का क्वेश्चन है और 10 का आपका राइट अंसर है की सर बाद बिबाद काई के लिए करते हैं बाद ठी धि वो लिपी कॉंसी है ये आपको बताना है ब्रामी लिपी है सारदा लिपी है खरोस्टी लिपी या फिर नंद नांगरी लिपी कॉंसी लिपी है जो दाइं से बाइं और लिखी जाती थी प्राचीन भारत में बीरंद्र परजापति जी शबी लोग बताएंगे ज्या नमबर का question बहुत ही बढ़िया प्रस्न है और आपको पता है एक question कई बार आया कि जो खरोष्टी है दोस्तों ये अपना भी क्या लिखते देवनांगरी को बाइं से दाइं और लिखते हैं लेकिन खरोष्टी दाइं से बाइं और लिखी जाती थी यानि कि इस ओर से इस ओर ठीक है तो यहाँ पर आपका उत्तर C नमबर बिलकुँ सही चला गया ठीक है C नमबर हिंदी गद्धी की प्राचींतम रचना कौनसी है ये आपको बताना है ये आपको चैन करना है बताए बिजय चोहान जी बीनू सरूच जी कुमकुम यादो जी बारा नमबर का question हिंदी गद्धी की प्राचींतम जो रचना मानी जाती है वो कौनसी मानी जाती है बताए ग्यानेज जी क्या हो जाएगा नीतु जी आल इन वन वताओ बारा नमबर का question और उत्तर है चंद चंद वर्नन की महिमा ठीक है D नमबर लगा दिया आपने बिलकुँ सही आंसर आगया D नम यह रचना किसकी है प्राचींतम गद्धी की रचना मानी जाती है और हिंदी साहित की निव का पत्थर किसे कहा जाता है बहुती बढ़िया यसी question आपको पढ़ना है कमला कांती जी बिजय जी उदय आदव जी बताए राम राम जी गौरी जी बताए प्रशनिक रमांग 13 न तीजी टी पीजी टी या मास्टर केड़र एक्जाम की तैयारी कर रहा है रेगुलर अध्यन करती रहें और कोर्स में एड़ीसल ले सकते हैं 15 अप्रेल से निव बैच स्टार्ड 10 अप्रेल तक ऑफर है 12 सो में 12 महिने का ठीक है 12 सो में 12 महिने और दोस्तों निव का पत्थर तेरा नंबर का क्वेस्चन और तेरा नंबर का क्वेस्चन है कि दा मॉडर न बना कुला लिट्रेचर आफ नाधर न हिंदोस्तान इसको क्या कहा जाता है निव का पत्थर ठीक है इसके रचनाकार कौन है गिरियर सन रचनाकार क्या है जंदी से बताईए पटापट से बता रहे हैं कि सर बहुती बढ़िया नोट्स हैं तो यहां पर बताना है कि जो किसी एक बुक में नहीं मिलेंगे किसी पांच बुक में नहीं मिलेंगे है ना एसी कई पुस्तकों का एक संकलन करके वो बनाया गया और पूरा बढ़िया तरीके से बनाया गया बीच बीच में ट्रिक भी जहां जैसी ट्रिक निकलती गई तो ट्रिक भी उसमें समाहित की गई है ठीक है और बढ़िया तरीके से रचनाओ को क्रमबध्य पेस किया गया ये के कभियों का परिचय भी दिया गया ठीक है ऐसे बढ़िया तरीके से नोट्स अपने घर मंगवा सकते एक सपता है कि अंदर आपके घर वो नोटस पहुँच जाएँगे दोस्तो बक्ति कावब को भारतिये चिंतन्धारा का स्ववाविक मिक्स होता है स्वर्ग की विचार सभा का अधिवेशन निबंद किर्ती के लेखक कुण है स्वर्ग की विचार सभा बताओ का अधिवेशन यह बताना है एक बार और सब्सक्राइब जरू कर लीजिए सभी साती यहाँ पर 15 नमबर का क्वेश्चन पूछा गया है आपसे और बिलकुर लगबख सभी लोग सही बताएंगे यहाँ पर जंदी जंदी से बताईए और सभी लोगों ने बताया कि सर इसमें स्वर्गी की विचार सभा तो भारत में ही होगी यानि भारतेंदू ठीक है राइट आंसर नेस्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है आदने कोजों के अनुसार हिंदी की प्रिथम मौलेक कहानी के लेखा कौन है कहानी के लेखा कौन है आपको ये भी बताना है कि आदने खोजों के अनुसार हिंदी की प्रथम मौले कहानी कौन सी है और उसके लेखा कौन है विकास भारती जी बताईए राइट आंसर क्या है यहाँ पर सही आंसर शबी लोग बताएं स्वानु केम जी स्वानु जी आपने नोट्स मंगवा है कैसे लगे आपको नोट्स जदी से बताओ आदने खोजों के अनुसार हिंदी की प्रथम मौले कहानी कौन सी है और उसके लेखा कौन है ये आपको बताना है ओम प्रिकास जी स्वानी ठाकोर जी के नोट्स पहुंच गए है और लिख रहे हैं कि सर सभी बुक्स में क्यों खोज है अगर एक ही में मिल जाए इधर उधर क्यों भटके जब सेल्पिस्टेडी के लासे इस नोट्स में सब कुछ मिल जाए बहूत बढ़ली है स्वानी जी मतलब अच्छे लगे आपको नोट्स मंजा आ रहा है पड़ने में आधने खोजो के अंसार हिंदी की प्रतम मौलेक कहानी है एक टोकनी भर मिट्टी जिसके रचनाकार है मादवराव सप्रे यानि कि आपका जो डी नमबर है वो बिलको सही है स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्षमी उपन्यास के लेखक कौन है बताना है गोपाल राम गहमरी है देव की नंदन कत्री लज्जा राम महता या फिर स्रद्दा राम फिल लोरी सत्रा नमबर का कॉस्चन है हरसिता मौर जी जल्दी से आपको चैन करना है जोती जोती जी बताइए सत्रा नमबर का कॉस्चन राइट अंसर क्या है यहाँ पर और उत्तर चला जाएगा स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्षमी मैंने आपको कई बार अभी बताया है उपन्यास है और इस उपन्यास के जो लेखक माने जाते हैं कि सर स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्ष्मी परतंत्र लक्ष्मी को परतंत्र बनाय हुए हो लज्जा नहीं आती उमा संकर जी लज्जा नहीं आती वो लज्जा राम महता यानि कि आपका जो D नंबर है वो बिलको राइट आंसर है काली चरण के सुपन्यास का पात्र है बहुत ही अच्छा क्वेस्चन 18 नंबर के क्वेस्चन में बताना है जगदीश जी सही आंसर यहाँ पर क्या है 9 बजे रोज रात्री किलास होती है पैट किलास ने रोज होती है सामको 5 बजे से 25 तक साड़े से 17 तक हर संड़े को टेस्ट होता है और दोस्तों अब हम एक ब्याकरण का टेस्ट भी चालू कर रहा है कल स्वामबार से आपको दोस्तों अभी तक बहुत सारे ब्याकरण एक टेस्ट रोज आएगा एक टेस्ट रोज आने बाला है किसी ना किसी प्रकार से स्वानु जी लिख रहे हैं अच्छे हैं गुरु जी अभी तक ऐसा नोट्स नहीं देखा जितनी ताप तारीब करें उतनी ही कम है बहुत बढ़ी या स्वानु जी तो काली चरण के सो पन्यास का पात्र ये आपको बताना है अठारा नंबर का क्वेस्चन है और अठारा नंबर के क्वेस्चन में उत्तर आपको बताना है कि सर ये मैला आचल मैला आचल जो कि हिंदी का प्रतम आंचले को पन्यास है इसके रचनाकार फणी सुनात रेणू है जो कि हिंदी के प्रतम आँचले को पन्यासकार है, अब जो मैला आचल है, ये बताना है कि किस गाउं से संबंधित है, ये भी बताना है, काली चरण, ये इसका पात्र है, मैला आचल का पात्र है दोस्तो, पंदित बालकण भट्र ने सच्ची समालोचना सीर्षक से, किस की आलोचना की है ये आपको बता ना है प्रशने किर्माग कुनीस का सभी साती जितने भी साती हमारे पैड़ बाले साती है कुछ दिन के लिए आपके लिए दोस्तो हर रोज एक टेस्ट मिलेगा हर रोज एक टेस्ट मिलेगा उसको भी आपको करना इसी 1200 वाली कोर्स में ठीक है अभी आपका हथ संडे को topic by test होता है कि जितना सपता है वर में पढ़ाया जाता है वो आपको test मिलता है लेकिन एक बार revision test होना है revision test होना है तो सभी लोग तयार रहें revision test के लिए तयार रहें और revision test सभी को लगाने हैं रोज एक test आएगा revision test सभी लोग उस test को लगाएंगे ठीक है तो यहाँ पर 19 नंबर का question है 19 नंबर में बताना है कि सरसंयोगीता स्वेंबर यानि किड़ी नंबर इसकी दोस्तों इन्होंने सच्ची समालोचना सीर सकसे है ना तो यह आपका डीविल को सहिए कुरू कुरू शवाहा कुरू कुरू शवाहा उपन्यास के लेखा कौन है बहुत ही बड़ी या बाहुवली का टपजी आ गए है कुरू कुरू सवाहा जब हभण होता है दोस्तों तो आप मंत्रादी पड़े जाते हैं तो आप क्या करते हो कुरू कुरू सवाहा कैसे बोलते हो बड़े जोस में बोलते हो जोस में बोलते हो तो इस उपन्यास के लेखा कौन माने जाएंगे बताएं कौन माने जाएंगे बताएं राहुल राज जी कुरू कुरू शवाहा वो इससरह हम बड़े जोस में बोलते हैं जोस में बोलते हैं और बड़ा मनोहर मनोहरी द्रस लगता है तो मनोहर से आम जोसी कुरू कुरू सुआहा C, अपनी आत्मे कता को इसमिर्टी यात्राई याग किसने कहा 21 नंबर का question है अपनी आत्म कथा को स्मिर्थी यात्रा यग किसने कहा है प्रियंका जी बहुत ही अच्छा question 21 नंबर का question है शबी लोग बताएंगे उरे एक बार लाइक करके share जरूर किया करो अपनी मित्रों तक जरूर बता दिया करो कि 15 तारिक से self study classes में एक नया बेच्च start हो रहा है जिसको भी हिंदी साहित विस्तरित पढ़ना है वो पढ़ सकते हैं और फर 10 तारिक तक है बारा सो में बारा महीने नरंतर अध्यन करने के लिए ठीक है तो अपनी आत्म कथा को स्मिर्थी यात्रा यग किसने कहा यह आपको बताना है यहां बारा सो में बारा महीने पढ़ने का मौका आपको मिल रहा है और आप स्कूलों में जाते हैं अपने बच्चे की फीस बारा सो एक महीने की भर के आते हो भर के आते हो की नहीं आते हो बारा सो क्या जादा भर के आते हो ठेक है और यहां आप अपने लिए इतना भी नहीं कर पाते कि हम बारा सो में बारा महीने पढ़ने को मिला आपको पांच हजार दस हजार फीस नहीं भर रही दूसरी कोचिंग में जाओ इतनी मस्त तरीके से भी नहीं पढ़ाया जाएगा उठाएंगे किताब लिखवा देंगे आपको और बोले याद करते रहो और यहां पर लिखने पर जोर नहीं दिया जाता है यहां पर तो किलास में याद करने पर जोर दिया जाता है कि जितना पढ़ाय जाए उसका 50% तो किलास में ही याद होना चाहिए ये यहाँ पर दोस्तों किया जाता है तो यहाँ पर 21 नंबर का question है और आपका उत्तर हरीबंस राय बच्चन ने अपनी आत्म कता को इनकी आत्म कता चार भागों में दोस्तों प्रस्तुत है हरीबंस राय बच्चन जिनका जन्म 1907 में हुआ ता हालाबाद की प्रबर्तक मान जाते हैं च्छाई रॉमांस का कभी ने कहा जाता है माटी हो गई स्वणा रेखा चित्र के लेखक कौन है जल्दी से आपको चैन करना है माटी हो गई स्वणा किसका रेखा चित्र है दोस्तो पदम सेह का हरीभा उपाद्याय का कनया लाल मिसर प्रभाकर का या फिर बिनोबा बाइस नमबर में चैन करिये निसा जसबीर जी माया राम जी बताना है जल्दी से एकजाम आते रहेंगे जाते रहेंगे पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए पढ़ाई नरंतर चालू रहनी चाहिए एकजाम आते रहेंगे आप लोग क्या करते हो एक एकजाम आया दो महीने पढ़ दिया चार महीने छोड़ दिया जियों का त्यों लेकिन एकजाम आते रहेंगे जाते रहेंगे और सेल्प स्टेडी किलासे इसमें नरंतर पढ़ाई चलती रहेंगी आप लोगों की ठीक है, निरंतर पढ़ाई करोगे, तो अध्यान बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है, माटी हो गई स्वाना, बोलिसर कनया के चरण पढ़ गए, तो हमारे घर की माटी भी स्वाना हो गई, कनया के चरण, तो यहाँ पर कनया लाल मिस्टर प्रभाकर, सी नमबर, आचार भर के रशूत्र के प्रतम ब्याख्याता कौन है, इनमें से बताईए, शबी लोग बताएंगे, राइट आंसर कमला कांच जी, प्रियंका यादाव जी, 23 नमबर का कॉस्चन है, सभी को आपको बताना है दोस्तो, लाइक कर देना है, इतना सारा मटेरियल आपको कोई भी चैनल वाला नहीं देता, कोई नहीं देता, जितना दोस्तो, सेल्फ इस्टडी किलासिस में आपको न्रंतर अध्यन करवाया जाता है, एक एक चीज को दस दस बार पढ़ा दी जाती है, ताकि आप कभी भूलो ना, ऐसी चीजें दोस्तो, एक एक चीज को कई बार रटवाई जात कई बार पढ़ाई जाती है, अब भ्यास करवाया जाता है, क्योंकि प्रैक्टिस से ही आपका दोस्तो बहुत कुछ होता है, प्रैक्टिस से ही आपके जो चार पांच नंबर से सेलेक्शन रुकता है, वो आपके लिए दोस्तो बहुत ही महत्पूर्ण है, वाचार भरत के रसूत्र आपने पढ़ा होगा, किसी को पता है, तो जल्दी से एक बार रसूत्र लिख दो, 23 नमबर का question है, बहुत ही बढ़िया question यहाँ पर पूचा गया है, और सभी लोगों का अंसर आया कि सरभट लोलट में इसमें नमबर लगा दो, ये नमबर आपका सही है, जनता जना आराधना पाल जी संपर कर सकती हो, नीचे नमबर लिखा है, सेल्प स्टेडी कलासे से अपकी लिंक दी है, लिंक से आप डाउनलूट कर लो पहले तो, ठीक है, तो यहाँ पर अलंकार संपरदाय के प्रबरतक आपको चैन करना है, नरंतर अध्यन करिए दोस्तों, अगर पलता चाहिए तो नरंतर अध्यन करिए, नरंतर अध्यन करोगे तो कुछ ना कुछ सीखोगे, और कुछ ना कुछ क्या बहुत कुछ सीखोगे, ठीक है, तो यहाँ पर चौबीस नमबर का क्वेस्चन है, उत्तर है कि सर, अलंकार, अलंकार तो भामा साह करते है, अलंकार प्रबर्ता भाम है माने जाते हैं यानि कि आपका जो वी नमबर है बिलकुँ सही है हिंदी सायत का प्रतम स्वचंदिताबादी कभी कोण है बहुत अच्छा question प्रतम स्वचंदिताबादी कभी कोण माना जाता है बताए रुगा जी बताएं राइट अंसर बताना है राहुल राज जी क्या हो जाएगा गैमिंग बड़ जी आसा जी कटपपा जी बताईए पटापट से बताईए राइट अंसर पचीस नंबर का क्वेस्चन है हिंदी साहित का प्रतम सोचनता बादी कभी कोण है इन्होंने दोस्तों जिन तीन रचनाओं का अनुबाद किया था वो रचनाओं कोण कोण सी है ये भी बताना है और किसका अनुबाद किस नाम से किया है ये भी आपको बताना है मैंने कई बार याद करवाया है इस्तवार दाला लेती उत्रे अंदोई इंदोस्तानी ग्रंथ के लेखा कौन हैं बताओ इस्तभार दाल लेते तुरे अंदोई अंदोस्तानी दोस्तों सबसे पहले ये जो ग्रंथ है फ्रेंच भासा में प्रकासित हुआ 1949 में ये याद कर लेना है 1949 की 1849 1849 में इसका प्रतम भाग दुतिये भाग 1847 में और इसका दुतिये संस्करन जो आपसे पूचा गया था 1871 में 1871 में इसका दुतिये संस्करन प्रकासित हुआ था जो आपसे पूचा गया था ठीक है और यह जो है फ्रेंच भासा यानि कि आपका जो दोस्तो सी नंबर है यह फ्रेंच विद्वान थे कौन गारसा दाता सी ठीक है और यहाँ पर सी नंबर प्रिये प्रवास के लेखग भी आपको ही बताना है जल्दी से बताईए कमेंट करते रहे लाइक सेर करते रहे इस परिवार से हमेशा जुड़िते रहे नरंतर अध्यन के लिए दोस्तो आप कोर्स में एड़िसर ले सकते बारा सो में बारा महीने का एक बहुत ही नौर्मन प अभी ये संस्थान चलता रहे इतना बहुत ही कम प्राइज में रखा है बहुत सारे बच्चों के वो आता है कि सार इतना कम प्राइज में आपने कोर्स क्यों रखा है तो हमें पता है दोस्तो क्योंकि मैंने भी जिस परिष्टिती से बहुत सारे साती गुजरते हैं उस पर प्रिये प्रवास जिसमें कितने सर्ग हैं सत्रा सर्ग हैं इसके रचनाकार कौन है अयुद्या से मुपात्या हरियोद ये पंजाब मास्टर के अडर में क्वेस्चन आया ता पिछली बार कि खड़ी बोली का प्रतम महा काप कौन सा है तो यही है प्रिये प्रवास जिसमें कितने सर्ग हैं सत्रा सर्ग कोई रचनाकाल बताएगा इसका प्रिये प्रवास का रचनाकाल भी आपको बताना है दिगंबर में कौन सी संदी है 28 नंबर का कॉस्चन जल्दी से बताएं शिवानी ठाकवर जी प्रियंक का यादव जी लाइक कर दीजे बोहिच जी राइट अंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताएं दाली तेवारी जी 9098 बाला जो नंबर चल्ला है उसमें आप मैसेज कर सकते है और मैं आपको प्रोसेज बता दूगा ठीक है सेल्प इस्टडी क्लासे से आप डाउनलोड कर लो पहले तो ठीक है अध्यान बहुत अच्छे से आप कर सकते हो ठीक है और डारेक्ट संपर्क होता है दोस्तो ये नंबर चल्ला डारेक्ट हमसे ही बात होगी आपकी किसी से बात नहीं होने वाली डारेक्ट हमसे बात होगी कोई भी प्रावलम जाती हमसे ही बात होगी आपकी ऐसा नहीं है कि आपने देखाओगा कि जब आप बड़ी-बड़ी कोचिंग में अड़िसन लेता है आप नंबर लगाते आपके कोई डाउट्स रहते तो आप कूछी नहीं पाते ठीक है लेकिन सेल्फ इस्टेडी के लासे इसमें आपकी समस्या हमारी समस्या होती है ठीक है दिगंबर में बेंजन संदी है दोस्तो इसका कोई संदी विच्छित बताएगा क्या हो जाएगा दिगंबर का बताए राइट आंसर निर्बिकार में कौंसा समास है 39 नमबर का कुष्चन मनिसा यादव जी ओदेज जी आसा जी दिनेश जी राइट आंसर चैन करना लाइक कर दो एक बार सेर भी कर दो अपने सातियों तक और मंजू जी स्वानू केम जी लाली यादो जी अनू सरमा जी निर्बेकार में कौनसा समास है ये क्वेस्चन पूछा गया है बिलकु सही बताया है प्रमानसू चोधरी जी ने देख धन अंबर ठीक है तो बड़ाबर हो 29 का उत्तर क्या हो जाएगा तो यहां पर है सर कि 29 में जो समास है वो है अब्वेई भाव समास अब्वेई भाव समास मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों को पढ़ाये है रिक्वाडेट वीडियो भी उपलब्द करवाये है ठीक है तो C यानि कि अब्वेई भाव समास आपका बिलकु सही है समाज सब्द में एक प्रत्य लगाने पर कौन सा सब्द बनेगा बताओ यहां पर सब्द सुद्धी भी आपसे पूछली गई से सामाजिक समजिक या फिर समाजिक तो बताएं लाइक करना है निश्टा त्रिवेदी जी ममता स्रिबास्तों जी जो यह यहां पर दोस्तो लाइब आप कोर्स में देख रहे हैं आदे से जादा साती हैं जो एड़िसर लेकर के नरंतर अध्यन कर रहे हैं ठीक है यह आदे से जादा साती कितने साती हैं यहां पर एक बार हाथ उठा के पूरा समर्थन करिए सेल्प स्टडी किलासे इस परिवार का कि सर हम भी live class में पैड कोर्स में advisor लेकिन रंतर अध्यन कर रहे हैं ठीक है आप कुछ नहीं कर सकते तो दूसरे लोगों को प्रोषाहत भी कर सकते हैं कि आते रहेंगे जाते रहेंगे लेकिन अध्यन रुकना नहीं चाहिए तो यहाँ पर आपका राइट आंसर 30 नंबर का क्वेस्चन है और बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन आया कि सर सामाजिक लगा दो ये नंबर लगा दो ये नंबर आपका बिलकुस सही है कौन सा गुण बाचक बेसेशन नहीं है नहीं में बताइए यहाँ पर लबली ठाकुर जी सीता राम जी सिमरपाल जी अर्चना लोदी जी स्वानू जी बहुत बढ़िया रेखा जी सुनीता जी बाहुबली कटपा जी रस्मी पाटक सिवानी ठाकुर जी बलजीत जी बहुत बढ़िया बैरिगोर सुईता जी हेमानी जी चेके संतोस जी बिंदू लता जी बहुत बढ़िया बिल रहा है कि सर मौटा तो है पीला भी है सुन्दर भी है गुणबाचक लेकिन ये दस नहीं है दस नहीं है गुणबाचक यानि कि डी नंबर आपका बिल्कु सही है विजय जी ठीक है रस्मी पाठक जी अंदे के हाथ बटेर लगना लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है पूनम जी ब गैरिगोड ममता जी अंदे के हाथ बटेर लगना लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है 32 नंबर का कॉस्चन है और 32 में आपको बताना है तो उत्तर क्या हो जाएगा अंदे के हाथ बटेर लगना पूनम सैनी जी बताओ रजनी शर्मा जी अनुपम जी और यहां पर उत्तर होगा कि सर बिना आप मेहनत के ही उपलब्दी होना यानि बी नम्मर आपका correct answer और right answer चला जाता है कृतग्य सब्द का सही बिलॉम सब्द क्या है दोस्तों कृतग्य का बिलॉम सब्द क्या है शबी लोगों को बताना है पूरी मेहनत से आपको पढ़ाई करवाई जाती है दोस्तों ठीक है यहाँ पर एक self study classes का उद्देश ही है कि आपकी नरंतर पढ़ाई चलनी चाहिए और हमें भी दोस्तों रोजगार मिलना चाहिए ठीक है तो एक normal piece के माध्यम से आपको यहाँ पर पढ़ाई करवाई जाती है साहित की बहुत ही स्रेष्ट ठीक है तो यहाँ पर जन्दी से बताए राई का अंसर क्या हो जाएगा कृतग के सब्द का सही बिलोम क्या है 33 नंबर का question और 33 नंबर में आपका उत्तर जा रहा है कि सर कृतग के सब्द का सही हो जाएगा कृतगन यानि की शी नंबर शी नंबर आपका राई टांसर है बिलको सही है मातमा गांदी का देश सदेवाभारी रहेगा मैं किस तरह की असुद्धी है असुद्धी बताना है किस तरह की असुद्धी है बाच प्रियोग की असुद्धी है, क्या है यहाँ पर असुद्धी, जल्दी से बताईए, पटाक से, पुनरुक्ती की असुद्धी, पद क्रम संबंदी असुद्धी, शैयुक्त क्रिया संबंदी असुद्धी, महतमा गांदी का देश, महतमा गांदी का देश सदेव आभारी रहेगा, किस प् Qาस्टन आपको बताना है जल्दी से सभी लोग बताएंगे फटा-पट से बताएंगे राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा फटाक से बताओ Like करना है जल्दी से सभी लोग बताएंगे और यह 34 नंबर का QAस्टन है बहुती बड़ीया QAस्टन है शबी लोगोंने बताया कि सरी पद किरम संबंदी असुद्धी है पद किरम संबंदी असुद्धी है शी नंबर आपका correct answer है, right answer है कनक कनक ने स्वगुनी मादक्ता दिकाए में कौन सा अलंकार है पूचा जाता है, कई बार पूचा जाता है जल्दी से बताये, उत्तर क्या हो जाएगा कनक कनक ने स्वगुनी मादक्ता दिकाए इसमें अलंकार कौन सा है अनुप्रास है, यमक है, सिलेस है या फिर उपमा अलंकार है ये आपको चैन करना है, लाइक करना है और फटा पट से बताना है 35 नंबर का क्वेस्चन जल्दी से बताये 35 नंबर के क्वेस्चन में और सभी लोगों ने बता है कि यमक कलंकार लगा दो, यानि कि B नंबर लगा दो, यमक बिल्कु सही हो जाएगा संकीर्ण का सही बिलॉम क्या है 36 नंबर का क्वेस्चन संकीर्ण का शही विलोम सब्द आपको चैन करना है विश्वास मलिक जी शीता राम जी तो यहाँ पर आपको बता दे मैं दोस्तों कि पूरे भारत से चाहे करनाटक हो केरल हो पंजाब हो हरियाडा हो हिमाचल प्रदेश हो राजिस्तान हो उत्तर प्रदेश हो मद्द प्रदेश हो यहाँ से सारे साती इस किलास में दोस्तों अटेंड कर रहा है इस किलास को ठीक है नेट एकजाम की तयारी कर रहे हैं और हर्याना टेट की एकजाम की तयारी कर रहे है HP कमीशन की दोस्तो जारखंडे में TGT की तो बहुत सारे राज्यों से यहाँ पर स्टुडेंट एकत्रित हुए है और संकीन का सही विलोम क्या है 36 नंबर का question है बढ़िया सा question आपसे पूचा गया है कि संकीन का विलोम होता है दोस्तो बिस्त्रीन बिस्त्रीन होता है यानि कि D नंबर आपने बिलको सही लगाया ठीक है बिलको सही है नेक्स्ट देखो भासा सब्द की उत्पत्ती किस धातू से हुए देखते हैं कौन-कौन सही बताते है जल्दी से बताईए भासे से हुई है भासे से हुई है भासे या भासे से हुई है अमन जी शबी लोग बताएंगे राइट आंसर जल्दी-जल्दी से बताएं लाइक करना है एड़िसन लेना है तो ले सकते हैं डाली इत्यवारी जी वासा सब्दी की उत्पत्ती किस धातू से हुई है एड़िसन लेसंस लेने से क्या होता एक नॉर्मल फीस आप से ली जाती है और आप दोस्तो निरंतर अध्यन कर सकते हैं जब किलासें चलती है तो आपके मन में रहता है रोज किलास जब चलती है तो आपके मन में रहता है कि हमें रोज किलास अटेंड करना है एक प्रेसर रहता है और बिना प्रेसर के कुछ नहीं होता जब आपका एकजाम होता है तो आप पढ़ाई करने लगते हो जब आपका एक्जाम नहीं होता तो आप पढ़ाई नहीं करते और जब आप एडवीशन में दोस्तों आते हो एडवीशन लेते हो कोर्स में तो आपके लिए प्रेसर रहता कि हमें किलास रोज अटेंड करनी है लाइब किलास पढ़नी है रोज टेस्ट लगाना हर संडे वो रहता है तो आप पढ़ाई निश्चत रूफ से करते हो ठीक है तो एडवीशन का ये फायदा होता है और साथी आपको बहुत बढ़िया बढ़िया ट्रिक मिलती है रेगुलर अध्यन चलता है जी नमबर आपका बिलको सही है ठीक है खड़ी बोली हिंदी का अन्य नाम क्य क्वेशन है बिलकुल बताईए जल्दी से नेट का पेपर स्वाल्ब नहीं होता खड़ी बोली हिंदी का अन्य नाम क्या है बहुत सारे नेट के मैंने करवा दिये यूटूब पर डले हुए है आसा कुमाबत जी खड़ी बोली हिंदी का अन्य नाम क्या माना जाता है श्व कौर्वी कहा जाता है मैंने आपसे पूछा था कि इस खड़ी बोडी को कौर्वी किस ने कहा कौर्वी नाम किस ने दिया बताइए रीतेश जी बर्स 1955 में गठेत पिर्थाम राजभासा आयूक की अध्यक्ष कुन थे 49 नंबर का क्वेस्चन सरोज सिभी जी बताइए राइट मुझे साहित बहुत कठर लगता था जब किताब खोलते थे तो यसा लगता था कि अलग रख दो रचनाओ के सनयाद नहीं होते थे रचनाय याद नहीं होती थी जब से सेल्प स्टेडी के लासे इससे जुड़े है रचनाय दोस्तों रट गई है रचनाओ के सनयाद होने ल लगा दो, ये नमबर लगा दो, सही होगा, ठीक है, नेक्स्ट देखो, आकास दीप कहानी संग्रह है, किसका है, चालीस नमबर का क्वेस्चन, पूनम सैनी जी, बताइए, राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर, शबी लोग बताएं, निशा बर्मा जी, और सेयर भी कर दो, सबी साती, आकास दीप कहानी संग्रह के, रचना कार कौन है, चालीस नमबर का क्वेस्चन है, नीचे लिंक दिये है, अपकी सेल्प स्टडी किलासे से, अपकी डाउनलोग करें, दोस्तो, पटापट से, और आकास दीप कहानी संग्रह के, रचना कार कौन है, दोस्तो, तो बहुत सारी कोचिंग आपने पढ़ी होगी, बहुत सारी चीजें, कई जगाए एड़िशन लेकर दोस्तों आपने पढ़ाई की होगी, लेकिन सब जगा से उदास होके, जब सेल्प स्टेडी किलास एसे अप में आते हैं, तो दोस्तों आपको मजा आने लगता है पढ़ाई करने में, है ना, बहुत सारे सात्यों के मूँसे हैं, मैंने खुद सुना है, फौन लगा के बताते हैं कि सर जब तक किलास नहीं होती, मन नहीं लगता आप, ऐसा लगता है कि कुछ छूट रहा है, दिन में कुछ छूट रहा है, कुछ भूल रहे हैं, ठीक है, तो आकास दीप कहानी संग रहे, ये किसका है, चालीस नमबर का कॉस्चन आपको बताना है, और चालीस नमबर में, आपका सीधा अंसर जारा कि सरे, जैसंकर प्रसाद, जिनका जन्म 1889 में हुआ था, 1889 में, प्रसादे ने तीन उपन्यास लिखेते दोस्तो, कंकाल, तितली और राबती, जिनको आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, याद भी करना, बी नमबर आपका बिल्कु सही है, राजा निर्वसिया बताना है, राजा निर्वसिया, सिमी टंडन जी, राजा निर्वसिया कहानी के रचनाकार कौन है, ये आपको जल्दी से बताना है, तो राजा निर्वसिया कई बार पूँचा गया, 41 नमबर का क्वेस्चन है, आयूस प्रजाब अत्ती जी, अमितार राना जी, बताएं, क्या हो जाएगा, राबंत जी, दिनेश कुमार जी, 10 तारीक तक, ये ओफर दिया गया है, आप लोगों को 10 अप्रेल तक, 1200 में 12 महिने, जिन भी एक सातियों को 8 बीसर लेना है, बिल्कुल भी नहीं सोचना, यार, 1200 रुपे आपके लिए नॉर्मल फीस रखी गई, ओफर दिया गया, कि हमारे वो सभी साती आजाएं, और सभी साती पढ़ें, 5000-10,000 फीस वाली कोई बात नहीं यहाँ पर, ठेक है, तो राजा निर्बसिया कहानी के रचना कार कौन है, 41 नंबर का क्वेस्चन, और बहुत ही बढ़िया है कि सर कमले सो रहे, यह सी नंबर आपका बिलको सही है, ठेक है, सचेतन कहानी आंदुलन के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, 42 नंबर का क्वेस्चन, महीप से हैं, क्या ट्रिक बताई थी बो भी आपको बताना है, बताए राजकुमारी जी, ठेक है, चेहन करिए, आसा जी, प्रियंका जी, दीक्षा जी, मुनमुन जी, बुल्डोजर बाबा जी आ गए हैं, बहुत बढ़िया, सचेतन कहानी, 42 नमबर का क्वेस्चन, और सीधा अंसर जा रहा है कि सर, आपने याद किया था कि सचेत रहते थे, जब माही, माही क्या करते थे, बिकट कीपरिंग करते थे, तो बल्ले बाज क्या रहते थे, सचेत, सचेत रहते थे बल्ले बाज, जब माही, माही से क्या वनेगा महीप से हैं महीप से हैं ए नमबर ठीक है चमार की चाय कहानी के लेखक कौन है चमार की चाय पुरिस्तर चमार की चाय के लिए तो बेचैन है निर्मला यादो जी ठीक है बताइए यहाँ पर बनवारी राज जी भी है इस परिबार से जुड़े रहें, अध्यन करते रहें हम आप के लिए और आप हमारे लिए इसी परिकार से जुड़े रहें, सेल्फ इस्टेडी के लिए से इस परिबार को बहुत बड़ा परिबार बनाना है, और सभी सात्यों को जोड़ना है चमार की चाय कहानी के लेका कौन इतना अच्छा क्वेस्चन आपसे पूचा गया है तो एक बार जल्दी से क्यों न यहाँ पर लाइक कर दिया जाए और हम बुलिसर सिवरास हैं बेचैन बेचैन है चमार की चाय के लिए डी नमबर रक्षा बंदन कहानी के रचना कार कौन है चवालिस नमबर का क्वेस्चन है शबी लोग बताएंगे सेर भी कर दो अपने सभी सात्यों को बतादोगी 15 प्रेज से न्यू बेच श्टार हो रहा है शुरुआस से आपको पढ़ाएंगे हिंदी भासा से आपको यह सारी की सारी चीज़ पढ़ाएंगे निबंद नाटा को और दोस्तो पन्यास कहानी आत्म कता इनका पूरा नमबर क्रमबत आपको पढ़ाये जाएगा रक्षा बंदन कहानी के रचना कार कौन है यह 44 नमबर का क्वेस्चन है और रक्षा बंदन में आपने बताए कि से रक्षा बंदन तो बिश्व में मनाई जाती है बिश्व भर में मनाई जाती है तो बिश्वम बना सर्मा को से क्यानी कि यह नमबर बिलकु सही है इन मुसल्मान हरी जनन पर कोटन हिंदू बार यह 45 नमबर का क्वेस्चन यह पंक्ती किस की या किस से ली गई है दोस्तो किस रचना से लिए गई है क्रण गुपता जी बेबे क्यादो जी बताईए सभीता जी किस रचना से लिए गई है पटापट से बताईए पटापट से बताना है यहाँ पर 45 नंबर का क्वेस्चन है शबी लोग बताईए जल्दी जल्दी से बताना है, लाइक करना है, पटा पट से बहुत ही अच्छा क्वेस्चन है दोस्तों ये भारतेंदु जी को अपन को याक करना है भारतेंदु जी की पंक्ती है भारतेंदु जी की पंक्ती तो आप पड़ते ही होंगे भारतेंदु जी को पता ही है कि 1850 में इनका जन्म हुआ और 1850 में दोस्तों इनकी क्या हो गई ब् यह जो पंक्ती ले गई है 45 नमबर के question में बहुत ही बढ़िया question है उत्रार्दबक्तमाल यानि की D number राइट बहुत बढ़िया अयोद्या स्युमपाद्य हरियोद की प्रतम रचना कुशिय है प्रतम रचना बताना है प्रिये प्रबास है जल्दी से बताएं 46 नंबर का कॉस्चन है पटापट से लगबिंदर जी राजकुमार जी सीमा जी सभीता जी अयोध्या से अपध्या हर्योद जिनका जन्म हुआ था दोस्तों कब 1865 में 1865 में जन्म हुआ ठेक है इन्होंने एक प्रतम जो रचना मानी जाती है क्रशन सतक मानी जाती है रसकलस इनकी नाई का भेद से संबंदित रचना मानी जाती है दोस्तों रसकलस और प्रिये प्रवास इनका खली बोली हिंदी का खली बोली का दोस्तों प्रतम महा काब माना जा तो यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा यहां पर उत्तर हो जाएगा कर्ष्ण सतर नेक्स्ट है खड़ी बोली के समर्थकों को हटी और मूर्ख किस ने कहा 46 नमबर का क्वेस्चन जल्दी से बताएं दिनेज कुमार जी लाइक करिए यह किलास रोज रात त्री नौबजे होती है और नीचे लिंक दी है सेल्पिस्टरी किलासेस एप की जरूर डाउनलोड करिए सभी साती खड़ी बोली के समर्थकों को हटी और मूर्ख किस ने कहा है 47 नमबर का क्वेस्चन है दोस्तो कल से लेकर कल से लेकर 10 तारीक तक कल से लेकर 10 तारीक तक 10 टेस्ट 10 तारीक तक दोस्तो एक टेस्ट आपको सभी सातियों को फिरी दिया जाएगा 10 टेस्ट सेल्पिस्टरी किलासेस पर फिरी दिये जाएंगे ठीक है तो आप एड़िशन भी नहीं लेते तब भी उसमें आपको फिरी टेस्ट दोस्तों मिलने वाले हैं तो कल से लेकर 10 टेस्ट आप फिरी लगा सकते हैं और बहुत सारे टेस्ट भी उसमें उपलब्ध है समय समय पर पिड़ती होगी ताइम भी होती रहती हैं तो सेल्फ स्टेडी क्लासेस बढ़िया आपके लिए प्रैक्टिस के लिए दोस्तों बना हुआ है एड़िशन भी ले सकते हैं और दोस्तों फिरी में भी बढ़ सकते हैं खाड़ी बोली के समर्थकों को हटी और मूर के किसने कहा 47 नंबर का कॉस्चन है और उत्तर हो जाएगा जगनात दास रतना करने यानि कि आपका उत्तर बी नंबर चला गया बिल्को सही बताया है सभिता जी राहोल जी ने ठीक है कौन सी रचना भारतेंदू की नहीं है प्रशन किर्मांक 48 में बताईए 48 का कॉस्चन है और यही प्रशन पूछा गया था दोस्तों बताओ 48 में कौन सी रचना भारतेंदू की नहीं है ये कॉस्चन पूछा गया मंजीत जी और ये कॉस्चन साहिद पूछा गया था TGT या PGT में कौन से एक्जाम में पूछा गया था आसा जी सुनीता रानी जी शबी लोग बताएं उत्तर क्या हो जाएगा हो जाएगा दिम्न मैंसे कौन सी रचना भारतेंदू शबी साती बताएंगे जल्दी से राइट आंसर क्या है कौन सी रचना भारतेंदू की नहीं है इतना अच्छा कॉस्चन पूछा गया 48 नंबर में और उत्तर हो गया कि सरापबरग पंचकतो है दान लीला भी है विजय भल्लरी भी है लेकिन ये प्रेम संपत्ती लता नहीं है तो प्रेम संपत्ती लता किसकी है बताओ मैंने कई बार आपको बताया बाल गोबिंदू जी प्रेम संपत्ती लता कि रचना कार कौन है प्रेम ही जिनकी संपत्ती है वो कौन है ठाकोर जगमोहन विश्वास मलिक जी वेरी गुड बहुत बढ़िया जनता जनारदन बिलकुल बहुत हुसियार हो गई आजकल भारतेंदू की खड़ी बोली में रचित कविताओं का संग्राय कौन सा है दोस्तो भारतेंदू जी जिनके नाम पर दोस्तो भारतेंदू युग का नाम पड़ा जहां पर दोस्तो गद्ध की विधाओं का उदाय होता है भारतेंदू युग से ही माना जाता है और सबसे प लोगों का अंसर आया है कि सर खड़ी खड़ी हमने फूलों का गुच्छा हमने खड़े खड़े फूलों का गुच्छा उठा लिया खड़े क्या उठा लुआ फूलों का गुच्छा यहाँ पर खड़ी बोली और खड़े खड़े फूलों का गुच्छा उठा लिया, तो शी नंबर आपका बिल्कुश रही है, लाल टीन की छट किसका उपन्यास है, पचास नंबर का क्वेस्चन, लाल टीन की छट के नीचे आपको कैसा लगता है, आप जैसे धूप चल लई है, धूप में बहुत धूप में आए हो, आप लाल टीन की छट के नीचे आपको खड़ा कर दिया जाए, धूप में से आए हो, तो आपको कैसा लगेगा, कैसा लगेगा, बताईए जंदी से, पटापट से बताईए, राई सांसर, जस्मीर जी, बिजय जी, पिंकी जी, मुकनज जी, बताएं, उदय जी, रजनी बाला ज पण्यास किसका है, जन्दी से बताना है, पटापट से उर एक बार लाइक कर दे, सबी साती, जिनको नोट समंगवाना है, वो संपर करे, लाल टीन की छट यह उपन्यास किसका है बताई यायुद्यासमपाद्या हरियोद का स्री नवासदास का निर्मल वर्मा का या फिर गोपाल राम गहमरी का सबी लोग बताएंगे एक साथ और कमेंट जरूर करें सबी साथ ही कमेंट कलनें फटापट से वीडियो को लाइक भी कर दे दोस्तो जल्दी से लाइक कर दो फटापट से बहुत ही बढ़िया यह दोस्तो आपका है जल्दी बताना है यहाँ पर फटापट से यहाँ पर आपसे पूछा गया लाल्टीन की छट यह उपन्यास किसका है ये उपन्यास आपको बताना है बहुती बढ़िया उपन्यास है लाल्टीन की चत आयोद्या से मपाद्या हरियोद का है या फिर किसका है तो अपन ने पढ़ा भी था कल पढ़ा था कि सरे लाल्टीन की चत बढ़ी निर्मल निर्मल लगती है नूतन ब्रह्मचारी ये किसका उपन्यास है फटापट से बिलको निर्मल है बहुत बढ़िया तो यहां पर उत्तर आ जाएगा किसर अभी तक तुम्हेंने बाल ब्रह्मचारी सुना था बाल तो बाल से क्या बन जाएगा बाल करश्ण भट जिनका जन्म 1844 में हुआ था ठीक बंबई के मजदूर संगटनों के जीवन संगर्ष पर आधारत दोस्तो पन्यास कौनसा है भागबती है क्या दिवरानी जिठानी की कहानी आबा या फिर इन में से कोई नहीं अच्छा क्वेस्चन है प्रश्ण के नमांग बावन नंबर का है सभी लोग लाइक जरू करें रतीपाल जी लगविंदर जी बंबई के मजदूर संगटनों के जीवन संगर्ष पर आधारत दोस्तो पन्यास कौनसा है बावन नंबर का क्वेस्चन है और बावन नंबर में आपने उत्तर बताया है कि सर वो पन्यास है अनिता जी बिलकुर राइट आबा और आबा किसका पन्यास है जो कि बंबई के मजदूर संगटनों के जीवन संगर्ष पर आधारत है आबा की बताना है जिन्दा मोहावरे ये उत्तर बावन नंबर का क्वेस्चन है और बहुत ही बड़ी या क्वेस्चन आप से पूचा गया है दोस्तो नासीरा सर्मा राही मासूम रजा अ अपनी सुनात रेनू त्रेपन नंबर के क्वेस्चन में आपको चैन करना है जिन्दा मोहावरे बताइए बहुत बड़ी ये चित्रा मुद्गल का है वेरी गूड शबी लोगों ने बताया है कि आबा का चित्र बनाना है ससीतर पाटी जी बहुत बड़ी या तो जिन्दा मोहाबरे ये किसका उपन्यास है त्रेपन नंबर के क्वेस्चन में आप से पूँचा गया और आपने उताल दिया कि सर जिंदा मोहाबरे का तो कोई सिरा ही नहीं है यानि कि ना सिरा तो ये नंबर तिक लगा दें जंता जनारदन कहां जा रही है ये की तरह बहुत बढ़िया नेक्स देखो मनोव विश्रेशनवादी कथाकार नहीं है तो कौन नहीं है चंगवन नंबर का क्वेस्चन बताना है फटा पटसी बताईए यहाँ पर चंगवन नंबर में किसकी सरकार बना रहे है आप लोग कहां जा रही जंता जनारदन की बोट मनोव विश्रेशनवादी कथाकार कौन नहीं है एक क्वेस्चन पूछा गया बीनू सरोज जी नोटा दवाना है नोटा नोटा मैं बताईए किसको दवाना है नोटा नोट का बटन बिलकुल जितना कटें संगर्स होगा जीत उतनी हिसांदार होगी बिलको सही है माया राम जी मोहित जी सभी लोग बताएं और यहां पर आपने बताया कि सर जैनेंद्र तो है इलाचन जोसी भी है अग्गे भी है नोटा दवाना है तो वोले सरी नोटा चतुर में लगा दो चत्रवेक्ति के लिए नोटा तो जंता जनार्दन ने बोट किया है B नमबर में और बिलकुस सही आंसर आगया बहत बढ़या अंगला देखो ज्यान बोद के रचनाकार कौन है बहुत ही बढ़या क्वेस्चन है पचपन नमबर का क्वेस्चन है और बचपन से ल जाएगा यहाँ पर सही आंसर हरियोम जी ज्यान बोद के रचना कार बताना है आपको कौन माने जाते हैं ज्यान बोद के मुस्कान बर्माजी और बहुत सारे लोगों ने सही आंसर लगा दिया यहाँ पर राइट आंसर लगा दिया मलूक दास बहुत बढ़िया यानि कि आप किस कभी की माता का नाम है नीमा किस कभी की माता का नाम है रहीम दास की शूर दास की कभी दास की या फिर मलूक दास की 56 नंबर के question में आपको उत्तर बताना है नीमा किस कभी की माता का नाम है प्रस्ण है 56 नंबर और बहुत ही बढ़िया आपसी प्रस्ण पूछा गया लाइक कर दो हमारे सभी साती नीमा बताए आपने 56 नंबर में राइट आंसर बता दिया कभीर अब कभीर की बात आई है तो इनका जन्मे भी बता दो और इनकी रचनाई भी बता दो सी नंबर कभीर दास का जन्म कभ हुआ था नेक्स्ट नरंजनी संपरदाई के प्रवर्तक कभी कौन है 56 नंबर का question है मुकनच जी लगबिंदर जी बताईए आसा जी नरंजनी संपरदाई के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं हुसेन जी रिंकू जी आनंद जी नरंजनी संपरदाई के प्रवर्तक कौन है दादु दयाल हैं हरिदास हैं गरीबदास हैं हरीधास राइट आंसर नरंजनी संप्रदाई के प्रवर्ण तक माने जाते हैं स्वामी हरीधास इसे हरीधासी संप्रदाई भी कहा जाता है बिल्कुल शही आंसर लगा दिया अचार सुकल ने सूपी काब की पिर्थम रचना किसे माना है अचार सुकल ने सूपी काब की पिर्थम रचना किसे माना चंदायन को, मिरगाबती को, चित्रावली को या फिर मधू मालती को अंठावन नंबर का question पूर आपको chain करना है बताओ अचार सुकल ने सूपी कावी की पिर्थम रचना किसे माना है और देखते हैं पूनम जी, मोहिज जी, सुनू केम जी सुकल ने सूपी कावी की पिर्थम रचना किसे माना अंठावन नंबर में और सीधा सीधा अंसर जा रहा है कि सर मिर्गाबती मिर्गाबती इसका रचना काल क्या है मिर्गाबती कुतुबन की रचना है ये तो सभी को पता है लेकिन इसका रचना काल क्या है ये आपको बताना है प्रीती जी पुरोहित बताईए ठीक है बताएं जनता जनार्दन के लिए क्वेस्चन है कि मिरगाबती का रचनाकाल क्या है किस सब्द के एक से अधिक बार आने पर हर बार हर बार दोस्तों अलग अर्थ होने पर कौन सा अलंकार होता है यहाँ पर दिया है कि किसी सब्द के एक से अधिक बार आने पर और हर बार अलग अर्थ होने पर बताना है बहाँ पर कौन सा लंकार होता है 59 का अंसर और बहुत सारे लोगों ने बता दिया 1503 यानि कि मिरगा बत्ती का रचना काल है 1503 बहुत बढ़िया बेरी गुट जनता जनारदन काफी दोस्तों सियार हो चुकिये इस बार 69 नंबर का कौस्चन बताना है लाइक करना है सेल्फ स्टेडी के लासे से एप डाउनलोड कर लेना जिन भी सात्यों को नोट समंगवाना हिंदी साहित के उस सभी साती नोट समंगवा सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कौस्चन बढ़िया सा पूछा गया है आपसे और बढ़िया सा उत्तर भी आने चीए आपका 69 नंबर के कौस्चन में आपने बताया या मक अलंकार यानि की वी नंबर लगा दिया बहुत बढ़िया वी नंबर सभी ने लगा दिया जब उपमे उपमान में भिन् पर भी दोस्तो समानता इस्तापित की जाए तब कौनसा लंकार हो जाता है उपमे और उपमान में भी दोस्तो भिन्नता होते हुए भी समानता इस्तापित की जाए तब कौनसा लंकार होता है 60 नंबर मैंने आपसे बोला था सभी से क्या बोला था कि अलंकारों की परिभासां याद करिए देखते हैं किस किस ने की है साथ नंबर के क्वेस्चन में कौन-कौन सपल हो पाता है इस प्रस्चन को ले करके बताओ उपमे और दोस्तों उपमान में भिन्नता होने पर भी समानता इस्तापित की जाए तब वहां कौनसा अलंकार होता है साथ नंबर का क्वेस्चन है अच्छा क्वेस्चन है पूजा देवी जी, मोहिद जी बताए नित्व स्वालंकी जी उन ऐसी कितने साथी हैं जिनको एड्वीशन लेना है 12 शो में 12 महईने 12 शो में 12 महईने दोस्तों कि validity के साथ नरंतर अध्यन कर सकते हो हर संडे को टेस्ट होता है साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपके डिये वडिया सा 12 सो में 12 महीने 15 अप्रेल से न्यूबेयाच स्टार्ड है 10 तारीक तक यह offer है 10 अप्रेल तक ठीक है तो यहाँ पर आपने उत्तर लगा दिया है रूपक अलंकार यानि कि आपका जो B नंबर है वो बिलको सही है सरोज सिवी जी अनुराग जी प्रतिवी राज की आँकें सीर्सक नाटक के रचिता कौन है 61 नंबर का question है अनिल कुमार जी बताइए गुरुपरीत जी आसा जी जस्वीर जी प्रतिवी राज की आँकें सीर्सक नाटक के रचिता कौन है 61 नंबर में बताना है आनन्द जी बिलको संपर कर सकते हो जिनको भी नोट्स मंगवाना है वो नोट्स मंगवा सकते हैं जिनको भी कोर्स में एडवी से लेना है लाइब कोर्स में वो ले सकते हैं जहां पर लाइब क्लासें भी मिलती है recorded कोर्स भी मिलता है topic by test भी मिलते है हर संड़े को टेस्ट भी होता है एक सट नंबर में आपने उत्तर बता दिया है कि सर वो है राम कुमार बर्मा यानि कि सी नंबर आपका बिल्कु सही है सी नंबर आपका राइट आंसर है सरवेसुर दयाल सक्सेना की नाट कृती का नाम क्या है बहुत अच्छा क्वेस्चन है सर्वेसर दयाल सक्सेना की नाट कृति कौनसी है रस्मी पाठक जी बताईए आसा कुमावत जी मनीशा जी सीमा जी क्या हो जाएगा सीमा जी सीलू जी पूनम जी राज कुमारी जी प्रश्निकरमांग 62 नंबर का क्वेस्चन है रासित को रैसी जी बताएं सर्वेसर दयाल सक्सेना का नाटक बताना है नाट रचना बताना है बंदना स्वानी रिंकू बरमा जी सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा तो क्या हो जाएगा राइट आंसर बतायागी सर बकरी बकरी इनकी नाट रचना है और बकरी की क्या करना है अपनको शर्वे करना है सर्वे बहुत बढ़िया बिलको राइट आंसर नेक्स्ट है हिंदू मुसलिम एकता को पृति पादित करने बाला नाटक कौनसा है बताओ हिंदू मुसलिम एकता को पृतिपादित करने वाला नाटक आपको चेन करना है नाटक आपको बताना है अर्चना लोधी जी बबीता जी यदुवंसी बताइए राइट आंसर क्या है यहाँ पर गुरुपरीत जी शबी लोग बताएं बीरेंद्र जी गुंजा जी सुप्रिया पटेल जी 63 नमबर का क्वेस्चन है अच्छा क्वेस्चन है शबी लोग बताएंगे और सीधा यहाँ पर आंसर जा रहा है 63 का किसर हिंदु मुस्लिम एकता को पृतिपादित करने वाला जो नाटक है वो नाटक है रक्षा बंदन रचनाकार कौन है रक्षा बंदन नाटक के यह बी नमबर का क् अब से बी नमबर में आपको बताना है बताएं नेक्ष्ट है भारतेंदु अरिश्चन दोस्तो नाटक छेमे स्वरक्रत चंड कोसिक के आधार पर कौन सा नाटक लेखा गया बताएं 64 नमबर का क्वेस्चन है पुस्पा जी रेखा ओं प्रिकास जी सभी साती जिनको भी न नोट्स मंगवाना है दोस्तों वो जल्दी से नोट्स मंगवा सकते हैं अपने घर पर बहुत ही बढ़िया तरीके से नोट्स बनाए गए हैं भारतेंदु अरिस्चंद का वो नाटक कौनसा है जो छमिस्तुर करत चंड कोसिक के आधार पर लेखा गया है 64 नंबर में उत्तर पताना है लाइक करना है शेर भी कर दिना है बलेखीत जी सिवकुमार जी 64 नंबर का अंसर जा रहा है कि सर बो है 67 अरिस्चंद चंड कोसिक कि दोस्तो जैमिस्तुरकरत चंड कोसिक की आधार पर लिखा गया यह सत्त हरिस्चंद है यह नमबर आपका सही है अभी व्यक्ति की स्वतंतरता का प्रस्ण सुरेंद बर्मा के किस नाटक में आया है अच्छा क्वेश्चन है अभी व्यक्ति की स्वतंतरता का प्रस्ण सुरे पहली करण तक आठबा सर्ग नायक खलनायक विदूसक या फिर सकुंतला की अंगोठी ये नाटक बरमाजी के हैं शुरेंद बरमाजी के किस नाटक में ये दोस्तों प्रशनाया है ये आपको चैन करना है शबी लोग बताएंगे राइट आंसर के लिक करना है जनता जनारदन देखते हैं कहां पर जाती है इस बार 25 नंबर कौनसे क्वेस्टन की कौनसे बिकल्प की यहां पर दोस्तों क्या चल रही है पताएंगे अभी व्यक्ति की स्वतंतरिता बहुत बढ़िया कमला कांत जी ने बताया बी नंबर लगा दूसर आठबा सर्ग तो आठबा सर्ग मे अभी व्यक्ति की स्वतंतरिता का प्रस्टन उठाया गया यानि की बी नंबर आपका करेक्ट आंसर है रॉबिन जी रीना यादव जी बहुत बढ़िया वेरी गुड नेक्स्ट है इंडी का प्रतम दुखांत नाटक कौनसा इतना सरल कौस्चन पूचा गया तो सभी लोग प्रतम दुखांत नाटक आपको चैन करना है ये रोज 9 बजे किलास होती है सभी लोग बताइए जल्दी से बताना है आठ बा सर्ग का देखो स्वतंतरता की अभिव्यक्ति जब आप सर्ग पढ़ोगे सर्ग जाओगे आठ बे स्वर्ग में स्वर्ग कर लो इसको स्वर्ग उस्वर्ग में जाओगे तो आपको अभिव्यक्ति की स्वतंतरता मिलेगी कहा जाओगे स्वर् आठ बास स्वर्ग है ना स्वर्ग जाना है तो आपको अभिव्यक्ति की स्वतंतरता मिलेगी और नरक जाओगे तो अभिव्यक्ति की स्वतंतरता नहीं मिलेगी तो आठ बेस्वर्ग में जाना है जब आपको अभिव्यक्ति की स्वतंतरता मिलेगी ठीक है ऐसे देखो हिंद धीर प्रेम मोहिनी बुरी सर जब रण में जाते हैं और रण भूमी में माले जाते हैं तो दुखांत दुख होता है दुखांत होता है ठीक है तो दुखांत और दुख रण धीर प्रेम मोहिनी आपका बिलकुँ सही है ठीक है नेक देखो चरण कमल समास पद के लिए समास बि में कमल 67 नंबर का question किरांती जी बताइए क्या है यहाँ पर विवेक जी ममता जी चरण कमल समास में 66 नंबर का question है सबी का answer आने चाहिए सबी लोग like भी कर दें और आपको पता है कि सर यहाँ पर उत्तर हो जाएगा चरण रूपी कमल यानि कि यह नंबर जिन्होंने भी टिक लगाया है वो बिल्कु सही है यह नंबर आपका right answer है कौनसा क्रम सही नहीं है बताओ कौनसा क्रम सही नहीं है कर्मनिस्ट अधिकर्ण तत्परोष पुरसोत्तम बहुब्रही शमास आपाद मस्तक अब्यभव समास मंद बुद्धी कर्म धाराय शमाश तो यहाँ पर पूचा गया है आपसे कौनसा क्रम सही नहीं है 68 नंबर के question में तो बताएं कौनसा सही नहीं है देखते हैं कौन-कौन बताएंगे यहाँ पर राखी जी विरेंद्र जी आसा कौमाबत जी सही आंसर बताना है बंजू जी प्रमाशू जी शबी लोग बताएं और लाइक जरू कर देवें जल्दी जल्दी से सेर भी कर दो अपने मित्रों तक दोस्तो एक किलास रोज रात त्री नौ बजे होती है और जिनको भी पैड किलास में एड़ी सल लेना है बारा सो में बारा महीने का आफर चला है पंदरा तारीक से पंदरा अपरेल से न्यू बैच है ठीक है तो पड़ाई तयार ही कर सकते है न्यू बैच बहुत देर में सुरू होता है दोस्तो इसलिए इंतजार आप खत्म हो चुका है आपका 68 नंबर का क्वेस्चन में और 68 में आपका सीधा आंसर जारा कि सर पुरसोत्तम ये गलत है पुरसोत्तम में बहु ब्रही शमास नहीं है यानि कि B नंबर आपका शही हो जाता है जो कि आपने भी बिलकुल सही बताया है ठीक है रीमा यादव जी सी नहीं B पुरसोत्तम ठीक है किस क्रम में समास का सही बिग्रे नहीं हुआ है 69 नंबर का क्वेस्चन बहुती बढ़िया प्रस्ण पूछे जा रहा है यहां पर किस क्रम में समास का सही बिग्रे नहीं हुआ मुरली धर यानि मुरली धारन करने वाला अर्थात क्रश्ण दो पहर यानि कि दो पहरों का समाहार पती विर्ता पती का ब्रत लेने वाली इस्त्री कनक लता यानि कि कनक के समान लता तो बताओ किसका बिग्रह है सही नहीं हुआ है तो आपको बताना है बताईए 69 नंबर के question में कौन-कौन यहाँ पर सही answer बताएंगे सही answer बताना है पूनम सैनी जी, रजनी जी और सभी लोगों ने लगभग ठान ही लिया है कि सरम सही उत्तर ही बताएंगे यानि कि मुरली धर तो सही है दो पहर भी सही है, कनक लता भी सही है लेकिन पती विर्ता पती का विरत लेने वाली इस्त्री ये दोस्तो सी नंबर यहाँ पर गलत हो गया सी नंबर यहाँ का उत्तर हो गया सी नंबर आपका दोस्तो ये सही है ये समास का सही विग्रह नहीं है रस के कितने अंग होते हैं रस के कितने अंग होते हैं बताओ कमला कांत जी रस के अंग बताना है दो चार पाँच या फिर छे बताइए कितने अंग होते हैं रस के दो होते हैं चार होते हैं या फिर इंदू जी बताइए शंदीब, बिश्कर्मा जी, स्वनिया, प्रिजापती जी, रस आपने पड़े हैं, भरतमुनी ने 8 रसों की चर्चा किये, जिनमें 7 रस नहीं माने दोस्तों, है ना, 4 अलंकारों की चर्चा किये भरतमुनी ने, ठीक है, सबसे प्राचेन संप्रदाय माना जाता है, कौन सा मा माना जाता है, रस संप्रदाय, और रस के कितने अंग माने गए, ये आपको बताना है, और कौन-कौन से माने गए, ये भी अगर आप बता दो, तो बड़ा उत्तम होगा, बड़ा ही अच्छा लगेगा, आपने बताये कि सर, रस के अंग होते हैं, 4, 4 होते हैं, यानि कि, V आपका बिलकुल करेक्ट आंसर है, बाक्यम, रसात, मकम, काब्यम कहने वाला अच्छार कोन है, बहुती बड़िया प्रस्चन है, बाक्यम, रसात, मकम, काब्यम कहने वाले जो अच्छार हैं, वो अच्छार कोन है, एकत्तर नंबर का क्वेस्चन है, शभी लोग बताएंग बहुत ही बढ़िया प्रस्ने हैं दोस्तों यहां पर बाक्यम रसातमकम काब्यम 71 नंबर में देखते हैं कौन-कौन सही आंसर चैन कर पा रहा है कौन-कौन उत्तर नंबर लगा रहा है और उत्तर है कि सर यह आचार विशुनात लगा दो A, B नंबर आपका करेक्ट है खुसरो या फिर अकबर हैं कौन बताएगा जनता जनार्दन किसकी ओर जाएगी लाइक करते रहें दोस्तों सेर भी करते रहें 72 नंबर का कॉस्चन है 72 में आपको चैन करना है और सेर भी कर देना है और उत्तर आ रहा है कि सर हालाते कनया है ना शवी लोग बताएगे हालाते कनया की रिचनाकार कौन है बारा सो में बारा महिने का उफर चला है अभी आपके लिए ठीक है पड़ सकते हो नरंतर अध्यन कर सकते हो हालाते कनया अमीर खुसरो यानि की सी नंबर ठीक है सी नंबर आपका शही आंसर लगाया है संतोस जी प्रबंद चिंतामणी की रचेता कौन है तेतर नंबर का क्वेस्चन है बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है सेयर कर दो अपने सातियों तक दोस्तो वीडियो को लाइक भी कर दो हिंदी साहित के संपूर कोर्श के जिनको भी नोट समंगवाना है वो नोट समंगवा सकते हैं संपर कर सकते हैं दोस्तो अपने घर एक सब्टा में आपके घर नोट्स पहुंच जाएंगे बाई पोस्ट ठीक है तो बताएं प्रबंद चिंता मनी के रचनाकार कौन माने जाते हैं 15 अप्रेल से न्यू बेज इस्टार्ट हो रहा है तो न्यू बेज में आप सामिल हो सकते हैं बड़ी मुश्खिल में दोस्तो इस्टार्ट हो पाता है ठीक है तो आप लोग सामिल जरूर होएं प्रवंद चिंता मनी की रिचना कार कौन है तेहितर नंबर का कॉस्चन और बहुत ही बढ़िया कॉस्चन है कि सर हमें मेरू का प्रवंद करना मेरू मतलब क्या होते परवत सिकर तो मेरू का क्या करना है परवत ये प्रवंद करना है तो प्रवंद की चिंता है काई की चिंता मेरू के प्रवंद की चिंता मनुहर में कौन सी संदी है चोतर नंबर का question ओम प्रकाश जी बताइए छमा नाइक जी मनुहर में कौन सी संदी मानी जाती है एक question आप से पूचा गया सुनीता जी सही answer क्या है कुमारी नेहा जी मंजीत जी शबी लोग बताएं ट्रिक भी समाहित किये गए है मंजीत जी ट्रिक भी बीच बीच में जहां जैसी ट्रिक बनती गई है तो नोट्स में ट्रिक भी निकाली गई है मनुहर में कौन सी संदी है चोतर नंबर का question है तो आपने बताया है कि मनुहर में संदी पूछ रहे यानि कि आप बिसर्ग संदी लगा दो C नंबर लगा दो बिसर्ग संदी आपका बिल्कु सही हो जाएगा C नंबर ठीक है ने संदे सब्द का संदी विच्छेद क्या होगा 75 नंबर का question इतने अच्छे question आप से पूचे जा रहा है बढ़ी या बढ़ी या से question है ब्याकरण भी है बीच-बीच में ठीक है निस संदे में संदी पिछेद संदी विच्छेद आप से पूचा गया नितधन संदे नहदन संदे या पर नहदन दे या इनमें से जस्वीर जी बी नंबर सही हो जाएगा यहाँ पर नहदन संदे है आपका राइट अंसर हो जाएगा ठीक है अंगला देखो चाया बाद सब्दे का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया जैसंकर पिरसाद ने मुकुरधर पांडे ने शुमित्रा नंदन पंते या फिर स्रीधर पाठक ने बहुत ही बढ़िया कोस्चन है 1918 से लेकर कि 1936 का जो योग माना जाता है वो माना जाता है चाया बाद का योग जिसके प्रवर्तक जैसंकर पिरसाद माने जाती आचार सुगने मुकुरधर पांडे को माना दोस्तों लेकिन यहाँ पर चाया बाद सब्द की बात प्रवर्तक जैसंकर पिरसाद यानि कि इस प्रशने का उत्तर तो आपका बी नंबर है जो नोंने भी बताया उनका अंसर बिलकुल शही है तुलसीदास किसकी रचना है दोस्तों तुलसीदास एक खंड काब है और तुलसीदास एक कभी भी है लेकिन यहाँ पर तुलसीदा यह पताये किसकी रचना है खंड काब है कई बार पूछा गया है पूछा बताना है आपको गीता देवी जी सौनिया जी बताएं सतत्तर नंबर के क्वेस्चन में लाइक करते हुए आंगे बढ़ना है और तुलसीदास एक किसकी रचना है यह भी आपको बताना है और सीधा सीधा आंसर आपका जारा है कि सर यह तुलसीदास बड़ा निराला कभी था निराला कभी था यह भी नंबर मैंने आपको बताया है कई बार कि तुलसीदास अपनी पतनी रतना वली से बहुत प्रेम करते थे दोस्तों बहुत प्रेम करते थे इतना प्रेम करते थे इतना प् रस्ती साब को रस्ती समझ कर दोस्तों इनके घर में चड़ गए उपर रतनाव अली ने कहा कि इतना प्रेम करते हो आप हम से इतना प्रेम अगर भगवान स्री राम से करोगे तो भाव सागर से तर जाओगे तुल्शिदास ने पता है क्या बोला हथ तेरी की जिसके लिए मैंने नदी नहीं देखी जिसके लिए मैंने साप नहीं देखा जिसके लिए मैंने अंधेरी रात नहीं देखी वो ये बोल लई है शोड़ चाड़ के तुल्शिदास निकले और चित्रकूट के घाट पे भाई संतन की भीर तुलिसी दास चंदन घसें तलक देत रगवीर तो यहाँ पर बी नम्मर दोस्तों मैंने आपसे कई बार बताया है कि सूपी काब धारा में क्या हुआ है कि पतनी को दोस्तों पतनी को जो इस्वर की पूजा किये वो पतनी के रूप में की है यानि कि जिस प्रकार से एक प्रेमी का प्रेमी का से प्रेमी का का प्रेमी से दोस्तों मिलने का जो उत्सुकता होती है जो दोस्तों उनकी वो होती है उसी प्रकार से अगर भगवान के पृति अगर आपकी उत्सुकता आपकी स्रद्दा बढ़ जाए तो मैंने कहा था कि भगवान स्वयम आपके दोस्तों सामने खड़े हो जाएंगे जैसे तुलशी दास जी की सरद्दा जितना प्रेम उन्होंने पतनी से किया उससे जादा प्रेम कहीं भगवान स्री राम के उसमें लगा दिया तो भगवान खुद स्वयम आते हैं तिलक देने ठीक है तो तिलक देत रगवीर नए पत्ते कैसे होते हैं बोली सर नए पत्ते की बात मत करो नए पत्ते तो निराले होते हैं निराले होते हैं यानि की बी नंबर निराला आपका राइट आंसर हो जाता है बी नंबर आपका ब महादेवी बर्मा हिंदी के विसाल मंदिर की बीना पानी किसे कहा जाता है तो उत्तर चैन करना है और लाइप करना है बिलकुल धिक धिके हैं से प्रेम को बहुत बढ़िया सेर कर दीजिए जल्दी से कमला कांद जी तनू जी क्या हो जाएगा जिन भी सात्यों को नोट समंग हिन्दी के विसाल मंदिर की बीढ़ा पानी महादेवी बर्मा को कहा जाता है जिनका जन्म हुआ था 1907 में जिनकी रचनाव के लिए यामा के लिए ने 1982 में ग्यानपीट प्रोस्कार भी मिल जाता है दोस्तों साथी सब्त परणावी एक इनकी रचना है किसकी महादेवी बर्मा जो की छायवाद की चार आधार स्तंबों में एक नाम इनका भी आता है जिनकी एक रस्मी रचना है जो बोध धर्म से प्रभावित मानी जाती है और दोस्तों सबसे जाना रहस बास से प्रभावित मानी जाती है तो वो कौन मानी जाती है महादेवी बर्मा हरी घास पर छणबर सीर्सक काब संकलन की रचनाकार कौन है 80 नमबर का कॉस्चन है सेर कर दो अपने सातियों तक राखी जी आराधना जी अर्चना स्रीबास्तो जी कुमारी नेहा जी बहुत अच्छा कॉस्चन है हरी घास पर छणबर सीर्सक काब संकलन की रचनाकार कौन है इतना अच्छा कॉस्चन पूचा गया और इतना अच्छा हरी घास पर छणबर और 80 नमबर में आपका उत्तर हो जाता कि सर अग्गे लगा दो यानि कि आप B नमबर, C नमबर लगा दो अग्गे लगा दो ठीक है अग्गे की किस काब गरंत की आरंभिक पंक्तियों आरंभिक पंक्तियों पर उमर खञ्याम की रूबाण्यों का प्रभाव है दोस्तों बताइए यहाँ पर 80 नमबर का क्वेस्चन पूचा गया है उमर खञ्याम की रूबाण्यों का प्रभाव किस काब विगरंद की पंक्तियों आरंबिक पंक्तियों पर है ये बढ़िया सा क्वेस्चन पूछा गया राजियू मौर जी एक्यासी नंबर के क्वेस्चन में और एक्यासी नंबर के क्वेस्चन में आपका उत्तर हो रहा है किसर वो रचना है बाबरा अहेरी वो रचना कौनसी है बाबरा हेरी ठीक है और बाबरा हेरी की आरंबिक पंक्तियों पर उमर खन्याम की रुवाइन्यों का प्रभाव है अग्गे की स्रिष्टम कभिता कौनसी है स्रेश्टम कभिता बताना है कौनसी है बंचन के दुर्ग असाद बीना मिट्टी की हा या पर विश्प्रिया थोड़ा सा फटा-फट से जन्दी से बताएंगे अग्गे की स्रेश्टम कभिता कौनसी है 82 नंबर के question में आपको chain करना है और आपका उत्तर जा रहा है बताएंगे सही answer क्या है यहाँ पर उत्तर चला गया असाद बीना असाद बीना वी नंबर आपका बहुत ही बड़िया question है ठीक है नेतू जी सौलंकी कभियों का कभी किसे कहा जाता है 83 नंबर का question कभियों का कभी किसे कहा जाता गे को संसेर मुक्ति बोध या फिर निराला कई बार इस question को पढ़ चुके है संसेर बहादुर जी के बारे में सबी को पता है दोस्तो और इने क्या कहा जाता है दिनेश कुमार जी कि सर कभियों का कभी कहा जाता है तो वो कहा जाता है शम्शीर बहादुर को चीक है? यानि कि आपका उत्तर B नंबर बिलकुल करेक्ट आंसर होता है कभींओ का कभी सम्शीर बहादुर को कहा जाता है बहुत बढ़िया बिलकुश यह है रचना के आधार पर बाग के परिकार के होते हैं 84 नमबर का question पूछा गया आपसे आलोक सेंजी बताइए रचना के आधार पर बाग कितने प्रिकार के होते हैं बहुत ही बड़िया तरीके से आपको चैन करना है और सभी को पता है मैंने आपको बताया था कि एक होता है अर्थ के आधार पर ठीक है और दोस्तो एक होता है रचना के आधार पर अब आप confused हो जाती हो ठीक है क्या कहा जाता है एक तो अर्थ की आधार पर पूछा जाता है और एक रचना की आधार पर पूछा जाता है तो आप confused होते हो कि हम रचना की आधार पर बता रहे हैं या अर्थ की आधार पर बता है, तो मैं बहुत यह अच्छी ट्रिक आपको बता रहा हूं, कि जब रचना की आधार पर पूचा जाए, तो रचना में तीन वरन आते हैं, रा, चा और ना, ये तीन वरन आते हैं, तो रचना की आधार पर तीन प्रिकार की होते हैं, दोस्तों, सरल, मिस्र और संयुक्त ठीक है तीन प्रकार की होते हैं और अर्थ की आधार पर आठ प्रकार की होते हैं आसे बनता है आठ और आसे बनता है अर्थ ठीक है आसे अर्थ और आसे आठ तो अर्थ की आधार पर आठ रहे और रचना की आधार पर तीन ठीक है बढ़िया इस्वर आपको सपलता दे बाग के है, बताओ संकेत बाग के है, आज्या बाचक बाचक के है, एक्छा बाचक के या फिर निसेद बाचक के है, 85 नंबर का question है, अजित जी बताइए शही आंसर यहाँ पर क्या जा रहा है, शबी लोग बताएंगे दार्शू सर्मा जी, 85 नंबर के question में सरीस्वर आपको सपलता दे, बाग के किस प्रकार का माना जाता है, लाइक करते हुए सेर भी करना है, बहुती बढ़िया question है दोस्तों, और यहाँ पर उत्तर जा रहा है कि सरीस्वर आपको सपलता दे, यह तो कोई व्यक्ति एक्छा से ही कहता है, एक्छा से कहेगा, तो स् बिधा भी पूछी जाती है ममता जी, बताइए प्रियंका कुमारी जी, राइट आंसर क्या है अरुनराजपुजी और प्रिकास जी, स्रश्टी ठाकोर जी, छ्यासी नंबर का question है, अपने सभी सातियों को बता दें, यह 15, अपर ऐसे एक न्यू बेच्च स्टाडूरा, सेल माटी की मूर्तें स्थापित करेंगे, ऐसा तो नहीं कि एक यहां कर दी, एक यहां कर दी, एक यहां कर दी, एक रेखा में माटी की मूर्तें स्थापित करेंगे, तो यह क्या हो जाएगा, रेखा चित्र हो जाएगा, यानि कि आपका जो भी नंबर है रेखा चित्र साही है आकरी चटानतक यात्रावितानत की लेखा कौन है आकरी चटानतक बताओ आकरी चटानतक यह रेखा चित्र है और इसकी रचनाकार कौन है शबी लोग बताएं Like जरू कर दें, मित्रों को شेयर भी कर दें दोस्तो जिन्वी साहित को हिंदी साहित की हर्ड कॉपी मंगवाना है अपने घर पर नोर्स मंगवाना है वो मंगवा सकते हैं जिसके दो पार्ट हैं दोस्तों फर्ष्ट पार्ट में पद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् पूर सापके घर पहुंचेंगे एक सब्ता है कि अंदर ठीक है आखरी चट्टान तक बोले सर मौहन राकेश आखरी चट्टान तक लटे रहे B नंबर देवनागरी लिपी का विकास माना जाता है तो किस से माना जाता है 88 नमबर का question तनू जी आकास जी बताइए हर्मिंदर जी देवनागरी लिपी का बिकास किस से माना जाता है इक अच्छा question देवानी से ब्रामी से खरोष्टी से या फिर रौमन से तो सभी को बता है, देव नांगरी लिपी का जो विकास माना जाता है, वो ब्रामी लिपी से माना जाता है, बी नमबर ब्रामी लिपी आपका सही है, संग की राजवासा हिंदी और लिपी देव नांगरी होगी, बताइए, यह किस अनुछेद में कहा गया, यह question तो कई बार कि संग की राजबासा हिंदी और देवनांगरी लिपी होगी ये बताईए किस अनुचेद में कहा गया है हर्मिंदर जी सई आंसर और आपका उत्तर हो जाता है कि सर भासा से संबंदेद दो जो राजबासा से संबंदेद प्रावधान किये गए हैं अनुचेद 343 से लेकर 359 नुचेद 343 में कहा गया कि संग की राजबासा हिंदी और लिपी कौन सी होगी देवनांगरी तो ये नंबर आपका सऐ है जैसंकर प्रसाद की समीक्षा किरती कौन सी है समीक्षा किरती बताना साहित्य का साहित्य का समाजबाद का बेकला तथा निबंद छायबाद एक शबी लोग बताएंगे लाली यादो जी अराधना पाल जी दिया जी 90 नमबर का क्वेस्चन है बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है दोस्तों और जैसंकर प्रसाद की समीक्षाकरती कौनसी है 90 नमबर के उत्तर प्रश्ण में आपको उत्तर बताना है और आपका उत्तर है कि सर जैसंकर प्रसाद की जो समीक्षाकरती आप पूछ रहे हो वो कौनसी है कौनसा लगा रहा है आप लो बहुत बढ़िया राधिका जी रजिनी बाला जी बिलकुँ सही आंसर लगाया कि सर काब कला तथा अन्य निबंद इसकी रचनाकार है जैसंकर प्रसाद यानि कि आपका जो B नंबर है B नंबर वो बिलकुट सही है काब कला तथा अन्य निबंद की रचनाकार कौन है जैसंकर प्रसाद है B जिनो ने लगाया उनका अंसर सही है C वाले 22 गय है धार में कौन सा मार्क्स बादी विचार धारा का आलोचक नहीं है नहीं है पूचा है ये question आ चुका है 91 नमबर में बताओ कौन सा मार्क्स बादी विचार धारा का आलोचक नहीं है यानि प्रिगती बादी विचार धारा का आलोचक नहीं है ये बताना है अनीता जी बताएं अलोग ज जी लिटिल जी और सीधा सीधा आंसर जा रहा है कि सर यहां पर नामबार से हैं शुदान से चोहनवी प्रगतिवादी आलू चक हैं रामबिला सर्मा भी प्रगतिवादी आलू चक हैं नामबार से भी हैं कुण नहीं है विजय दिव नाराण साही नहीं है उत्तर चला गया D की तरफ D नंबर सहिए धनबान का बिलोम क्या होगा 92 का आकिंचन होगा किंकर कंचन या फिर धनाट होगा क्या हो जाएगा धनबान का बिलोम मिंकी जी बताइए परमिंदर जी अर्चना स्रीबास्तो जी 90 नंबर का क्वेश्चन है धनवान का बिलोम सब्द क्या हो जाएगा यहाँ पर और सीधा सीधा question है सुनीता प्रजापती जी like करते हुए share करिए और बानवे का उत्तर आपको बताना है उत्तर चला जाता है कि सर धनवान का बिलोम होता है आकिंचन आकिंचन बताया जिनोंने उनका आंसर तो सही है और किंकर बताया वो नहीं है ये भी छोड़ो ये भी छोड़ो उत्तर हो गया आकिंचन धनवान का बिलोम होता आकिंचन तो ये नमबार आपका correct है और right आंसर है किस योग में बिलोम सब्द नहीं है जैदी से बताये पंजाब मास्टर के अडर वाले जिनको भी हिंदी साहित के नोट्स मंगवाना है अपने घर मंगवा सकते हैं PGT PGT वाले LTE ग्रेड वाले HP कमीशन वाले हमारे साती उत्राखंड LTE वाले जिनको भी हिंदी साहित के नोटस अपने घर मंगवाना है, आप मंगवा सकते हैं, संपर कर सकते हैं यहाँ पर खीक है मिस्टर जी, किस योग में बिलॉम सब्द नहीं है, यह तीरानवे नमबर का क्वेस्चन आप से पूचा गया तीरानवे नमबर में आपको यहाँ पर चेयन करना है और बताईए योग में पूछा गया प्रिविर्ती का निब्रती बहीरंग का अंतरंग प्रत्यक्ष का परवर्ती या पर पदोनत का दोस्तो पदावनत बताईए कौन सा सही नहीं है और आपने चैन किया कि सर प्रत्यक्ष का परवर्ती ये सही नहीं है यानि C-number जनता जनार्दन की ओर से C-number उत्तर चैन किया गया जो कि बिल्कुश सही है नीम हकीम खत्रे जान इसका अर्थ क्या है 94 नंबर का question है नीम हकीम खत्रे जान इसका अर्थ क्या है बताएए जल्दी से लखबिंदर कवर जी प्रश्ण किरमांग 94 नंबर का question है नेम हकीम खत्रेजान इसका अर्थ क्या है डिंग हाकना बीमारी का गलत इलाज होना खतरनाक चीजें या फिर अलप बिध्या भैंकर 94 नंबर के question में लाइक करिए जल्दी से नेम हकीम खत्रेजान इसका अर्थ क्या है ये बताना है और उत्तर होगा आपका दी नंबर की ओर जा रहा है आपका उत्तर कि सर अलप बिध्या भैंकर होती है दी नंबर आपका बिल्कु सहिए दी नंबर रॉइट बहुत बढ़िया हिंदी सायत में चंद सास्त्र की द्रश्टी से पहली कृती कौनसी मानी जाती है दोस्तों पहली कृती आपको बताना है कौनसी मानी जाती है चंद सास्त्र की द्रश्टी से पहली कृती कौनसी है चंद माला है चंदोर्णा हो है चंद सार है या फिर चंद विचार है तो 95 का नंबर और बिल्कों सही आंसर यहाँ पर पूछा गया है बताएं सबी लोगों का उत्तर आ रहा है कि सर ये चंद सास्त्र की द्रश्टी से पहली जो कृती है वो कृती है अनुराग जी वो कृती है कौनसी चंद माला चंद माला यानि की ये नंबर आपका करेक्ट है ये नंबर आपका सही आंसर है ठीक है चंद माला ये दोस्तों चंद सास्त्र की द्रश्टी से पहली कृती मानी जाती है ठीक है चौपाई चंद में मात्राओं की शंक्या कितनी होती है 96 नंबर सही आंसर है यही चौपाई अपर भ्रेंस में 15 मात्राओं का छंद होता है दोस्तों अपर भ्रेंस में और यही चौपाई हिंदी में कितनी मात्राओं का होता है यह आप से पूँचा गया है बताओ चोपाई यानि चार पाई और चार पाई कोई स्क्वाइर कर दो तो कितना हो जाएगा सोला हो जाएगा सोला चार पाई कोई स्क्वाइर कर दो सोला हो जाएगा यानि कि यहाँ पर आपका उत्तर सी नंबर सही हो जाएगा सोला एक पाल शेट गोंदास चतरसें सास्त्री शांति प्रिय दुवेदी 97 पूश्चन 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 पूचा गया है सुसील जी 97 नंबर के question में सीधा सीधा अंसा जारा की सर सेहं सेहं का क्या होता है यस होता है जंगल में सेहं का क्या होता है यस और सेहं से सेहाम लोकन यस होता है तो यस पाल लगा दो यानि ये नंबर लगा दो बिल्कु सही है मेरी अस्पलताएं आत्मकता किसकी है मेरी अस्पलताएं बियोगी हरी बाबू गुलाब राय या अस्पल या फिर महत्मा गांदी बुलिसर गुलाब से रिलेटेड मेरी अस्पलताएं बहुत है मेरी अस्पलताएं बहुत है गुलाब है ना तो याप करो यहाँ पर बिलको सही है बहुत बढ़िया question है जल्दी से पताना है आपको मेरी असपलता है आत्मकता किसकी है 98 का बाबु गुलाब राय यानि B नमबर बाबु गुलाब राय आपका सही है अकाल पुरुष गांदी किसने इस जीवनी की रचना की है अकाल पुरुष गांदी के रचना कार कौन है यह जीवनी की रचना किसने की है यह आपको बताना है दोस्तों हम आपको बता दें कि जिन भी सात्यों को एड़ बीसल लेना है नरंतर अध्यन करना है बिस्तरित पढ़ना है, topic by test लगाना है, trick से पढ़ना है, तो बारा सो में बारा महिने के इस course में आप एड़िशन ले सकते हैं, 10 अप्रेल तक ये offer है, 15 अप्रेल से new batch start होगा, ठीक है, उसमें आप दोस्तों पढ़ सकते हैं, सुरुआस से, हिंदी भासा से आपको पढ़ाया तुरिसी दास चंदन घेसे हैं, इसके लेखा कौन माने जाते हैं अनीता जी, बताएं बिद्यानवास में स्रेहरी संकर परसाई हैं, कुवेर नात हैं या फिर इनमें से कोई नहीं, अनुज जी, भीना तिवारी जी, बताईए सरोज, मंजू जी, रंजीत जी, छोटे लाल तुरिसी दास चंदन घेसे हैं, इसके लेखा कौन हैं, और बहुती बढ़िया कॉस्चन हैं, और देखते हैं कौन-कौन बता रहा है, तुरिसी दास चंदन घेसे हैं, बहुत सारे लोग गलत बताएंगे यहाँ पर, लेकिन बहुत सारे लोगों ने सही बताया है, कि सर, य अंस्ट्रिक भासा परिवार Więcalis नमर आपका करेक्ट आवैं टकसाली भासा किसे कहते हैं बताईए टकसाली भासा किसे कहा जाता है अच्छा क्वेस्चान है सभी लोगों को आंसर चाहिन करना टकसाली भासार संस्कृतनेट भासा को ग्रामीन慰भासा को परिनिस्ट्ट प्रती शोध कहानी की रचनाकार कौन है प्रतिसोद कहानी के रचनाकार कौन है बताइए केसोद कहानी के रचनाकार कौन है बताइए केसोद कहानी के रचनाकार कौन है बताइए कपिल जी क्या है यहाँ पर राइट असर प्रतिसोद कहानी के रचनाकार कौन मान जाती एक अच्छा क्वेस्चन और बढ़िया सा क्व पूचा गया और कहानी में मैंने आपको याद भी करवाया था कि प्रती सोध जब अगर आप दूध लेकर जाते हो और दूध अगर गिर जाए तो आपको क्या होता है प्रती सोध होता है तो दूध नासे है यानि डी नंबर और प्रती सोध होता है तो प्रती सोध कहानी के र मंजुल भगात या फिराजी सेट गोमा हस्ती है कहानी की लेखी का कौन मानी जाती है इस चार नंबर का question पूछा गया है और बताईए गोमा हस्ती है DCP classes बताएं किसके साथ हस्ती है पुरिसर गोमा मित्रों के साथ हस्ती है नासिरा सर्मा है क्या देखो बहुत सारे लोग नासिरा सर्मा लगा रहे लेकिन मैंने आपको याद भी करवाया था कि सरी जो गोमा हस्ती है कहानी है गोमा हस्ती है किसके साथ मित्रों के साथ मित्रों के तो मेत्री पुस्पा की ये कहानी है B नंबर आपका correct answer और right answer हो जाएगा ठीक है B नंबर साइए ठाक और जगमोहन से की रचना कौनसी नहीं है पांच नंबर का question है ठाक और जगमोहन की रचना कौनसी नहीं है सूर पुराधीस स्याम लता प्रेम संपत्ती लता या फिर देवयानी पांच नंबर का question है पांच में आपको बताना ठाक और जगमोहन की रचना कौनसी नहीं है ये पूँचा गया है बताएं कौनसी नहीं है पांच का अंसर बताना लाइक कर देना है और अधिकांस लोगों ने अंसर बता दिया जनता जनारदन बिलकु जा रही है पांच के बताएं के रचना भारतेन दू की नहीं है ये क्वास्चन कई बार पूचा गया और आपसे भी पूचा जा रहा है यहाँ पर बताएं और चैन भी करना है सभी साती बताएंगे और एक बार जन्दी से लाइक भी कर दो हमारे साती ठीक है कौन सी रचना भारतेन दू जी की नहीं है ऐसी कितने साती हैं जिनको दोस्तो एड़ वी से लेना है सेल्प स्टेडी क्लासेस में और दोस्तो पढ़ना है निरंतर बताएं कितने साती हैं अभी ओफर चला है वडिया साथ आपर है बारा सो में बारा महिने का बारा सो में बारा महिने का आफर है बढ़िया सा आफर है तो छे नमबर का कॉस्चन है और आपका उत्तर हो जाएगा कि सर प्रेम संपत्ति लता ये रचना भारतेन दू जी की नहीं है दी नमबर आपका करेक्ट आंसर है विरह वारीस किसकी रचना है एक अच्छा क्वेस्चन पूचा गया विरह वारीस कूचा गया सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर विरह वारीस एक किसकी रचना मानी जाती है सबी लोग जिन भी सातियोंने अभी तक दोस्तो पीडियाप नोट्स नहीं मंगवाए हैं जिनको भी नोट्स मंगवाना है वो सीग्र मंगवा सकते हैं ठीक है संपर कर सकते हैं विरह की वारीस इतनी हुई कि नाम पढ़ गया बोधा विरह की वारीस इतनी हुई कि दोस्तो नाम पढ़ गया क्या बोधा नाम पढ़ गया क्या बोधा ठीक है तो यहाँ पर बोधा यानि ये नमबर आपका सही है वरह की वारिस किसकी रचनाए बोधा की है भाव विलास की रचनाकार कौन है आठ नमबर का क्वेस्चन है भाव विलास की रचनाकार आपको चेन करना है दोस्तों भाव विलास बताएं और चेन करिए सीधा सीधा अंसर है बहुत बड़िया क्वेस्चन यहां पर पूचा गया आप लोगों से सभी लोग बताएंगे भाव बिलास भाव को क्या दो ब्रह में नाम पड़ गया बोधा बिल्कु सही है सीताराम मीना जी भाव बिलास की रिजनाकार कौन माने जाते हैं आठ नमबर का क्वेस्चन और आपका उत्तर जा रहा है कि भाव को बिलास देव यानि बी नमबर आपका राइट आंसर है देव आपका सही आंसर है लाल टीन की छत यह किसका उपन्यास है अईध्यास उपाद्या हरियोद का निवासदास का निरमल वर्मा का या फिर गोपाल राम गहमरी का लालटीन की छत किसका उपन्यास माना जाता है नो नमबर का क्वेस्चन है और ये कल भी क्वेस्चन अपना आया था ये क्वेस्चन अपन ने पढ़ भी लिया है कई वार पढ़ा है दुबारा ये क्वेस्चन आया लालटीन की छत के नीचे आपको कैसा लगता है बुलिसर बड़ा निरमल निरमल लगता है यानि किसी नमबर फिर आपने सही बता दिया बैसाली की नगर बदू दस नमबर का क्वेस्चन बैसाली की नगर बदू इसकी रेचनाकार कॉन हरियोद है चतुर सेंशास्त्री है राहूर्सांकरत्यान है राम नरेश्त्र पाठी है कौन माने जाते हैं बैसाली की नगरबदू की रेचनाकार दस नमबर का कॉस्चन है सीधा सीधा आंसर आपको बताना है और अपने कई बार याद भी किया है कि सर्वेसाली की जो नगर बदू है वो बहुत कैसी है कैसी है चत्तुर चत्तुर तो चत्तुर से अंसास्त्री यानि वी नंबर आपका correct और right answer है ठीक है नरंजनी संपरदाई की प्रवर्टक कभी कौन है बताएं और एक बार जद्दी से like भी कर दें ग्यारा नंबर में सही आंसर क्या जा रहा है अरप्रीत कौर जी वो रिसन नरंजनी संपरदाई पूंचा जाता है तो हरिदास नरंजनी माने जाते हैं बी नंबर आपका correct और right आंसर है सारीरिक पीना से मुक्ती है तू दोस्तो लिखा गया ग्रंथ कौन सा है सारीरिक पीना से मुक्ती है तू लिखा गया ग्रंथ कौन सा है रामलला नहचू, वर्वे रामायन, हन्वान बाहोग, बिनाए पत्रिका बारा नंबर का question है और बहुत ही बढ़िया question माना जाता है सारी रिक पीना से मुक्ती है तो लिखा गया इनका गरंथ कौनसा है ये question आपसे पूचा गया like करके subscribe कर लो सभी साती bell icon को भी दबा दिया करो ताकि information आपके दोस्तों mobile पे पहुंचे यह अथा समय पर बाइस बारा नंबर के question में आपको पता है कि सर्भू रचना हनुमान बाहों के C नंबर आपका सही है ठीक है धातु सेन प्रिसाद के किस नाटक का पात्र है जिन भी सातियों को नोट समंगवाना है वो नोट समंगवा सकते हैं पंजाब मास्टर केडर वाले हो चाहे दोस्तों HP TET वाले हो TGT PGT LTE ग्रेट या KBS वाले हमारे साति हो ठीक है तो धातु सेन प्रिसाद के किस नाटक का पात्र है ये question पूछा गया राश्चरी का, चंद्र गुप्त का, ध्रुख स्वामनी का या फिर इसकंद गुप्त का धातु सेन, प्रश्चन के रमांग को तेरा नमबर का question है और तेरा नमबर में धातु सेन आपसे पूछा गया है जनता जनारदन कहां जा रही है, बताए बताए स्वारबब्म वर्मा जी, रजनीवाला जी पुरिसर धातु सेन, इसकंद गुप्त नाटक का पात्र है और इस चारों के चार जो नाटक है दोस्तों इस प्रसाद के नाटक है जैसंकर प्रसाद के राश्चरी भी है चंद्रो गुप्त भी धुरुख स्वामनी और इसकंद गुप्त ठीक है, ये धुरुख स्वामनी उनका अंतिम नाटक माना जाता है नेक्स्ट है औरंग जेप की आखरी रात इसके रचनाकार कौन है चवदा नमबर का कॉस्चन रिंकी वर्मा जी, आसा जी बताइए राधा जी औरंग जेप की आखरी रात इसके रचनाकार कौन है चवदा नमबर का कॉस्चन आपसे पूचा गया है लाइट कर देना है जगदी से सेर भी कर दो अपने मित्रों को दोस्तों औरंग जेप की आखरी रात की रचनाकार कौन माने जाते है अच्छा question है study with और हैमा सिंग जी बताए राइट आंसर है किसर औरंग जेप की आखरी रात पूचा रामकुमार बर्मा लगा दो जिनका जन्म 1905 में हुआ था हिंदी साहित कालो उचनात्मा की दियास लिखा था इन्होंने 1936 में ठीक है 1936 में जो किया धूरा ग्रंत था रगुकुल रीत सदा चले आई पिराण जात पर बचन न जाई बताए कौनसा दोस्तों इनमें चंद है कौनसा चंद है रगुकुल रीत सदा चले आई पिराण जात पर बचन न जाई दोस्तों पंद्रा नंबर का question है शबी को answer chain करना है और यह सबी साती जिनको भी अटबी से लेना है पंद्रा तारीक से एक new batch start कर रहे हैं दोस्तों new batch यानि कि सुरुवात से पढ़ने को आपको मिलेगा सुरुवात से पढ़ाया जाएगा तो रगुकुल रीत सदा चरी आई और आपने पढ़ाया कि सरी तो चौपाई है चौपाई है कितनी मात्रा होती है शोला मात्रा होती है ठीक है यानि कि B आपका right answer है गणों की सही संख्या है तो क्या है चार है छे है आठ है या पिर दस है गणों की संख्या गणों की संख्या आपको बताना है कितनी मानी जाती है गणों की संख्या कितनी मानी जाती है चार छे आठ या पिर दस और 16 नमबर के question में आपने बताया है कि सर जो गण होते है गण कितने होते है सगण तगण मगण जगण कितने होते हैं गण होते हैं आठ, कितने होते हैं आठ, यानि कि C नमबर, चीक है, यह हो जाएगा, घर के लिए सही परियावाची वाले सब्दों की पंक्ती को देखना है, घर के सही परियावाची सब्द कौन को से है, सदन निकेतन गेह, सदन निकेतन ग्रह, सदन निकेतन गह, सादन निके तनिया फिर गे घर के दिए सही परियाब आची सब्दों का चैन करना है यह माता राजभान सलगा बिल्कु सही है बिमलेश कुमारी जी बताइए चंदन जी अनीता जी घर के दिए सही परियाब आची सब्दों कौन से है सत्रा नंबर का question है तो आपको बता ही है कि सर यहाँ पर जो पंक्ती हो जाएगी देखो सत्रा का beat बता रहा है बहुत सारे लोग बहुत बढ़िया कौन-कौन बता रहा है B, यहाँ पर बिमलेस कुमारी भी बता रही है बहुत बढ़िया हैना रमेस कुमारी भी बता रही है very good जबकि उत्तर क्या है छोटे लाल यादो जी सदन, निकेतन और गे है यह आपका बिल्कुँ सही है यह निकतन नहीं है यह गलत है यह भी गलत है यह सही है आपका यह नंबर सदन, निकेतन, गे है ये घर के लिए सही परियावाची बाले सब्दों की पंक्ती है ये नमबर आपका बिल्कु सही आंसर है ये नमबर आपका राइट आंसर है कौन सा सब्द भिरमर का परियावाची नहीं है बताओ भिरमर का परियावाची कौन सा नहीं है बताओ स्रीस जी बताना है जल्दी से प्रशन किर्मांग 18 नंबर का क्वेस्चन बताना है बताईए 18 नंबर का क्वेस्चन कौन सा सब्द भिरमर का पर्यावाची नहीं है पूँचा है बताओ बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जनता जनार्दन भी गलत निरने ले रही है आजकल कौन सा सब्द भिरमर का परयावाची नहीं है अली मधुप तामर चूड या फिर सट पद अठारा नंबर का कॉस्चन पूछा गया आपसे अठारा में चैन करना है और एक बार लाइक भी कर देना है सबी लोगों को और उत्तर जारा कि सर आली तो है मधुप भी है सट पद भी है लेकिन ये जो तामर चूड है ये भौरा का या भिरमर का परयावाची नहीं है यानि कि उत्तर सी की तरब चला गया जनता जनारदन बिलको राइट बहुत बढ़िया रसोत पत्ती में आस्रे की चेस्टाएं क्या कहलाती है बहुत बढ़िया कोस्टन पूछा गया उननीस नंबर में राहुल राजजी सबी लोग बताएंगे और दोस्तों जिनको भी एडविसर लेना है लाइब किलास में लाइब कोर्स में तो बारा सो में बारा महिने का उफर चला है जिसमें आपको बिस्तर पद्यन करवाया जाएगा पंदरा तारीक से न्यूवेच स्टार हो रहा है तो बिलकु सुरुवात से पढ़ाया जाएगा टॉपिक वाई टेस्ट भी लिये जाएंगे आपके है ना एक टॉपिक जैसे हिंदी भासा का टॉपिक पढ़ या उसके बाद टेस्ट होगा ठीक है और दोस्तों आपके बहुत सारे टिर्की वीडियो भी इसमें मिलेंगे बहुत सारे टेस्ट भी आपको मिले वाले है ठीक है तो रसोत पत्ती में आसरे की चेस्टाएं क्या कहलाती है उन्नीस नंबर का कॉस्चन आपसे पूछा गया है तो आपका उत्तर हो जाएगा किसर वो कहलाती है अनुभाव क्या कहलाती है अनुभाव कहलाती है ठीक है तो जिन्हों ने भी बताया कि आसरे की जो चेस्टाएं वो अनुभाव कहलाती है यानि कि आपका उत्तर जो C नंबर है देखो लाइन से लगा रहा है B नंबर चिंता नहीं है यहां ऐसा ही किलाज चलती है टाइम नहीं है तो आराम से बैटो ठीक है रस्तूत्र विभावा अनुभा ब्यावीचारी संयोगा द्रस्निस्पत्ति इसके आपको बताना है 20 नंबर का क्वेस्चन यह बताईए कहां से लिया गया यह सूत्र है यहां पर जो आ 20 नंबर का क्वेस्चन है 20 नंबर का आंसर यहां पर क्या हो जाएगा बताईए 20 नंबर में आंसर क्या है रस्तूत्र का कहां से लिया गया रस्तूत्र है तो सभी को पता है कि सर नाट सास्त्र ग्रंते नाट सास्त्र ग्रंते किसका भरत मुनी का ठीक है और भरत मुनी ने र सांतरस नहीं माना, सांतरस नहीं माना, ठीक है, और इन्होंने अलंकारों की संक्या कितनी मानी, चार मानी, ठीक है, तो ये बिलकु सही है, नेक्स देखो, अंगूर खटे होना मोहावरे का सही अर्थ क्या है, प्रशनिक रमांग की 20 नंबर का क्वेस्चन है, अंगूर खटे ह होना मुहावरे का सही आर्थ क्या मान जाता है 21 नंबर का क्वेस्चन है 21 में लाइक करना है कोई वस्तू ना मिलने पर उसका दोस निकालना कोई वस्तू ना मिलने पर उसका दोस निकालना यानि कि आपका जो बी नंबर है बी नंबर बिल्कु सही है बी नंबर आपका आंसर है ठीक है कोई बस तु ना मिल ले पर उसका दोस निकालना बी नंबर करेक्ट आंसर है चारू चंद्र की चंचल करने खेल रहीती जलतल में इसमें कौन सा अलंकार है कई बार पूछा भी गया है आप लोगों से और आपको पता भी है और पूछा भी जाता है आंगे भी पूछा जाएगा सरल है लेकिन पूछा जाता है दोस्तों बताइए पंकजी आनंद जी शबी लोग बताएं लेट्स प्लेवे चारू चंद्र की चंचल करने खेल रहीती जलतल में जिन भी सात्यों को हिंदी साहित के नोट्स मंगवाना है टिर्की नोट्स वो मंगवा सकत जाएगा वो रिसर अनुपरास लंकार हो जाएगा बी नंबर आपका करेक्ट आंसर है और राइट आंसर है कमल नयन में कौन सा दोस्तों अलंकार है कमल नयन में 23 नंबर का क्वेस्चन पूछा गया है 23 का उत्तर क्या हो जाएगा कमल नयन में कौन सा दोस्तों पूछा है आपसे कमल नयन में कौन सा दोस्तों पूछा गया और आपका उत्तर हो रहा है कि सर यहां पर रूपक अलंकार लगा दो रूपक देखो बहुत सारे लोग अनुपमा लगा रहे हैं कमल रूपी नयन नहीं हो जाएंगे यहां पर तो रूपक अलंकार हो जाएगा न यह नंबर में यह नंबर ठीक है कौन सी रचना महादेवी बर्माजी की नहीं है एक क्वेस्टन पूछा गया कौन सी रचना नह बहुत बड़ी यार शेवानी ठाकोर जी वेरी गोड कौन सी रचना महादेवी बर्मा की नहीं है यह 24 नंबर का क्वेस्टन आपसे पूछा गया है और निहार तो है रस्मी भी है सांध्य गीत भी है यह योगान्त नहीं है फिर योगान्त किसकी है यह बताए रस्मी आपक की रचना कार कौन यह भी आपको बताना है पंत की कौनसी रचना अर्विंद दर्शन से प्रभावित है दोस्तों 25 नंबर का क्वेस्टन अर्विंद दर्शन से प्रभावित रचना कौनसी है पंत की स्वर्न करण वीना पल्लाव या फिर ग्राम्या बताओ सुईता जी क्य आ है यहाँ पर राइट अंसर पंत की कौन सी रचन अर्विंद दर्शन से प्रभावित नहीं है 25 नमबर का क्वेश्चन लाइक कर देना है सभी को Self Study Classes को एप डाउनलोड कर लेना है दोस्तों सर्च करना है Self Study Classes पूरा सर्च कर लेना है Classes तक ठीक है तो यह स्वर्ण करन जो है यह अर्विंद दर्शन से प्रभावित है दोस्तों यह नमबर आपका सही है पंत जी जिनका जनम 1900 में हुआ था है ना कोसानी अलमोडा में हुआ था दोस्तों देखो कौन आया है इस बाक्त में कौन कैसा कैसा सर्वनाम है दोस्तों बताओ कैसा सर्वनाम है देखो कौन आया है इस बाक्त में कौन कैसा सर्वनाम है प्रशन बाचक है निश्चाय बाचक है संबंद बाचक है या पिर इनमें से कोई नहीं बहुत बड़ी या दीपी क्या सुकला जी कि सर्योगांत रचना सुमित्रा अनंदन पंति की रचना है जिसमें उन्होंने चायाबाद की अन्तिकी घोशना की थी बिल्कु सही है तो यहाँ पर 26 नंबर के क्वेस्चन में सीधा सीधा अंसर पूचा गया कि सरी प्रश्न बाचक सर्वनाम है यह नंबर आपका सही है सम्मुक का बिलॉम सब्द क्या होगा 27 में सम्मुक का बिलॉम बताईए सम्मुक का बिलॉम मीना जी बताएं पीनू सरोज जी कमला ठाकुर जी 27 नंबर सम्मुक का बिलॉम सब्द क्या हो जाएगा यहाँ पर अनिता राजपूच जी बिंदू लता जी रमेश जी बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है उनमोख होगा या बेमोख होगा बताओ 27 नमबर में से क्वेस्चन आपको बताना है बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है और 27 नमबर के क्वेस्चन में आपका उत्तर हो जाएगा किसर सम्मोक का बिलोम होता है विमोक सिबानी ठाकुर जी बी नमबर विमोक आपका राइट अंसर हो जाएगा बिल्कु सही उध्धत का बिलोम सब दे क्या है लेकिन कुछ बिलोम ऐसे होते हैं जिनको पढ़ना ही पढ़ता है यह उध्धत का अगर किसी ने नहीं बढ़ा तो वो नहीं बता सकता जिसने पढ़ा है वो ही बता पाएगा ठीक है और पढ़ा है तो आपने बताया कि सरुद्धत का बिलोम होता है स्वाम में यानी बी नंबर आपका सहिए विसेशन की विसेशता बतलाने वाले सब्द क्या कहलाते हैं सर्बनाम विसेश विधे या फिर प्रभी सेशन 29 नंबर का क्वेस्चन है विसेशन की विसेशता बताने वाले सब्द क्या कहलाते हैं सोभा पंडे जी बताईए दार्सु जी मुसरत निसा जी सुरब बर्मा जी आसा कुमाबत जी 29 नंबर का क्वेस्चन है और विसेशन की विसेशता बताने वाले सब्द क्या कहलाते है ये पूचा गया है आपसे और आपका उत्तर चला गया कि सर्फ प्रभी सेशन लगा दो D नमबर लगा दो D नमबर बहुत सारे लोगों ने D बताया बिल्कु सही है गोल घड़ी अच्छी लगती है इस बाक में गोल बताना है गोल बताये किस पिरकार का बिसेशन है गोल ये किस पिरकार का बिसेशन है गोल बाचक है संक्या बाचक है सार्व नामेक है या फिर परिमान बाचक है गोल घड़ी अच्छी नहीं लगती इस बाक में गोल किस पिर का बिसेशन है 30 नमबर का question है 30 नमबर में आपको उत्तर बताना है बहुती बढ़िया question है और गोल घड़ी में गोल जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा गुण भाचक बिसेशन ठीक है तो आपका जो ये नमबर है गुण भाचक बिसेशन ये नमबर बिलको सही है यह नमबर बिलको राइट अंसर है ठीक है मैंने किरायदार नहीं रखे मुसीवत मोल ले ली यह बताना है कि यह कौन सा बाग कहे मैंने किरायदार नहीं रखे मुसीवत मोल ले ली तो यह बताईए कौन सा बाग कहे सरल है मिस्त्र है सन्युक्त है या फिर इनमे से कोई नहीं 31 नंबर का कॉस्चन है 31 नंबर में आपको बताना है कौन सा बाग हो जाए गई मैंने किरायदार नहीं रखे बल्कि क्या करी है मुसीवत मोल ले ली है तो रितेश जी ने बताया है आंसर कि सरे सन्युक्त बाग है यानि कि C नंबर आपका सही है ये सन्युक्त बाग हो जाएगा मैंने किरायदार नहीं रखे वालिकि दोस्तों क्या ले ली मुसीवत मोल ले ली तो यहाँ पर आपका सन्युक्त यानि कि आपका जो B नंबर है वो बिलको सही है किस प्रिकार का बाग का है बाह बाह कल मेरे आने से पहले चला गया होगा एक किस प्रिकार का बाग माना जाएगा करांती राय जी शुनीता कुमारी जी तनू जी आमप्रकास जी 32 नमबर के question में आपको बताना है शबी लोग बताएंगे like कर दें मित्रों को सेयर भी कर दिया करू सभी साती ये किलास रोज रात त्री नौ बजे प्रैक्टिस करते हैं हम लोग पायकल मेरे आने से पहले चला गया होगा किस प्रिकार का ये बाग है बिसमय बाचक है बुल्डो जरबावा संकेत बाचक है संदेह बाचक है या फिर बिधी बाचक है तो 32 नंबर में बताना है और यहां पर उत्तर क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा यहां पर 32 नंबर के क्वेस्चन में बताओ सभी लोगों ने संदेह बाचक बता दिया लिकिन यहां पर जो आपका उत्तर है दोस्तो वो उत्तर हो जाता है कुँसा हो जाता है वो हो जाता है संकेत बाचक कल मेरे आने से पहले चला गया होगा संकेत बाचक है अंगला देख लो आदी काल को बीज बपन काल किस ने कहा आदी काल को बीज बपन काल किस ने कहा जन्दी से बताईए जन्दी से बताईए पटाक से आदी काल को बीज बीज पता है बीज किस के बोई बीज अहिंसा के बोई है ठीक है तो अहिंसा के बीज बोई यानि कि आपका उत्तर हो जाएगाessä prescribed बिलकुल सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बेरी गुड अंगला कोस्चन देख लेते हैं अंगला कोस्चन आ रहा है जार्ज गिरियर्शन ने अपने साहित तितियास गरंत में गरंत में आरंबिक काल को कौन सा नाम दिया है 34 नमबर का कोस्चन है 34 नमबर में आपको बताना है और यहां पर आपका उत्तर संदेख बाचक हो जाएगा दोस्तों संदेख है संकित नहीं है ठीक है यहां पर अलग कर लो संदेख बाचक है जो की जनता जनारदन ने बिलकुँ सही बताया था संदे बाचा का आपका राइट आंसर बहकल मेरे आने से पहले चला गया होगा होगा यानि कि यहाँ पर संदे का बोध हो रहा है सी नमबर आपका सही पक्का नहीं है बेज बपन काल किस ने कहा यह महाभी पिरसाथ दुवेदी सही है जार्द गिरियर सर ने अपने साहित तितियास गरंथ में दोस्तो आरंबे काल को कौन सा नाम दिया है बताइए प्रशने किरमांग का आपका 34 नमबर है 34 नमबर आपका बिलकु सही है ठीक है अब जनता जनारदन जो उत्तर बताएगी बही तो मानना पड़ेगा सभी लोग बताएए यहाँ पर राइट बताएए जार्द गिरियर सर ने अपने साहित तितियास गरंथ में आरंबे काल को क्या नाम दिया है आदे काल, प्रारंबे काल, चारण काल या फिर बीर गाथा काल सभी लोग बताएए अच्चा कोस्चन है शबी लोग बताना है जल्दी से बताइए और आपका उत्तर जार्गिरियस अन्य अपने साहित इतियास ग्रंत में आरंबेक काल को कौन सा नाम दिया है और 34 नंबर का उत्तर है और वो उत्तर जा रहा है क्या नाम दिया है प्रारंबेक काल नई क्या है चारणकाल चारणकाल यानि की श्री नंबर आपका करेक्ट है निम्न मैंसे कौन सी एकांग की रामकुमार बर्मा की नहीं है एकांग की बताना है जल्दी से बताइए कौन सी रामकुमार बर्मा की नहीं है बंदना जी कामनी यादव जी बताएं निम्ण मैंसे कौन सी एकांग की राम कुमार वर्मा की नहीं है एक question आपसे पूछा गया है तो जल्दी से एक बार सबी लोग बताइंगे उत्तर आपका क्या हो जाएगा यहां पर सबी लोगों का अंसर जल्दी जल्दी से आने चाहिए सबी लोग बताएं और आपका उत्तर है किसर यहाँ पर नहीं है पूचा है 35 नंबर के question में पूचा है उत्तर क्या हो रहा है किसर एक कारवा नहीं है कारवा बाकी यह है प्रत्विराज की आंके है ठीक है जनता जनार्दन सही जा रहा है यह वेरी गोड़ रास्वरेश मीट आई सबते करण भी है कारवा नहीं है ठीक है बहुत बढ़िया ठीक है बेरी गोड़ नेक्ट देखो प्रगतिबादी समीक्चक है कौन है प्रगतिबादी समीक्चक बताना है बताएं प्रगति बादी समीक चक कोन मान जाते हैं मार्क्स बादी समीक चक कोन मान जाते हैं ये question तो प्राह आता ही है, आलोक से हैं, बताइए, तो आपका उत्तरगी प्रिगतिवादी से मीक्षक हैं कौन, एह राम बिला सर्मा, ठीक है, तो ये आपका B number, राम बिला सर्मा तो बिल्कु सही answer है, कैन का कभी किसी कहा जाता, 37 number का question है, गैन का कभी भी आपसे पूचा गया है, और आपको पताई है, पूनम सैनी जी बताईए, साहिल जी, लाइक करना है, जिन भी सातियों को notes मंगवाना, हिंदी साहित के संपुर्णोस्ट, साती तिर्की notes, बीच बीच में ट्रिक भी समाहित की गई, तिर्की notes जिनको भी मंगवाना है, वो मंगवा सकते हैं, संपर कर सकते हैं, नीचे दोस्तो, ठीक है, बिल्कुल, है ना, हाँ, बहुत बढ़िया, very good स्वानु जी, अगर बरसा अच्छी होगी, तो फजल भी अच्छी होगी, और उत्तर हो जाएगा, कि सर केन का कभी, किसे निराला को कहा जाता है, क्या, निराला, नई, जंतर जनार्दन कहा जा रही है, डी की तरफ जा रही, बहुत बढ़िया, बिल्कुल, केदारनात अगरवाल आपका सही है, डी नमबर आपका राइट अंसर है, कि सर केन नदी के किनारे, घंटों बैटा करती थी, कौन केदारनात अगरवाल, इसलिए ने केन का कभी कहा जाता है, अगरवाल जी को, ठीक है, बिल्कुल सही है, हिंदी की प्रिथम प्रिसिद्द आत्म कथा कौन सी है, प्रिथम प्रिसिद्द आत्म कथा, ये क्वेस्चन पूचा गया था दोस्तो, ये पूचा गया था पंजाब मास्टर केडर में पिछली बार, हिंदी की पिरफम प्रसेद आत्मकथा कौन सी मानी जाती है देखते हैं कौन-कौन सही बता पाता है कौन लोडा के जाता है जंता जनार्धन कहां जा रही किसकी ओर जा रही है हिंदी साहित के नोट समंगवाने के लिए दोस्तो आप नीचे लिखा नमबर संपर कर सकते हैं और अपने घर पर हिंदी साइट के टिरी की नोट समगवा सकते हैं हिंदी की प्रतम प्रिसिद्ध आत्म कता कौन सी है 38 नमबर की कॉस्चन में आपको बताना है माया राम जी और सभी लोगों ने बताया कि सर हिंदी की जो प्रतम प्रिसिद्ध आत्म कता मानी जाती मेरी आत्म कहानी इसका रचना काल भी बताये जल्दी से मेरी आत्म कहानी जो की स्याम सुन्दर दास द्वारा रचित है ये नमबर आपका बिलकु सही है इसका रचना काल क्या है रचना काल बताये मेरी आत्म कहानी ये नंबर में आपका सही है अंगला है सिकंजे का दर्द आत्म कथा है किसकी है सुसीला टाक बोरे, माता प्रिसाद, दिवराज उपाद्या या फिर धरम बीर सिकंजे का दर्द आत्म कथा किसकी मानी जाती है रचना जी, रोली सिंग जी, बीनू सरोज जी, बताईए मोना जी, जस्वीर जी, सुनील जी सिकंजे का दर्द, यह आत्म कथा किसकी है, यह 49 नंबर का क्वेस्चन आपसे पूछा गया है 49 नंबर में आपका उत्तर जा रहा है कि सिकंजे का दर्द है, यानि कि सुसीला टाक भोरे सुसीला टाक भोरे, यानि कि आपका जो यह नंबर है, यह नंबर वो बिलकुल सही है ये नमबर आपका सही है सिकंजे का धर्द बोले हम चुचीला टाग भोरे हो जाएंगे ये नमबर बैरी गुड संस्क्रिट के हैसे सब जिने हम जयोकत्यों प्रियोग में लाते हैं चालिस नमबर का कॉस्चन है सबी लोग बताएंगे लाइक करना है टीजीटी पीजीटी वाले एंटी ग्रेड वाले के बीएस एच्पी कमीशन एच्टेट वाले जिनको भी हिंदी सायत के टिर्की नोट्स मंगवाना है और पी एस्टी वाले मास्टर केडर वाले वो मंगव सकते हैं दोस्तों ठीक है हिंदी सायत के बढ़िया नोट्स बनाए गए हैं वो मंगवा सकते हैं संपर कर सकते और जिन भी सात्यों 41 नमबर का question तुर्की का सब्द कोई साई सियो कोमार जी कैंची है चाय है कमरा है या फिर रिक्सा है ये बताना है पताए बताएं प्रस्न किरमांग के 41 नमबर है आपको पता है कि इनमें से कौन सा सब्द तुर्की का है 41 नमबर का बहुत ही बढ़िया question और लगबग जनता ज नार्दन जा रही है कैंची की ओर कैंची चल गई जन्ता की बहुत बढ़िया कैंची चल गई तो ये नंबर आपने टिक लगा दिया कैंची चल गई तो ये आपका सही हो जाएगा ये तुर्की सब्दे दोस्तों कैंची ठीक है कैंची से अपन तुर्कू तुर्की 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 कर देंगे बोले सराम ठीक है हिंदी वर्णमाला में अयोग वाह वर्ण कौन से हैं ये अयोग वाह तो पूछे जाते हैं आपको पता भी है बताईए हिंदी वर्णमाला में अयोग वाह वर्ण कौन से हैं आ आ इसे बताईए, शेयर भी कर दिया करो शबी साती, पूनम यादव जी, और आपको पताए कि सरा महा में लगा दो, किलिक कर दो, डी नमबर आपका सही है, यारा लावा बेंजन है, कि बताईए किस प्रकार के बेंजन, उसमें संगरसी बेंजन है, अंतस्त हैं, संयोक्त हैं, प डाउनलोड करिए, और यार लव, यार से लव आप काईसे करते हो, बाहरी दिखाबा करते हो, और की अंतस्त से करते हो, पर इसम यार से हम लव करते हैं, लेकिन काईसे, अंतस्त से करते हैं, अंतस्त यानि बी नमबर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, संसद से सड़क तक मुक्तिबोद, धूमिल, सर्वेसो दयाल सक्सियना, लीलाधर, जगुडी, संसस्य सडक तक इसके रचनाकार कौन है अच्छा है कोस्चन, चबालीस नंबर का उत्तर आपको बताना है और आपको मैंने कई वार बताया कि संसस्य सडक तक धूल मिल, धूल मिल, धूल ही धूल मिलती है कहा तक संसस्य सडक तक धूल ही धूल मिलती है तो यह धूल मिल, धूल मिल हो जाएंगे और सुदामा पंडी धूमिल की रचना है नाव के पाउं के रचनाकार कौन है नाव के पाउं याद करवाया मैंने आपको ट्रिक से याद करवाया है तो कितने साथ ही है जिनको ट्रिकी नोट्स अपने घर पर मंगवाना हिंदी साहित के बढ़िया नोट्स बनाएगा हैं बढ़िया तरीके से आप पढ़ सकते हो सीधा नमबर दिया है संपर कर सकते हो बात कर सकते हो नोट्स एक सब्ता हमें अपने घर मंगवा सकते हो नाओ के पाउं इसके रिचनाकार को आने 45 नमबर का question है और आपका उत्तर है कि से नाओ के पाउं क्या रहते हैं गुप्त रहते हैं गुप्त तो गुप्त से क्या बनेगा जगदीश गुप्त यानि कि ये नमबर आपका correct टांसर हो जाएगा राई टांसर हो जाएगा जगदीश गुप्त आपका सही हो जाएगा ठीक है नाव के पाउं कैसे रहते हैं गुप्त रहते हैं बहुत बढ़िया अरे आयावर रहेगा याद ये किसके द्वारा रचित यात्रा ब्रतांत है अरे आयावर रहेगा याद ये यात्रा ब्रतांत इसके रचनाकार कौन रामरक्ष बैनीपुरी अगे हैं राहुल सांकर इत्याइन है या पिर अस्पाल है बताइए सभी लोग बताएंगे राज कुमारी जी मोहंद जी बताएं कजरा मोहबत बाला भी आ गया बहुत बढ़ी याद बैरी गुड क्या वात है तो यहां पर अरे याया वर रहेगा याद अग्ये द्वारा रचित है बी नंबर 1911 में जन्व हो जाता है अग्ये जी का तो आपका बी नंबर बिलकुँ सही है बोलती प्रतिमा रेखा चित्र के रचनाकार कौन है बोलती प्रतिमा ये रेखा चित्र है अच्छा कॉस्चन आपसे पूचा गया बोलती प्रतिमा स्री राम सर्मा राम रक्ष बेनी पुरी भगबत या फिर राजेंद्रे यादव बोलती प्रतिमा इसकी रचनकार कौन माने जाते आयूस जी, रीना यादव जी, कमला कान्त जी, सुईता जी, लाल दास जी और बिलकुल सही है बहुत बढ़िया ठीक है तो तरह की सर बोलती है प्रतिमा किसकी स्रीराम की बोलती प्रतिमा ठीक मानाओ, महापंडेत, जीवनी के लेखा कौन है, महापंडेत, ये जीवनी किसने लिखी, 48 नंबर के question में आपको बताना है, like भी कर देना है, सबी लोग बताएंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया, और share भी कर दो, महापंडेत, जीवनी के लेखा कौन माने जाते हैं, हिंदी साह समायत के बढ़िया नोट्स बनाएगा, जो मैंने स्यम बनाए हैं, दोस्तों, बहुत ही मेहनत करके आप लोगों के लिए बनाए हैं, कई पुस्तों का संकलन किया है, और आपको बीच बीच में ट्रिक भी उसमें समायत की गई है, जिन भी सात्यों के ये मंगवाना है, ये पंडे जीवनी के लिए का कौन है, 48 नमबर का क्वेस्चन है, उतर है कमला सैंक्रितियायन, यनिकी बी नमबर आपका करेक्ट और राइट अंसर हो जाता है, ठीक है, बी नमबर आबारा मसिय गाएं, किसके जीवन का उलेक किया गया है, ये तो आपको पते ये, कि आबारा म आंसर जा रहा है किसर आवारा मसीहा में किसके जीवन यानि कि सरत चंद्र के जीवन का उलेक किया गया इसके रचनाकार विश्नु प्रभाकर हैं ये नमबर आपका करेक्ट और राइट आंसर है एक सुनी नाव के रचनाकार कौन है एक सुनी नाव ये किसकी रचना है बताओ एक सुनी नाव के रचना कार कौन है सभी लोग चैन करेंगे नितेन सागर जी बताईए आनंद जी दारसू जी बताएं सुनील जी और एक सुनी नाव यानि की 50 नमबर का क्वेस्चन बुरिसर हम एक सुनी नाव से सर्वे करने जाएंगे क्या करने जाओगे सर्वे सर्वे करने जाएंगे पूरम साक जी एक सुनी नाव से हमें सर्वे करना जाना है तो सर्वे सुर्दयाल सकते हैं आज का इस सेसन आपको बताने एक सुनी नाव के रचना कार कौन है पटाक से बताईएगा रगवीर सहाय है, धरमवीर भारती हैं या पर सर्वेश उर्दयाल सक्सेना है, एक सूनी नाव के रचनाकार कौन माने जाते हैं, अच्छा क्वेस्चन है, सभी लोग बताएंगे, सभी लोगों को बताना है, चैन करना है और सेर भी कर देना है अपने मित्रों तक, जल्दी से और एक सूनी नाव, इसके जो रचनाकार हैं, वो रचनाकार माने जाते हैं दोस्तों, सर्वेश उर्दयाल सक्सेना, यानि कि आपका जो डी नंबर है, सर्वेश उर्दयाल सक्सेना है, वो बिलकुल, एक सूनी नाव से क्या करना है, बोलिसर सर्वे करने जाना है, लोग कथा पर आधारित एक लंबी कविता कौनसी है दोस्तों लंबी कविता कौनसी है राकी जी बताइए बिरजेश कुमार जी मदुकर तरपाटी जी और लाइक करने हमारे सबी साती चीन के लोग कथा पर आधारित लंबी कविता इत्तिलम है साध बीना है मिट्टी है या फिर विश्व फिरिया है बहुत ही बड़िया क्वेश्चन पूचा गया रभी संकर सिंग जी इंक्यावन नंबर के क्वेश्चन में आपका सीधा आंसर जा रहा है यहां पर किसर असाद्ध बीना लगा दो और इसके रचनाकार कौन है यह भी आपको बताना है बी नंबर अरस्तु का काब्यसास्त्र बाबू गुलावराई डाक्टर नामबार सें डाक्टर नगेंद्र या फिर रामचंद्र सुकल अरस्तु का काब्यसास्त्र इसके रचनाकार कौन है अच्छा क्वेश्चन है 52 नंबर का क्वेश्चन है सभी लोग बताएंगे उरे एक बार जल प्रेक्टर टेस्ट तेस्ट wordt कौन में 10,000 और प्रेक्टर टेस्ट तेस्ट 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 आप लगा सकते हैं कविता के नए प्रतिमान इसके लेखक कौन है डाक्टर नगेंद्र है नामबार्स हैं है डाक्टर देवराज है या पर राम बिलास सर्मा है और सबी लोगों ने पढ़ा है कि सर कविता किसी का नाम है तो नाम से क्या बनेगा नाम से बनेगा नामबार्स है यानि कि आपका जो उत्तर है बी नमबर आपका राइट आंसर हो कविता किसी का नाम है तो कविता के नए प्रतिमान नामबार्स है की दोस्तों ये रचना है ठीक है खालिक बारी ये किसकी रचना है चमवान नमबर का कॉस्चन है सबी लोग बह यह सुनीता जी, गीता जी, राइट अंसर क्या है, चंगण नंबर के question में, और खालिक बारी यह किसकी रचना यह आप से पूचा गया है, तब आपका राइट अंसर हो जाता है, अमीर कुसरो, अमीर कुसरो यानि कि आपका जो C नंबर है, C नंबर यह बिल्कुस सही हो जाता खालिक बारी, अमीर कुसरो की रचना है, C नंबर आपका राइट अंसर है, वर्न रतनाकर की रचनाकार कोन है, वर्न रतनाकर इसकी रचनाकार कोन है, पच्पन नंबर का question जो 308 कोन है, नर्पती नाल है, रोडा कभी हैं या पर दामोदर पंडेत हैं, वर्न रतनाकर की जाते हैं अच्छा कोश्चन है रचना लोधी जी मदुकर तरपाटी जी कभीर सिंग जी बर्न रतना कर ये पताना है इसके रचना कार कौन है लाइक कर देना है से एलप स्टेडी क्लासे इसका एप डाउनलोड कर लेना है जिन भी सातियों को दोस्तों नोट्स मंगवाना हिं कि तिर्की नोट्स को अपने घर पर मंगवा सकते हैं कई कोस्तों का संकलन और बहुत ही बढ़िया विवस्ते तरीके से नोट्स मनाए गए हैं आप लोगों के लिए वर्न रतना कर इसके रचना कार कौन है तो बर्न हमें जोती में पढ़ना है बर्न काई में पढ़ोगे अ पूर्व संस्करण कहा गया और कामाईनी के बारी में तो अपन पढ़ते हैं कि सरे जो कामाईनी है ये जैसंकर प्रशाद की अंतिम काब रचना है ठीक है 1935 इसका रचना काल है किसका कामाईनी का ठीक है इसमें कितने सर्ग है इसमें 15 सर्ग है कामाईनी में ठीक है ये भी आपको पता है कामाईनी महा काब है ये भी पता है तो प्रशाद की किस का बगरंत को कामाईनी की सरद्धा का पूर्व संस्करण कहा जाता है ये 56 नंबर का question आपसे पूचा गया और वो कहा जाता है दोस्तो और वसी का रचना काल क्या है तो 1909 एक और वसी दिनकर की रचना है लेकिन जो और वसी ये 1909 की रचना है ये जैसंकर प्रसाद की रचना है और ये गध्य पत्य मिसरित रचना मानी जाती है कौन सी और वसी ठीक है किसकी प्रिसाद की 1909 की रचना तो B नमबर आपका बिलकुँ सही है बादल राग की रचनाकार कौन माने जाते हैं बादल राग बहुत ही अच्छा क्वेस्चन पूछा गया 57 नमबर में बताए इतेंद्र जी राइट असर क्या हो जाएगा नीता नीत प्रिमानसु सुनीता जी बादल राग के रचनाकार कौन माने जाते हैं एक अच्छा क्वेस्चन है 57 नमबर का क्वेस्चन है बादल राग आपसे पूछा गया है इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं चेन करना है सबी लोग बताएगी महादेवी बर्मा निराला जैसंकर परिसात या फिर पंत तो सभी को पता है 57 नंब़ का question पूछा गया और आपका उत्तर यहां पर जा रहा है कि सर बादल राग बादल का राग ही कैसा है निराला है बादल का राग आपने सुना होगा जब बादल गरचते हैं तो वो बादल का राग कहलाता है तो बादल का राग कैसा होता है वो रिसर बड़ा निराला होता है निराला होता है ना बादल का राग कान बंद करने पड़ते हैं आपको अपमान में कौन सा उपसर्ग है अपमान में कौन सा उपसर्ग है self study classes का app download करने हमारे सबी साती 15 तारीक से हिंदी साहित का new batch start हो रहा है जिसमें आपको सुरुआत से पढ़ाया जाएगा दोस्तो सुरुआत से यानि की हिंदी भासा से आपको पढ़ाया जाएगा इंदी की बोडियां उपभासा हैं इसके बारे में पढ़ाया जाएगा ये के बोडी के बारे में अपमान सब्द में कौन सा उफसर्ग है ये पूछा गया 58 नंबर में और आपका right answer हो जाएगा कि सर अप लगा दो ये नंबर लगा दो अपमान में अप सब्द जो है उफसर्ग है ये नंबर आपका correct answer उचान सब्द में उफसर्ग कौन सा है 69 नंबर का question उचान सब्द में कौन सा उफसर्ग है उच उत या फिर उच बताओ उफसर्ग पूचा गया 59 का question सबी लोग बताएंगे सेर भी कर दो हमारे सबी साती रोज 9 वजे एक लास होती है दोस्तो रात 3 9 वजे ठीक है तो चाण सब्द में उफसर्ग आपको चैन करना है बहुती बड़िया कॉस्चन आपसे पूचा गया है लाइक कर दो हमारे सबी साती जितने भी साती हैं सबी साती लाइक कर देना ओचाण सब्द में उफसर्ग कौन सा है तो आपने बताया कि सर उत है उत है यानि कि आपका जो C नंबर है वो बिलकुस सही है C नंबर होता आपका राइट आंसर हो जाता है नेक्स देखो भगने दूत के रचना कार कौन है अच्छा क्वेस्चन है भगने दूत भग गया दूत भग गया क्या दूत बताओ सीता राम जी, दिलसेज जी, बीना जी, कमला कांत जी सबी लोग बताएंगे रीतेस जी भागने दूत के रचनाकार कौन है अच्छा क्वेस्चन है बहुती बड़िया क्वेस्चन आपसे पूचा गया है 60 नंबर के क्वेस्चन में आपका सीधा आंसर कहां जा रहा है और उत्तर चला गया कि सर दार्शू सरमा जी बिल्कु सही बताया कि D नंबर लगा दो भागने दूत यानि की जैसंकर पिरसाद जैसंकर पिरसाद D नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा D नंबर आई टांसर हो जाएगा सेबा ग्राम की डायरी इसके लेखा क्वेस्चन है सेबाग राम की डायरी 61 नंबर का question इसकी लेखक कौन है दिनकर है बियोगी हरी है निर्मल बर्मा है या फिर सिरी राम सर्मा है सेबाग राम की डायरी 61 नंबर का question है 61 में आपको बताना है बताओ और सेयर भी कर दो जल्दी से सेबा ग्राम की डायरी की लेखक कुण है जल्दी से बताएं ने बताएं पिहू जी पटापट से बताएं हिंदी साहित तो सैम ही रहता है सब में हिंदी साहित जिनको पढ़ना है वो दोस्तों एड़ बिसल ले सकते हैं दस तारीक तक आपको बारा सो में बारा महिने हिंदी पढ़ाया जाएगा बारा सो में बारा महिने देखो इस बारा सो में बारा महिने आपके बच्चे की भी फीस नहीं होगी ठीक है आपको बारा हजार लगते हैं बारा महिने के बारा हजार ठीक है तो याद रखने ना 12,000 तो क्या है? लाको रूपी लगते हैं आपको महिने सालों पर तो सेवा ग्राम की डायरी आपसे पूचा है तो यह स्री राम सर्मा यानि कि D नमबर आपका सही हो जाएगा D नमबर ठीक है? कयामत का वर्नन जाइसी की किस रचना में हुआ है? बताओ कयामत का वर्नन जाइसी की किस रचना में हुआ है? यह 62 नमबर का क्वेस्चन आपसे पूचा गया है तो जल्दी से एक बार बताइए और Self-Study Classes का एप डाउनलूट कर लीजे सबी साती ठीक है? तो यहाँ पर 62 नमबर का क्वेस्चन है बढ़ यहाँ सा क्वेस्चन आपसे पूचा गया तो यहाँ पर उत्तर आपका जा रहा है 62 नमबर में कि सर, इनकी कयामत का वर्नन जिस रचना में है वो है कौनसी? आखरी कलाम यानि यह नमबर जाए सी की किस रचना में? कयामत का वर्नन है तो बूर रचना है आखरी कलाम यानि ए ए नमबर साही है महेष का सही सन्दी बिच्छित क्या होगा बहुत बड़ीया क्वश्चन पूचा गया 63 नमबर में बताइये 63 नमबर का क्श्चन है सेबा गराम की डायरी स्री राम सरमा की है वएया सेवा ग्राम की डायरी इसमें क्या देखिए कौन बोला है दुबारा देखिए कार्तिक जी साठ नंबर में क्या देखकत है साठ नंबर में साठ में भगने दूत भगने दूत के रिचनाकार कौन है अग्ये तो है भगने दूत के इसमें क्या देखकत है देबागराम की डायरी स्री राम सर्मा है ठीक है कयामत का वरनन कयामत का आखरी कलाम में होता है महेस में कौनसी संधी है 63 नंबर का question है 63 में तो महाधन क्या हो जाएगा इस क्यानि कि आपका जो बी नंबर है वो बी नंबर बिल्कुश सही हो जाएगा महेस हो जाएगा ठीक है महाधन इस वी नंबर सही है बहुत बड़िया मताइक में कौनसी संधी है 64 नंबर का question है मताइक में कौनसी संधी मानी जाती है तनू जी बताए लाइक कर दीजे ज़ेशे से शेयर भी कर दिए सबी साती बढ़िया से मैंने कई बार आपको बढ़ाया भी है ठीक है जैसंकर पिरसाद नहीं D नंबर ही पिहू D नंबर है अग्य जी की रचना है ठीक है अच्छा आप मैंने जैसंकर बोला था कोई बात नहीं अग्य माने जाते हैं भगने दूद भग गया दूद क्या अगे, ठीक है, मताइक में कौन सी संदी है, ये आपसे पूचा गया, मताइक में, मताइक में आपको बताना है, D, 64 नमबर में कौन सी संदी, मताइक में, तो आपका उत्तर हो जाएगा, कि सर, जो मताइक है, इसमें जो संदी हो जाएगी, 64 नमबर में, वो हो जाएगी, कौन स क्रिया है लोग रामायन पढ़ते हैं इसमें कौन सी क्रिया है सकर्मक क्रिया है अकर्मक क्रिया है प्रिरनार्थक क्रिया है या फरिन मेंसे कोई नहीं बताएं पुरेशी जी जल्दी से बताएं प्रेम जी बिजय जी कभिता जी कमला कांत जी बताएं बिंदुलता जी पैसर नमबर का question है, सबी लोग बताएंगे बिलको ठीक है, कोई बात नहीं है D number ही है, उसमें भगने दूत है कोई बात नहीं, निकल जाता कभी-कभी मुझे भगने दूत, ठीक है भग गया का दूत, मैंने आपको कई बारे आद भी करवाया, बोले अग्गे भग गया का दूत, पुले अग्गे पता नहीं, अग्गे जी की है भगने दूत, ठीक है, लोग रामाइड पढ़ते हैं मैं कौनसी किरिया है कौनसी किरिया है, लोग रामाइड पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, रामाइड पढ़ते हैं तो कौनसी हो जाएगी पुरिसर सकर्मक करिया हो जाएगी यह नमबर आपका सही है ठीक है यह नमबर नेक्ट से जिस समास का पहला पद अब्याय हो तता दोस्तो पद प्रिधान हो प्रिथम पद उसे कौनसा समास कहेंगे सबसे पहला तो यही है कि पहला पद अब्याय हो तो कौनसा समास होगा बताओ आसा जी हिना सिद्धिकी जी कार्तिक जी बताइए 66 नमबर का क्वेस्चन है बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन आपसे पूचा गया 66 नमबर में अगर प्रिथम पद अब्याय आउफसर्ग हो तो उसे क्या कहेंगे वो कौनसा समास होगा ये आपको चैन करना है और जड़ी से सेर भी कर दो हमारे सबी साती ये बी नमबर यानि अब्याय भाव समास हो जाएगा बी नमबर आपका राइट आंसर हो जाएगा अब्याय भाव समास ठीक है बिसेशन और बिसेश के योग से कौन सा समास बनता है एक अच्छा क्वेस्चन पूछा गया लाइक कर दो सबी साती जिन भी सातियों को हिंदी साहित के नोटस अपने घर मंगवाना है कई पुस्तकों का निचोड जिसमें किया गया दोस्तो ठीक है वो जिन भी साहित के नोटस मंगवाना है जिसमें ट्रिकों का समावेस किया गया बहुत ही महतपूर महतपूर ट्रिक बनाएं गई है ठीक है यसे नोटस अगर आपको मंगवाना है 68 नमबर का क्वेषटन है तृसूल किसका उपनाम है नातुराम सरमा संकर का सिया राम सर नगुप्त का गया परसाद सुकल सनेही का या पिर राय परसाद राय देवी परसाद पून का शबी लोग बताएं रमासरमा जी बताएं क्या आंसर है प्रबादसू जी, कमला कांत जी, तुरिसूल किसका उपनाम है अच्छा क्वेस्चन है और बहुती बड़ीदा क्वेस्चन है बिल्कुछ सही कहा था अभी किसी मैया राम जी की सरी गरीबों की कोचिंग है बिलकुछ सही बात है है ना आप देख रहे होंगे बड़े-बड़े संस्थानों में जाओगे 10,000, 15,000, 12,000, 8,000, 10,000 से कम फीस आपको नहीं लगने बाली हिंदी साइथ पढ़ने की बात करना कहीं भी चले जाना और जो ट्रिक सेल्फ स्टेडी क्लासेस में बताई जाती है वो दुनिया की कोई भी कोचिंग में आपको नहीं बताई जाती दोस्तों आपको याद नहीं करवाया जाता सिर्प आपको लिख बात दिया जाता है कि आप लिखिये जितना भी है लिखिये कॉपी में भर दीजिए और पढ़ती रहिए ऐसा किया जाता है आप देख ले ना बहुत-बहुत बड़ी-बड़ी कोचिंग में जाकर के देख ले ना दस-दस, पंदरा, पंदरा हजार लगा के भी आ जाना ठीक है तो त्रिसूल किसका उपना में 68 नंबर का क्वेस्चन आपसे पूछा गया है और 68 में आपका उत्तर है बुकी सर्थ त्रिसूल तो गया तो गया से क्या वनेगा गया प्रसास सुक्र सनेही त्रिसूल तो गया, गया से गया प्रिसास सुकल सनेही हो जाएंगे, यानि किसी नमबर आपका सही है, कभिता कामनी कांथ, भारतेंदू प्रगेंदू, साहित सुधाकर, साहित सुधाकर दोस्तो, उपादियों से सम्मानित कभी कौन है, सम्मानित कभी कौन है, ये आपको बत गया पर साथ सुकलिशन यही नातुराम सर्मा संकर यह बताना है उद्यासे उपाद्या हरियोद या पर सुमित्रा अनंदन पंत सभी लोग बताएंगे कभिता कामनी कांत भारतेंदु प्रग्यंदु साहित सुधाकर इस उपादी से किसको विवूसित किया गया 69 नंबर का क्वेस्चन है सभी लोग बताएंगे राइट आंसर बताना है दीपी का जी बताएं अच्छा क्वेस्चन है 69 नंबर का क्वेस्चन पूछा गया है और आपका उत्तर हो जागा कि कभिता कामनी कांत भारतेंदु प्रग्यंदु अब यहां ये गड़बड हो जाता है कई लोग यहां भारतेंदु आता है तो भारतेंदु लगा देते हैं लेकिन याद रखने ना कभिता कामनी कांत नातु राम सर्मा संकर भारतेंदु प्रग्यंदु नातु राम सर्मा संकर साहित सुदाकर नातु राम सर्मा संकर बी नंबर सही हो जाएगा बी सल्द्यो प्रमाणिक रचनाओं के या धार पर आधी काल को बीर गाता काल लाम दिया था और उन्होंने दोस्तों जो बारा प्रमाणिक रचनाओं में बीसल देवरासों को भी इस्तान दिया था लेकिन बीसल देव रासों को जो रचना है दोस्तों इस बीर गातात्मक रचना ना मानकर इसे स्रंगार पर एक रचना माना जाता है स्रंगार पर पर एक रचना मानने जाता है आलोख हिंदी जी ठीक है और इस स्रंगार पर पर जो रचना है वो किसकी है बीसल बीस बीस बोले सर नरपती नरपती बीस नहीं होते बोले सर बीस नहीं होते नरपती तो बीस से बीसल दियो रासो नरपती नाल की रचना है स्रंगार परक रचना है अजमेर के सासक से सम्मंदित रचना कौन सी है तो यह बीसल दियो रासो है जो की नरपती नाल की है यह इकतर नंबर का question है रस्मी पाठक जी बताईए आनंद जी आसा जी सभी लोग बताएंगे self study classes एप में बढ़िया तरीका है अभी अच्छा मौका है एड़ी से लेने का आपको बारा सो में बारा महीने पढ़ाया जाएगा दोस्तों बारा सो में बारा महीने ठीक है और आपको अच्छा लगेगा और गारंटी है कि अगर आपको हिंदी साहित ऐसा लगता है कि पुस्तक उठाओ और अलग रख दो अगर ऐसा महसूस होता है तो यहसे ब्यक्ति जरूर आए सेल्प स्टडी क्लासेस में जिनको हिंदी साहित ने सबसे खराब सब्जेक्ट लगता है जिनको हिंदी साहित बोरिंग लगता है वो यहसे साती तो जरूर आए सेल्प स्टडी क्लासेस अप में ठीक है उन सातियों के लिए जरूर में इंट्रेस्ट लादूंगा दोस्तों हिंधी साहत में वो सभी सातिय हैं भक्ति को धर्मकर्ण सात्मक्रूफ किस ने कहा एकटर नंबर का क्वेशचन है और एकटर नंबर का क्वेशचन है किसर रामचन शुकले ने कहा यानि कि B नंबर आपका बिल्कूँ सही Commissioner है सोनेट रचना के लिए तो net से बनेगा sonnet और sonnet रचना के लिए प्रिसिद्ध है आलोग जी बिल्कुल बात कर सकते नंबर नीचे लिखा है डारेक्ट बात होगी हमी से होगी किसी और से नहीं होनी sonnet रचना के लिए प्रिसिद्ध कौन है तो बोलिसर त्रिलोचन है सराज net चलाते अमबुलिसर आखों से देख देख कर कि net चलाते net की दुनिया है यानि कि आपका जो बी नंबर है दोस्तों आपका बिल्कुल सही है नकेन बाद किसका बदारा के लिए प्रियोग हुआ है नकेन बाद बताना है अच्छा कोस्चन है सरल कोस्चन है सबी लोग बताएंगी स्रश्टी जी प्रमानसु जी बताएए खल नायक जी भी है बहुत बढ़िया बीनु जी ठीक है अच्छा बहुत बढ़िया ठीक है और पिहु जी बताएए कमला कांत जी बहुत बढ़िया सबी लोग बताएंगी य ठीक है, प्रियोगबाद के समकख्छ, वैसे नखेनबाद प्रवदद बाद का परियाय माना जाता है, तो यहाँ पर अगर इस प्रकार से question आता है तब आप B number ही लगाएंगे चंद्रगुप्त नाटक की नाई का कौन है चंद्रगुप्त नाटक का रचना काल भी बताना है जैसंकर पिरसाइद का नाटक है चंद्रगुप्त इसका रचना काल क्या है चंद्रगुप्त नाटक की नाई का कौन है ये भी आपको बताना है सभी लोग बताएंगे और एक बार बिल्कुर रश्वी पाटक दी सभी लोग बताएंगे और लाइक करना है very good, बहुत बढ़िया सभी लोग बताओ यहाँ पर कि नकेन बाद इसका परयाबाची ये चंद्रगुप्त जो नाटक है ये नाटक आपको बताना है चंद्रगुप्त नाटक की नाई का कौन है नाई का कौन इसका रचना काल भी आपको बताना है तो चंद्रगुप्त नाटक है प्रिसाद का नाटक है ठीक है इसकी नाईका आपको बताना है तो कौरने लिया इसकी नाईका है कई बार पूछा गया तो ये आपका C नमबर तो सही हो जाता है रचनाकाल बताईए इसका रचनाकाल क्या है नाटक का चंद्रगुप्त का सबी लोग बताएंगे बिलकुल भावी सिर्शिका जी बिलकुल 12 में 12 महίνे के लिए है बिलकुल ठीक है बिलकुल बिलकुल है ना वीनू पांडे जी बहुत बढ़िया हैना बहुत बढ़िया बो धन्यवाद आपकी बिटिया को भी हिंदी खड़ी बोली का प्रतम महाकाब माना जाता है तो क्या माना जाता है सबी लोग बताइए बहुत बढ़िया तो हिंदी खड़ी बोली का प्रतम महाकाब माना जाता है 75 नंबर के question में तो क्या माना जाता है प्रिये प्रवास इसका रचना काल भी बताईए प्रिये प्रवास का ठीक है ये अयुद्या से उपाद्या हरियोद का दोस्तो ये महाकाब है सत्रा सरगों का महाकाब है अयुद्या से उपाद्या हरियोद का जन्म 1965 में हुआ था ठीक है कभी समराट की उपादी से विभूसित किया गया था आयुद्यासे उपाद्य हरियोद को जिनकी एक रचना है दोस्तो प्रतम रचना है क्रश्न सतक प्रतम रचना इनकी क्रश्न सतक मानी जाती है इनकी एक रचना रसकलस मानी जाती है दोस्तो जो रसकलस दोस्तो आप तुलिसीदास है तो क्या है ये बताना है पुरेसी जी बताइए निराला करत तुलिसी दास आपको बताना है मुक्तक काब है, गीती काब है, खंड काब है या फिर चम्पू काब है तुलिसी दास एक रचना है निराला जी की जो की आप सभी को पता है मुक्ति वो देख रचना है दोस्तो जनेंद्र कुमार की ठीक है अब तुरिसी दास ये किसी रचना है और इसका काब रूप आप से पूचा गया है देखते हैं कौन-कौन यहाँ पर सफल हो जाता है और आपको यहाँ पर बताना भी है किसर जो निराला की एक रचना है तुरिसी दास कई बार पूची गई एक खंड काब है सी नमबर करेक्ट आंसर है गैहूं और गुलाव उजली आग और कुटज निवन्दों की रचेता आपको देखना यहाँ पर क्रम से बताना है गैहूं और गुलाव एक इसका है बताईए उजली आग किसका है पूटज किसका है तो यहाँ पर आपको क्रम से लगाना है बताओं सबी लोग بتाएंगे और सीधा सीधा एंसर है और मैंने टरिक से भी आपको कई बार बताया है पताएं कौन-कौन सही बता पारा है ये प्रश्न करमांग अपना कौन सा है प्रश्न करमांग 77 नंबर का question है सबी लोग बताएंगे कि सर गयाहूंग और घुलाब का क्या होता है ब्रक्ष ब्रक्ष होता है तो यहां ब्रक्ष लगा दो उजली याग उजली सिधा सिधा तो है यहाँ पर रचना स्यम बोलाइए कि हमारे ट्रेक बना लो यह सी गया हुंगर गुलाब का ब्रक्ष होता है तो राम ब्रक्ष बैनी पुरी उजलती है आग कब दिन में तो दिन कर कोटज हजारों वार कोटे तो हजारी पर साथ दुवेदी ठीक है तो इस प इन्तर गत आता है विकेश जी बताईए विकास जी कमला कांट जी शबी लोगों को बताना है सियर भी कर दिया करो छोटे लाल एादो जी सरोज जी हेना जी सिद्धी की इछा वर्ण एक इसके अंतरगत आता अच्छा question है सभी लोग बताएंगे like कर दिया bell icon को भी दबा दिया करो ताकि information आपके समय से पहुँचे आप तक तो यहाँ पर 78 number का question है और उत्तर चला जाता कि जो 6 है sir यह संयोग तो बरना है अब आपको बताना कि किस के संयोग से बनता है किस किस के संयोग से बनता है यह आपको बताना है उसके बाद कभी सब्दिका इस्त्री लिंग क्या होगा 89 number का question है कभी सब्दिका इस्त्री लिंग क्या होगा यह आपको चैन करना है सभी लोग बताएंगे पत्तर क्या हो जाएगा बताओ सबी लोग बताएं और जिन्वी सातियों को नोट्स मंगवाना है टिर्की नोट्स अपने घर पर मंगवाना है वो घर पर मंगवा सकते हैं जिन्वी सातियों को दोस्तों ये आपके बारा सो में बारा महिने में एड़ीसल देना सेल्फ इस्टड़ी किलासे से आप डाउनलोड कर लो ठेक है और ये टिर्की नोट सा आप अपने घर मंगवा सकते हैं एक सब्ता है में तो जल्दी से बताइए यहाँ पर आपका प्रशन आपसे पूचा गया है कि कभी सब्द का इस्त्री ल बिलॉम क्या होगा आ कुंचन का बिलॉम क्या होगा शबी लोग बताएं उत्तर क्या हो जाएगा अच्छा उपर हो जाता है प्रशन ज्यादा ठीक है बीच में आ जाएगा असी नंबर का क्वेश्चन है असी में आपको चेन करना है आ कुंचन का दोस्तों बिलॉम क्या हो असी नंबर के question में बहुत सारे लोग यहां पर गलत बताएंगे कौन-कौन गलत बता रहा है बोई देख रहा हूं मैं तो देखो जोती जी और बता दो और बताओ बहुत बढ़िया अनिलते बारी जी और बता दो भाईया जिन्नोंने नहीं पढ़ाना वो तो 100% गलत ही और 50% का आकड़ा देखो यह नंबर लाइन से बता रहा है बहुत बढ़िया संकुंचन बता रहा है सब लोग यही कहते प्रैक्टिस करिए स्वानू जी बिल्कुँ सही बताए आपने आपका उत्तर हो जाएगा आकुंचन का बिड़वम होता है दोस्तों प्रिसारण क्या होता है प्रिसारण होता देखो संकुंचन लगा रहा है कमला कांत जी मैं इसलिए तो बोलता हूं कि प्रैक्टिस करिए प्रैक्टिस तो यहां पर आपका बी नंबर प्रिसारण सही होगा जिन्होंने नहीं पढ़ा ना वो गलत करेंगे 101% यह से बिलोम आते हैं आपके पे सब्दानुसासन के लेखक कौन है मैंने आपको बताया और यहसे बिलोम सब्द मैंने आपको पढ़ा है पूरे ऐसा ही ऐसा ही बिलोम सब्द पढ़ा है जरा बिलोम सब्द में जाकर के देखिएगा बिलोम सब्द ऐसा ही बिलोम सब्द पढ़ा है जो आपको कहीं से लिगत कि इसका विलौम ये होगा आपको तो वो बिलौम आते हैं कि राजा का राणी हो गया बोले सर है ना ऐसे विलौम आ जाते हैं कभी कभी तो यहाँ पर याद रख्टे ना सब्दानुसासन के लेखक कौन है यह अच्छा क्वेस्चन है सभी लोग बताएंगे बताएं सब्दा इसके रचनाकार माने जाते हैं चंद्र यानि कि आपका जो B नंबर है वो बिलकुस सही है गोरक बानी नामक कुस्तक के संपादक कौन है गोरक बानी नामक कुस्तक के संपादक आपको बतन है ये क्वेस्चन कई बार आ चुका है बताईए स्रश्टी ठाकुर जी गोरक बानी नामक उस्तक के संपादक कोन माने जाते हैं? 82 नमबर का question है, बहूती बढ़ीया question है डाक्टर पीताम बर्दत वर्थवाल रामचंद्र सुक्ल, रामकुमार बर्मा या फिर गडपती चंद्र गुप्त 82 का question है और 82 नमबर के question में आपका राइ internet आंसर हो जाएगा कि सर गोरक बानी यानि पीताम बर दत वर्थवाल गोरक बानी यानि कि ये नमबर आपका बिलकुँ सही है ये नमबर राइट पुष्टी मार का प्रबरतन किस ने किया है पुष्टी मार का प्रबरतन बताना है आपको चैन करिए शभी लोग सही आंसर यहाँ पर क्या हो जा रहा है दोस्तो शभी लोग बता है पुष्टी मार का प्रवर्तन किस ने किया हमारे जितने भी साती है जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो लाइक करके जन्दी से एक बार सेयर कर दो साती हो मज़ा आ जाएगा ठीक है और इसी परकार से अगर आपको पढ़ना है अध्यन करना है टरिक से पढ़ना है दोस्तो और बिश्तरित पढ़ना है तो सेल्प स्टेडी गिलासिस का यह आप आज ही डाउनलोड कर लो और दोस्तो एडबीसन उसमें आप ले सकते हो ठीक है एडबीसन लेकर के अध्यन करो बोले सर पुष्टी अगर नहीं होती आपकी बात की तो आपको बल से पुष्टी करवानी है बल से करवानी है तो बल्लबाचार याद रख्टी ना इनका जन्म कब हुआ था यह आपको बताना है बताई इनका जन्म बल्लबाचार का कब हुआ था जिन्होंने पुष्टी मार की स्थापना की थी दोस्तों ठीक है ये नमबर क्वेस्टन आपका एक बिल्कु सही हो ब्यक्ति को केंदर मानकर कहानी लिखने बाले कथाकार कौन है ये क्वेस्टन मैंने आपको बताया था बताओ ब्यक्ति को केंदर मानकर कहानी लिखने बाले कथाकार कौन है 84 नमबर का क्वेस्टन बताना है स्वानू जी अनीता जी सबी लोग बताएंगे तनू जी बीरेंद्र जी कमला कांत बाल गोविंद जी ब्यक्ति को केंदर मानकर 84 नमबर का क्वेस्चन है कितना अच्छा क्वेस्चन आप से पूचा गया कि आप कभी गलत नहीं कर सकते हैं लेकिन देखते हैं कौन कौन गलत कर रहा है कमला ठाकोड जी गलत और बताइये देखो यहीं तो गडबढ हो रहा है नीतु जी घर हाँ सही है सही है कमला जी आपका भी सही है ली अट त्व need C number में अग्गे कौन बता रहे जिन्होंने C number बताया है उनका अंसर बिलको सही है यानि कि जैनेंद्र कुमार आपका राइट है ब्यक्ति को केंद्र में मानकर कहानी लिखने वाले जो कथाकार है वो जैनेंद्र कुमार है C number आपका सही हो जाएगा C number ठीक है बहुत बढ़िया है ना तो यहाँ पर आते हैं यहाँ पर आते हैं दोस्तों सबी लोग आते हैं कबीर को बाणी का डिक्टेटर किसने कहा है कबीर को बाणी का डिक्टेटर सबसे बड़ी बात तो यह है कि कभीर को बाणी का डिक्टेटर कहा जाता है ठीक है एक क्वेस्चन भी आता है कई बार लेकिन आपको बताना है कि डिक्टेटर कहा किसने है सबी लोग बताएंगे जल्दी से और जितने लोग भी देख रहें सबी लोग लाइक जरूर किया करो लाइक तो किया करो साहब है ना बीरेंद्र जी बताओ कबीर को बाणी का डिक्टेटर किस ने कहा है एक क्वेस्चन पूछा गया तो आपको पताई है कि सर कबीर बाणी के डिक्टेटर थे हैं रहेंगे यह हम हजारों बार कहेंगे कितने बार कहेंगे हजारों बार कि कबीर उबाने के डिक्टेटर थे, डिक्टेटर थे, तो हजारों बार कहिए भईया, हजारी परसा दुबेदी, एक बून्द सहसा उचली, ये किस बिधा की रचना है दोस्तों, सभी लोग बताईए, एक बून्द सहसा उचली, रॉबिन जी, बताएं, असा जोसी जी, बीके सिंग जी रिंकु जी सीता राम जी भीरेंद्र जी एक बूंद सहसा उचली किस विधा की रचना है 86 नंबर का क्वेस्चन है 86 नंबर में आपको बताना है उत्तर आपका सही क्या हो जाएगा बताओ एक बूंद सहसा उचली और इसके रचनाकार कौन है ये भी आपको बताना है बताईए लगबिंदर जी सौनिया जी सेल्प स्टेडी किलासे इसका एप डाउनलोड कर लेना सभी साती जिनको भी टिर्की नोट्स मंगवाना है वो टिर्की नोट्स मंगवा सकते हैं बिलकुल तो यहाँ पर एक बूंद सहसा उचली यात्रा साहित है लेकिन यात्रा साहित है किसका देखते है कौन बताता है सबसे पहले यात्रा साहते किसका है कस्तूरी कुंडल बसे किस विधा की रचना है दोस्तों कस्तूरी कुंडल बसे किस विधा की रचना है बहुत बढ़िया रीता जी किसका यात्रा साहते अग्गे जी का है ना बिलकुल बहुत बढ़िया ये अग्ये जी का यात्रसा है ते दोस्ते एक बूंद सहसा उचली कई बार पूछा गया कस्तूरी कुंडल वसे किस बिधा की रचना है कस्तूरी कुंडल वसे कहानी है आत्म कता है कभिता है या फिर निबंद है मेत्रई पुस्पा की रचना है कस्तूरी कुंडल वसे अब आ जालडास जी ने बिलकुँ सही है रीता जी किसर ये आत्म कथा है और ये आत्म कथा किसकी है मैत्रई पुस्पा की है ठीक है मैत्रई पुले कस्तूरी से मैत्रई करता है एक कस्तूरी म्रगा आपने देखा होगा हिमालाई की तरही छेत्रवें दोस्तों ठीक है कस्तूरी से मि तो कस्तूरी कुंडल वसे मित्रता से मैत्री पुसपा और ये क्या है आत्म कता है हिंदी का प्रतम देनिक समाचार पत्र कुण सा है अच्छा क्वेस्चन है 88 नमबर का question है बिलकुल बताईए लाइक करना है बंगाल गजट है समाचार सुधा वर्षन है उदंत मार्तंड या फिर बंग दूत्त माना जाता है बताएं स्रश्टी जी, आसा जी, मदू जी, दीपा जी बताएं सही answer क्या हो जाएगा हिंदी का प्रतम दैनेक समाचार पत्र देखते हैं अभी भी कौन गलत बताता है मैं तो गलत को देख रहा हूँ यहाँ पर 88 नमबर के question में देखो अभी भी गलत बता दिया किसने बता दिया बताओ जल्दी से 88 नमबर में B बता रहे हैं 88 में C कौन बता रहा है मंजू यादव जी गलत रेकात्र पाठी जी C बता रहे हैं और बता दू यहाँ पर देखो रेकात्र पाठी जी उदंतमारतंड बता रहे हैं बहुत बढ़ी जिनोंने B नमबर बताया है उनका अंसर बिलकुस सही है और यहाँ पर देखो बंदना मौड जी अभी भी C बता रहे हैं यह C नहीं है यह समाचार सुदा वर्सन है समाचार सुदा वर्सन प्रिथम दैनेक समाचार दैनेक पूचा है दैनेक तो दैनेक समाचार पत्र समाचार सुदा वर्सन है यही तो पूछा जाता है कि आप ज्यान कितना रखते हो कनिफूजिन कहा होते हो यही पर आप गढबड़ हो जाते हो हिंदी का अगर पृफभम पूछा जाता दैनेक काट दिया जाता तो प्रतम में आप उदंत मारतंड लगाते हैं ना हिंदी का प्रतम सापताहिक पूचा जाता तो सापताहिक में आप उदंते सापताहिक था उदंत मारतंड और देने के था समचार सुधा वर्षन बहुत बढ़िया नेक देखो नात संपरदाय के प्रवर्टक कौन मान जाते नात संपरदाय, 89 नंबर का question है सभी लोग जल्दी से like कर दो, फटा फट से, share कर दो और दोस्तों वीडियो को share भी कर दिया करो अपने मित्रों तक ये रोज के लास रात त्री 9 बजे होती है कितने अच्छे से बढ़िया तरीके से आप यहाँ पर पढ़ते हैं और बढ़िया तरीके से दोस्तों आप practice करते हैं यहाँ पर पूछा गया नात संपरदाय की प्रवर्तक कोन है तो यहाँ पर 89 नंबर का question है सभी लोग बताएंगे तब आपका यहाँ पर नात संपरदाय की प्रवर्तक कोन मान जाते है उत्तर चला जाएगा गोरक नात यानि कि यह नंबर यह नंबर आपका बिल्कुस सही है यह नंबर राइट अंसर है सनक संपरदाय की प्रवर्तक कोन मान जाते है सनक संपरदाय की रामा नोज, निमबार, मदवाचार या पर रामा नंद तो आपको पता है कि निम्बू ना दो पड़ोसी को तो क्या हो जाता है, सनक जाता है सनक, तो सनक संपरदाय इसके प्रवर्तक कोन है निमबार के है यानि कि B नंबर आपका यह सनक संपरदाय पूछा जाता है कई बार, हरीदास हरिदास संपरदाई को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है 91 नमबर का question पूछा गए आपसे हरिदास संपरदाई को किस नाम से जाना जाता है सबी लोग बताएंगे 91 नमबर में और आपका उत्तर हो जाएगा कि सर हरीदासी संप्रदाय को सखी संप्रदाय की नाम से जाना जाता है यानि आपका जो बी नमबर है सखी संप्रदाय ये बिलको सही है ठीक है और इसे टट्टी संप्रदाय भी कहा जाता है दोस्तों किसको इसी को ठीक है नेक देखो प्राणचंद चोहान का संबंद किस भक्ती साका से है अच्छा क्वेस्टन है प्राणचंद चोहान जिन्होंने रामायन महानाटक करके दोस्तों एक गरंत लेखा था ठीक है यहाँ पर प्राणचंद चोहान का संबंद किस भक्ती साका से है यह अच्छा क ये बताया है स्रेखा जी बताइए सरोज जी ठीके नेक्स्ट देखो गोरक जगायो जोग और भगती भगायो लोग पंक्ती बताइए किस कभी द्वारा दोस्तों लिखे थे तिरानवे नंबर का क्वेस्चन जस्मेल जी बताइए विकास जी असोक जी सही आंसर यहाँ पर क् चैन करना है 93 नंबर का उत्तर आपको बताना है इतना अच्छा क्वेस्चन पूछा गया है और आपका उत्तर है कि सर तुरिसी दास लगा दो ये पंक्ती नोंने इनकी मानी जाती है तुरिसी दास की भूषण को कभी भूषण की उपादी किस ने दी थी भूषण आपको सबी सात्यों को लाइक कर देना है सेर भी कर देना सिबाजी ने चछत्र साल ने सोलंकी राजा रुद्र साहे ने या फिर हरी ओद ने 94 नंबर के question में और उत्तर जा रहा है कि सर भूषण को भूषण की उपादी दीती सोलंकी राजा रुद्र साय ने इनका बास्तविक नाम था घंस्याम इनका बास्तविक नाम क्या था बूसन का घंस्याम नाम था ठीक है तो आपका ये सुलंग की राजर रुद्र घंस्याम याद रखते हैं नेक्स आते हैं दुजदेव किस परंपरा के कभी हैं दुजदेव किस परंपरा क कभी हैं रीती बद्न है रीती मुक्त हैं रीती सित्ध हैं रीती या फिर भक्ती परमपरा के कभी हैं 95. наверное के क्वेस्टन में आपको बताना है उत्तर बतादे लाइड करना है रस्मी पसकर जी विकास जी सबी लोग बताओ दुजदेव किस परंपरा के कभी माने जाते हैं बताओ और एक क्वेस्चन आता ही है कई बार आचुका दुजदेव का तो दुजदेव किस परंपरा के कभी हैं तब आपका 95 नंबर का जो क्वेस्चन है दोस्तो वो चला जाता है कहां पर किसरे रीती मुक्त कभी है यानि कि आपका जो B नमबर है रीती मुक्त ये बिलकुँ सई है दुजदेव रीती मुक्त कभी माने जाते हैं दोस्तो B नमबर आपका बिलकुँ सई हो जाएगा किसने 1873 ECB में हरेस्चंद्र मैग जीन की इस्थापना की थी बताओ 96 नमबर का क्वेस्चन है सभी लोग बताएंगे रादिका जी बताएए नवेर जी जसमेल जी बारा सो में बारा महिने किसको पढ़ना है हिंदी साहित में अडवीशन ले करके जिसको भी पढ़ना है नीचे नमबर चलना है संपर कर सकते हो और जिसको भी हिंदी साहित के तिर्की नोट्स मंगवाना है अपने घर पर तो आप तिर्की नोट्स मंगवा सकते हैं दोस्तों ये तिर्की नोट्स हैं यहां पर उत्तर हो जाएगा भारतेंदू लगा दो भी नमबर लगा दो इती ब्रतात्मक्ता किस योग की विशेष्टा है भारतेंदू योग की दुवेदी योग की चाया बादी योग की या फिर सुकले योग की मानी जाती है नाइन टी शेवे नमबर में तो आपका उत्तर चला जाता है कि सरी दुवेदी योग की है भी नमबर आपका सही है ठीक है बिलकुल है ना बढ़िया क्वेस्चन है बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है दोस्तो बी नमबर आधनिक काल की किस का बधारा में रहसबाद की प्रिविडती भावना पाई जाती है बताओ किस का बधारा में या किस युग में रहसबाद की भावना पाई जाती है दोस्तों दुबेदी युग में चाया बाद में प्रगतिबाद या फिर प्रियोग बाद में पूछा गया और उने कई बार आप को बताया कि सर चायाबाद में सबसे जादना प्रभावित है रहसवाद और चायाबाद में भी रहसवाद से प्रभावित कौन है महादेवी बर्मा जिनका जन्म हुआ था 1907 मेंजब महादेवी साथ में हैं तो चिंता काई की ठीक है बहुत बढ़िया बिलॉम किस नाटक का पात्र है 99 का क्वेस्चन है बिलॉम किस नाटक का पात्र है और मैंने आपको कई बार बताया है कई बार बताया है बिलॉम बताईए हिंदी बित जी नीरज जी बताएं बिलॉम किस ना पात रहे और इसकी रचनाकार कौन है मोहन राकेस मोहन राकेस और असाल का एक दिन का बिलॉम क्या हो जाएगा और इसरा असाल का एक दिन का हो जाएगा गर्मी का एक दिन ठंड का एक दिन ठीक है ऐसी कर सकते हैं तो असाल का एक दिन का बिलॉम इसका पात रहे ललित ने बं बंदकार के रूप में प्रिशिद्धी किसी मिली एक अच्छा कॉस्चन आपसे पूचा गया है सोबा पंडे जी उस्पा जी विकास जी और सेल्फ इस्टडी किलासेस से आप सभी जुड़ जाएं ठीक है सेल्फ इस्टडी किलासेस परिवार से जुड़ जाएं और एप डा जाने जाते हैं बहुत ही बढ़िया आपने उत्तर बताई यहां पर और बहुत ही बढ़िया तरीकी से सेशन वह आप लाष्ट टक बने रहें सेल्फ स्टडी किलासेस का एप वाला एप आप डावनलोड कर सकते हो ठीक है और यह आपके लिए ओफर है 15 अप्रेल से नया ब् हिंदी भासा से आपको शुरुआ से बढ़ाया जाएगा 1200 में 12 महिने तक आप पढ़ सकते हो दूसरा दोस्तो आपको आप हिंदी साहित टिर्की नोट्स आपके घर मंगवा सकते हो ठीक है ये नोट्स दोस्तो बहुत सारे साथी मंगवा चुके हैं चाहे पंजाब Master Cader वाले हो RPSC 2nd Grade वाले हो TGT PGT वाले साती हो ठीक है RPSC H TET या फिर H P TET उत्तराखंड वाले साती हो और यारा TET वाले साती हो जिनका भी सब्जक्ट हिंदी साहित है ऐसे नोट्स बनाए गए हैं दोस्तो बढ़िया तरीके से सरल भासा में ट्रिक के द्वारा बहुत ही बढ़िया ट्रिके भी यहाँ भी इसमें सामाहित की गई है ठीक है तो पायर रानी जी नीतू गुपता जी नवर जी ठीक है बहुत बढ़िया शबी सातियों को जिनको भी मंगवाना है वो मंगवाय नोट्स को और दोस्तों अपने सातियों तक सियर करती रहें और दोस्तों आगे बढ़ती रहें ठीक है बिलकुल बहुत बढ़िया तो धनबाद हमारे सबी सातियों को जिन्हों ने इस किलास में भाग लिया और सेल्प स्टेडी किलासिस की कहीं न कहीं सबी लोग हिस्ता है ठीक है उन सबी सातियों को चाह आराम धिपका सुकलाजी, सबीक।